हाँ जी दोस्तों, <clears throat> good evening sir. Revision lectures, yes revision lecture में लेकर आया हूँ सर। आज कौन सा Revision Lecture होगा? तो आज होगा सिक्योरिटी वैल्यूएशन। सिक्योरिटी वैल्यूएशन कोशिश करूँगा कि एक छोटा सा टॉपिक है सिक्योरिटी एनालिसिस, जो इसी में मैं कवर करवा दूँ, प्रैक्टिकल थियोरी नहीं। तो देखा जाए तो फॉरेक्स ऑलरेडी मेरा डला हुआ है, उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर देता हूँ। Forex, interest rate, risk management अभी छः महीने पहले ही डाला था, तो उसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है। डेरिवेटिव्स और इसके अलावा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का तो अभी वन मंथ पहले ही Revision Lecture डाला हूँ। अब बात करते, अब अगर कुछ बचा हुआ है तो एक security valuation, corporate valuation, merger और म्यूचुअल फंड। कोशिश ये है कि 10 तारीख तक ये सारे Revision Lectures आ, आ जाएँगे। मैं आपको ये नहीं बता सकता, आपको एक शेड्यूल नहीं दे सकता, पर 10 तारीख तक मैं ला दूँगा। ठीक है सर। टोटल सिक्योरिटी वैल्यूएशन क्योंकि बड़ा चैप्टर है इसलिए दो पार्ट में होगा। आज की क्लास में होगा Bond Valuation और कल की क्लास में होगा इक्विटी वैल्यूएशन और मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट के कुछ क्वेश्चन है वो हो जाएँगे। ठीक है सर। सर रिवीजन में क्या-क्या कवर है? रिवीजन में सब कवर, it means क्योंकि पास्ट के जो पेपर आ रहे हैं उस हिसाब से आ, दिक्कत ये आ रही थी कि यार पता नहीं कौन सा छोड़े कौन सा नहीं, तो एक काम करो ना यार, सारे ही क्वेश्चंस कर लो, टेंशन खत्म। तो मेरी कोशिश रहेगी ये चार से पाँच घंटे, पाँच घंटे तो लगेगा यार सीख, मैं सब कुछ कवर कर लूँ, सारे ही क्वेश्चंस कवर कर लूँ, कोशिश रहेगी, तो मेरे ख्याल से हो जाएगी, मुझे उम्मीद है। डिस्क्रिप्शन में मैं सर जो ये जनरली किन लोगों के लिए है, जनरली उन लोगों के लिए है जिन्होंने मुझसे एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स अगर कर खरीदा है, तो फिर तो आपको ये जो डिस्क्रिप्शन में मैं पीडीएफ दे रहा हूँ इसको प्रिंट आउट की भी ज़रूरत नहीं है। बुक है आपके पास, आपके पास कॉपी है, अपनी बुक अपनी कॉपी खोल लीजिए, दैट्स इट। और जिन्होंने मुझसे एग्जाम ओरिएंटेड बैच नहीं ले रखा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, यहाँ मैं पीडीएफ दे रहा हूँ, उसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा। सर जो सॉल्यूशन Revision Lecture में होगे वो कौन से वाले होगे, वो क्वेश्चन जो सॉल्यूशन होगे वो सॉल्यूशन जो होगे सॉल्यूशन वो हमारे प्रेजेंटेशन से होगे, वो आईसीएआई का प्रेजेंटेशन नहीं है। सर आंसर तो आंसर एक ही आएगा, पर जैसे मैं क्लास में करवाता हूँ सेम प्रेजेंटेशन में काम होगा। तो भगवान का नाम लेते हैं और स्टार्ट करते हैं हम सिक्योरिटी वैल्यूएशन।
सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन में हमने क्या पढ़ा था? तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन को हमने वैसे तो चार पार्ट में बांटा था, तो बेसिकली दो पार्ट है, एक का नाम है इक्विटी, नहीं एक का नाम है बॉन्ड, पहले बॉन्ड ही पढ़ा था ना, बॉन्ड, और दूसरा पढ़ना है इक्विटी। सर बॉन्ड्स क्या होते थे? बॉन्ड्स वो होते थे जिसको अगर हम खरीदते हैं तो हमें फिक्स इंटरेस्ट मिलता था, ठीक है। तो सर बॉन्ड में हमें क्या डिसाइड, अगर मैंने कहूँ कि मैंने सिक्योरिटी वैल्यूएशन को देखा जाएगा तो टोटल कितने पार्ट्स में डिस्कस किया है, तो एक हो गया हमारा Bond Valuation, ठीक है, दूसरा हो गया equity valuation, bond valuation, equity valuation, दो ही पार्ट है देखा जाए तो। सर ये मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट और रेसिडुअल क्या है, ये इक्विटी का ही पार्ट है। मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में कुछ नहीं है, जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट है उसमें डिसाइड कैसे करें कि हमको टी बिल में इन्वेस्ट करना, ट्रेजरी बिल में इन्वेस्ट करना, या कॉमर्शियल पेपर में इन्वेस्ट करना, ये सब कुछ है। आज की जो बात होगी वो किसकी होगी, Bond Valuation की, क्योंकि इससे बड़े सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो Bond Valuation में हमको करना क्या है, पहले तो हमको बॉन्ड की प्राइस निकालना है। सर बॉन्ड की प्राइस हम निकालेंगे, बॉन्ड की प्राइस हम निकालेंगे मतलब समझ में नहीं आ रहा, बॉन्ड की प्राइस नहीं, बॉन्ड का वैल्यू निकालना है। सर बॉन्ड की प्राइस तो डिमांड एंड सप्लाई पर डिपेंड करता है। हाँ जी, हम बॉन्ड की वैल्यू निकालेंगे और उसका कंपैरिजन किससे करते हैं हम लोग, एक्चुअल प्राइस से, और डिसाइड करते हैं कि खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। उसके बाद बॉन्ड यील्ड निकालना सीखेंगे, उसके बाद बॉन्ड रिस्क होगा। बॉन्ड रिस्क में क्या था याद है? बॉन्ड ड्यूरेशन, हाँ सर याद है, modified duration, effective duration, yes था। एक टाइम पास टॉपिक था कन्वर्टिबल बॉन्ड्स, ठीक है। एक सर ऑप्शन एम्बेडेड बॉन्ड, मतलब सर ऑप्शन मतलब बॉन्ड होल्डर के पास ऑप्शन होता है या फिर कंपनी के पास ऑप्शन होता है। ऐसे बॉन्ड्स जिसमें मान लो कंपनी के पास ऑप्शन होता है कि कंपनी कभी भी इस बॉन्ड्स का पैसा वापस कर सकती, बॉन्ड रिफंडिंग के नाम से जानते हैं। और सर ये यील्ड स्ट्रक्चर या टर्म स्ट्रक्चर यह अच्छा टॉपिक है, या फिर बूट स्ट्रैपिंग, बहुत सारी बातें बोलते, बहुत सारे शब्द हैं, आपको जैसे समझना समझो। ठीक है सर, तो स्टार्ट कहाँ से करेंगे? स्टार्ट करेंगे हम बॉन्ड प्राइसिंग से। मैं थोड़ा साइड में रह के पढ़ाऊँ, आपको भी ज़्यादा दिक्कत ना हो। देख, बॉन्ड का प्राइस आखिर कैसे निकाला जाता है, बॉन्ड से हमें क्या मिलता है? इंटरेस्ट, ठीक है, जो फ्यूचर में इंटरेस्ट मिलेगा।
सर जो फ्यूचर में इंटरेस्ट मिलेगा और फ्यूचर में हमें पैसे भी तो वापस मिल जाएँगे, यस, उन सब का क्या करना है, प्रेजेंट वैल्यू। तो बॉन्ड प्राइस है क्या? कुछ नहीं भाई, फ्यूचर में जो कैश फ्लो आएगा उसका प्रेजेंट वैल्यू हमको करना है। और डिस्काउंटिंग किससे करना है? डिस्काउंटिंग करना है yield of similar bond. Sir yield of similar bond ये काम की चीज है यार, डिस्काउंटिंग करना हम जानते हैं। यील्ड ऑफ सिमिलर बॉन्ड का मतलब क्या होता है? मैं ए लिमिटेड का बॉन्ड्स खरीद रहा हूं, सिमिलर कंपनी बी लिमिटेड है, सेम इंडस्ट्री, सब कुछ, वहां 15% मिल रहा है लोगों को, ये कमाई 15% की हो रही है। तो अगर मुझे इस बॉन्ड की प्राइस निकालना तो डिस्काउंटिंग में 15% से करूंगा। ये बात हमारी हो चुकी थी, ठीक है। सर डिसीजन कैसे लेते हैं? डिसीजन बड़ा सिंपल सा है यार, और डिसीजन ऐसे लेते थे, मान लो मैं जिस बॉन्ड को खरीद रहा हूं उससे मुझे क्या मिलेगा, कूपन 100 100 100 100 जो भी, और उसको मैंने डिस्काउंटिंग किया और रिडीमेबल वैल्यू जो, और डिस्काउंटिंग करने पे आ गया 970 कि भाई अगर मैं बॉन्ड्स को खरीदूं तो 970 रुपये मुझे मिलेगा, जो फ्यूचर में मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू। अब मार्केट में पता लगा है कि मार्केट में बॉन्ड का रेट क्या चल रहा है, बॉन्ड का रेट चल रहा है नौ नाइन एट जीरो। यार मतलब क्या है, मतलब कुछ नहीं खरीदने, खरीदने का कोई सेंस भी नहीं है यार, क्योंकि अगर मैं इन्वेस्टमेंट करता हूं तो टोटल मिलाकर जो फ्यूचर में इंटरेस्ट मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू है 970 और बॉन्ड मार्केट में बिक रहा है 980, खरीदने का मतलब ही नहीं है। हम नौ नाइन एट जीरो देखकर 970 क्यों ले? सर ऐसा बॉन्ड कौन सा बॉन्ड कहलाएगा? ऐसा बॉन्ड कहलाता है ओवर प्राइस। ऐसे बॉन्ड को बोलते हैं यार ये बॉन्ड जो है ना ये ओवर वैल्यूड है, ओवर प्राइस है, महंगा है, महंगा है तो नहीं खरीदेंगे। सर मान लो ये आपको सस्ते में मिल जाता है, 920 में मिल जाता है, हाँ तो ठीक है यार खरीद लो। 920 लगाना है और फ्यूचर में जो आएगा 970 आएगा तो खरीदने में फायदा है। बस इसी तरह से डिसीजन लिया जाता है। तो मेरे ख्याल से पढ़ लोगे कि हमें क्या करना। और सर ये इक्वल है तो इक्वल है तो मेरे ख्याल से खरीदना चाहिए, पर इंस्टीट्यूट कुछ कहता नहीं है तो हम भी क्यों इस टॉपिक पे बेकार में बहस करें, लास्ट में जाके तो बहस नहीं करें। ठीक है सर। अब जो बॉन्ड्स हैं उसको हमने चार कैटेगरी में डिवाइड किया। एक बॉन्ड था डीप डिस्काउंट बॉन्ड या zero coupon bond. Sir zero coupon bond क्या होता है ये पता है आपको कि यार डीप डिस्काउंट, आज बॉन्ड्स इश्यू करेंगे, यस।
और ऐसे बॉन्ड जो रिडीम्ड हो गए, आ, मैं आपसे कह रहा हूँ कि यार बॉन्ड्स इश्यू कर रहा हूँ और पाँच साल बाद मुझसे फेस वैल्यू ले लेना, बीच में कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, this is zero coupon bond, बीच में कोई कूपन नहीं मिलेगा। तो सर ऐसे बॉन्ड्स बहुत हैवी डिस्काउंट पर इश्यू होते हैं। और सर आपको तो फायदा है ना यार, मैं आपसे बोल रहा हूँ कि मान लो एक हज़ार रुपये फेस वैल्यू, ठीक है, अभी बॉन्ड्स ले जाइए फाइव सिक्स जीरो में, पाँच सौ साठ रुपये में बॉन्ड ले जाइए और लास्ट में पाँच साल बाद एक हज़ार रुपये मिल जाएगा। क्या चाहिए आपको जिंदगी में और? ठीक है sir, this is deep discount. Sir इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं? बस वही, तो डीप डिस्काउंट बॉन्ड इश्यू किस पे होता है? डिस्काउंट पे, और रिडीम्ड होता है फेस वैल्यू पे। ठीक है, इसकी वैल्यू काम की चीज़ है, कैलकुलेटर आपके हाथ में चाहिए तभी काम होगा। हमारा जो मुद्दा है, मेन मुद्दा, वो है न्यूमेरिकल क्वेश्चन कैसे करेंगे, बस उसी पे डिस्कस। फेस वैल्यू कितना है? फाइव थाउजेंड। लाइफ कितनी है? फाइव ईयर्स। अभी मार्केट प्राइस कितना चल रहा है सर? अभी अगर मैं बॉन्ड खरीदने जाऊँ तो ट्वेंटी टू हंड्रेड मुझे देना है, और सिमिलर बॉन्ड का यील्ड कितना है? फिफ्टीन परसेंट। तो सिंपल सी बात है, मैं क्या सोचूँगा, मैं ये सोचूँगा यार कि जो मुझे पाँच साल, पाँच साल बाद मिलेगा वो तो मिलेगा फाइव थाउजेंड फाइव ईयर में, तो चलो उसको डिस्काउंटिंग करते जीरो पीरियड में लेके आते। तो डिवाइड किससे करेंगे? फिफ्टीन परसेंट से, तो यहाँ हो जाएगा one point one five power five, तो वैल्यू निकल आएगा, और जो वैल्यू निकल आएगा उसका नाम होता है इंट्रिंसिक वैल्यू, अच्छा, या फिर उसको बोलते हैं हम थियोरेटिकल प्राइस। और वैल्यू निकल के आ गया टू फोर एट सिक्स कि अगर आज मैं बॉन्ड खरीदूं तो मुझे जो फ्यूचर में मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू टू फोर एट सिक्स, मतलब मैं टू फोर एट सिक्स देने को तैयार हूं, पर मार्केट में बॉन्ड तो ट्वेंटी टू हंड्रेड का मिल रहा, खरीद लीजिए, ट्वेंटी टू हंड्रेड लगाइए, क्योंकि यार फ्यूचर में ट्वेंटी टू हंड्रेड लगाओगे आज और जो फ्यूचर में फाइव थाउजेंड मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू टू फोर एट सिक्स। Yes, bond is under price, सस्ता है, सस्ता। तो एक ये डिवाइड वाला तरीका हो गया। दूसरा फाइव थाउजेंड को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वो सर हमको आता है। तो फाइव थाउजेंड को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई किया हमने तो ये आ गया five thousand into point four nine seven two, तो ये आ गया टू फोर एट। ठीक है सर, तो दो तरीके हैं आपके पास, आपको जैसे करना आप कर सकते हैं। सर ये तो बड़ा सिंपल था। हाँ, और इस, इस सिंपल सिंपल टॉपिक पे आप सर ज़्यादा टाइम मत लगाइए, जो है जो टाइम लगाना है तो आप कन्वेक्सिटी पे लगाइए, बॉन्ड रिफंडिंग पे लगाइए, आप यील्ड टर्म स्ट्रक्चर पे टाइम लगाइए, लगाऊँगा ना भाई उसमें भी लगाऊँगा। दूसरा टाइप, दूसरी कैटेगरी मैंने डिसाइड किया है प्लेन वनीला बॉन्ड्स। बहुत सारे बच्चों का कहना है सर ये प्लेन वनीला बॉन्ड्स या कन्वेंशनल बॉन्ड्स भी बोलता हूँ मैं, कन्वेंशनल बॉन्ड्स।
तो बहुत सारे बच्चों का कहना है यार सर पता कैसे लगता है कि जो बॉन्ड्स है वो प्लेन वनीला है या कन्वेंशनल है? बेटे simple bond, simple simple bond क्या होता है, सिंपल डिबेंचर होता क्या है सर? सिंपल डिबेंचर मतलब यार आज डिबेंचर्स कंपनी ने इश्यू किया मान लो पाँच साल के लिए, हर साल इक्वल अमाउंट में हमको इंटरेस्ट मिलेगा जिसको आप कूपन बोल सकते हो, और लास्ट में सर पैसा वापस मिल जाएगा। बड़ा सिंपल है यार, इसमें कोई तामझाम नहीं है। जैसे जीरो कूपन बॉन्ड में बीच में कुछ नहीं मिल रहा, सीधा लास्ट में मिल रहा, बोले ऐसा कुछ नहीं है। और भी एक है नॉन कन्वेंशनल, उसमें होता क्या है, कभी इंटरेस्ट, अ, टेन परसेंट मिलता है दो साल तक और फिर दो साल बाद पन-, फिफ्टीन परसेंट मिलता है, इस तरह से होता है। बोले ऐसा नहीं है, एक जैसा इंटरेस्ट मिलेगा और लास्ट में हमको रिडीम्ड हो जाएगा बॉन्ड, दैट्स इट। इसके लिए एग्जाम्पल नंबर टू, फेस वैल्यू कितना, थाउजेंड, ठीक है। कूपन पेमेंट कूपन कितना है चल ट्वेल्व परसेंट और लाइफ है फाइव ईयर्स। ट्वेल्व परसेंट मतलब एक हज़ार का ट्वेल्व परसेंट हर साल कितना आएगा सर, एक सौ बीस रुपये आएगा, वन टू जीरो। कितने साल तक, फाइव ईयर्स तक। और पाँच साल बाद बॉन्ड जो रिडीम्ड होगा वो होगा टेन परसेंट प्रीमियम, तो पाँच साल बाद आ जाएगा इलेवन हंड्रेड। रिवीजन का मतलब ये सिर्फ सुनना नहीं होता यार, रिवीजन का मतलब होता है कैलकुलेटर चलाना। टाइम लग जाए तो लग जाए, अगर चालीस घंटे का चैप्टर यार सात आठ घंटे में भी होता है तो भगवान की कृपा है, उतना लगने नहीं दूँगा हालाँकि मैं। और डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करना है, डिस्काउंटिंग करना है हमको फिफ्टीन परसेंट से। तो सर करना क्या है, करना कुछ नहीं है, जो एक सौ बीस वन ट्वेंटी मिलेगा आप या तो डिवाइड वाले तरीके से कर सकते हैं, अगर डिवाइड वाले तरीके से करें तो one twenty, one twenty, one twenty, one twenty और लास्ट में कितना इलेवन हंड्रेड प्लस वन ट्वेंटी, तो प्रेजेंट वैल्यू आ गया nine forty nine point one five three zero. दूसरा फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं सर, ज़्यादा अच्छा क्या, ज़्यादा अच्छा है फैक्टर से मल्टीप्लाई कर। फैक्टर से मल्टीप्लाई करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं क्योंकि हर बार एक जैसा है तो एक सौ बीस हर साल मिलेगा। तो सर एन्युटी फैक्टर ले लिया, यस, और लास्ट में मिलेगा हमको इलेवन हंड्रेड, तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर ले लिया, आंसर उतना ही आएगा। ठीक, मेरे ख्याल से आसान है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं। समस्या और एक जगह होती है, कहाँ होती है सर समस्या? समस्या ये होती है कि ये एनुअल था, आपको जो कूपन मिल रहा था वो एनुअल मिल रहा था। समस्या तब होती है जब कूपन मिलता सेमी एनुअल या क्वार्टरली, फिर उसमें कैसे करते सर वो भी समझा देता हूँ। बॉन्ड का फेस वैल्यू है हंड्रेड, कूपन है ten percent per annum semi annually, मतलब सर एक हजार रुपए का टेन परसेंट होता है टेन रुपीज। हमें हर छः छः माह में कूपन मिल रहा है तो कितना रुपए मिल रहा है, पाँच रुपए, five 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 five. Life है फाइव ईयर्स, तो बताओ कूपन कितने बार मिलेगा सर, टेन टाइम्स।
डिस्काउंटिंग रेट दिया आठ परसेंट, एट परसेंट। एक बात मैं समझा चुका हूं पूरा कॉन्सेप्ट, बस काम की बात याद रखना कि अगर कूपन सेमी एनुअली है तो रेट भी सेमी एनुअली बनाना पड़ेगा। इट मीन्स रेट भी आपको छह महीने में कन्वर्ट करना पड़ेगा और वो आ जाएगा फोर परसेंट। इट मीन्स आपको फोर परसेंट से डिस्काउंटिंग करनी पड़ेगी, बाकी और क्वेश्चन में कुछ नहीं। और रिडीमेबल एट पार लिखा हुआ तो और भी समस्या नहीं है। काम करें, यस। कितना देखिए क्या सर, सौ रुपए का पांच रुपए, सर ये पांच रुपए है ना, हाँ जी ये पांच रुपए, पांच रुपए डिस्काउंटिंग याद रखना फोर परसेंट से दस साल। एक और बच्चों को मालूम है समस्या कहाँ आ रही थी, समस्या यहाँ भी आ रही थी कि सर ये हंड्रेड फिर ये फोर परसेंट क्यों कर रहे हैं, ये एट परसेंट ही करते ना और दस की जगह पांच लिखते, ऐसा नहीं कर सकते। पूरा कॉन्सेप्ट पूरा लॉजिक नहीं समझा सकता, बस ये बता सकता हूं कि बच्चों ने मुझसे क्या डाउट पूछा था। अब डाउट का जवाब देना थोड़ा सा मुश्किल होगा यहाँ कि मैं आपको बताऊं कि री इन्वेस्टमेंट देखो कैसे हो रहा है। बस मैं आपसे एक ही बात बोल रहा हूं कि आपको डिस्काउंटिंग जब भी हाफ ईयरली कूपन होगा तो डिस्काउंटिंग आपको डिस्काउंटिंग रेट भी हाफ ईयरली करना पड़ेगा। आंसर आ गया वन जीरो एट पॉइंट वन, ठीक है, यस सर, मजा आ गया। आगे चले, नॉन कन्वेंशनल बॉन्ड। पहला बॉन्ड कौन सा पढ़ा था सर हम लोगों ने? पहला पढ़ा था सर डीप डिस्काउंट बॉन्ड, बिल्कुल। दूसरा कौन सा पढ़ा सर हमने? दूसरा पढ़ा है हम लोगों ने कन्वेंशन नॉर्मल बॉन्ड्स। तीसरा पढ़ा नॉन कन्वेंशनल, मतलब कुछ अजीब सी बातें लिखी रहेगी, वो खुद ही बताएगा question. Face value of one thousand five year. देखो ये अजीब सी बातें क्या बोल रहा है, बोले कूपन, ठीक है भाई, जनरली क्या होता है कूपन एक जैसा होता है, बोलते नहीं पांच साल है तो पांच साल में पहले तीन साल तक जो कूपन रहेगा वो रहेगा टेन परसेंट पर एनम, मतलब सर रुपीज हंड्रेड, यस अगर मैं थाउजेंड। और सर फोर्थ और फिफ्थ ईयर में कूपन रहेगा ट्वेल्व परसेंट पर एनम, सर रुपीज वन ट्वेंटी, नहीं रुक जाओ रुक जाओ रुक। और रिडीमेबल कैसे हो रहा है एट पार, बोले थर्ड ईयर में फाइव हंड्रेड वापस हो जाएगा, मतलब थर्ड ईयर के एंड में वन थाउजेंड में से फाइव हंड्रेड वापस कर देंगे, ठीक है। तो सोच समझ के बताना, तीन साल में हमने सौ रुपए सौ रुपए सौ रुपए ये दिए और फाइव हंड्रेड वापस भी कर दिया थर्ड ईयर के एंड में। अब बचा हुआ दो साल तो कूपन है बारह परसेंट, लेकिन अब वो बारह परसेंट किस पे जाएगा सर? फाइव हंड्रेड पे जाएगा, फाइव हंड्रेड का ट्वेल्व परसेंट। तो अब कूपन कितना आएगा? सिक्सटी सिक्सटी, और लास्ट में और फाइव हंड्रेड वापस हो जाएगा। डिस्काउंटिंग किससे करना? फिफ्टीन परसेंट से। आपको निकालना है वैल्यू ऑफ बॉन्ड।
तो भाई प्यार से क्वेश्चन बनाओगे तो हो जाएगा। फर्स्ट ईयर में इंटरेस्ट जाएगा हंड्रेड। फैक्टर बेकार का क्वेश्चन ये भी आता है कि सर फैक्टर हमको तीन डिजिट लेना है कि चार डिजिट लेना है, समझ ही गया, तीन भी ले सकते हो, चार भी ले सकते हो, या क्वेश्चन में दिया रहेगा। ठीक है सर। इसके बाद, इसके बाद सिंपल है, दिख रहा है आपको, सेकेंड ईयर हो गया। थर्ड ईयर में जब कूपन तो जाएगा जाएगा और साथ में प्रिंसिपल भी जाएगा, फिर सिक्सटी और फिर फाइव सिक्सटी, तो आंसर आ गया eight sixty nine point eight one zero. ठीक है, ठीक है सर, चलिए जी आगे। हाँ सर, एक टाइप है perpetual bonds. Sir perpetual bonds total मिलाकर चार बॉन्ड्स करवाना था। एक था जेडसीबी, एक था कन्वेंशनल, एक था नॉन कन्वेंशनल और एक है परपेचुअल। परपेचुअल में भाई आपको पैसा वापस नहीं मिलने वाला, सिर्फ जो भी पेमेंट मिलेगा वो इंटरेस्ट के रूप में मिलेगा। मतलब सर जो भी कूपन होगा उसको हमें डिस्काउंटिंग करना, यील्ड ऑफ सिमिलर बॉन्ड। कुछ है नहीं है, एक हजार है, एक हजार का कूपन कितना बारह परसेंट, तो कितना आ गया वन टू जीरो, और डिस्काउंटिंग किससे करना है टेन परसेंट से, आंसर आ जाएगा और आंसर आ गया ट्वेल्व हंड्रेड। तो सिर्फ थियरी के लिए बोले एक, एक चीज हम लोगों को समझ में आई। समझ में क्या आई सर? समझ में एक बात आई है। हाँ बोलो, मैं दो तरीके से बोल सकता हूँ। एक तो मैं बोल सकता हूँ कैलकुलेशन वाइज, जो मैं बोलना नहीं चाहता, मैं थोड़ा कॉन्सेप्ट वाइज बोलना चाहता हूँ। सर अगर हम बॉन्ड इश्यू कर रहे हैं और बॉन्ड जो इश्यू कर रहे हैं एट पार इश्यू कर रहे हैं और कूपन है बारह परसेंट, कूपन हम दे रहे हैं बारह परसेंट, जबकि आप ही अगर मार्केट में जाओगे तो टेन परसेंट मिलेगा, हम दे रहे हैं ट्वेल्व परसेंट, मार्केट में जाओगे तो आपको टेन परसेंट मिलेगा। तो हमारा जो बॉन्ड्स इश्यू है, क्योंकि आप मार्केट में जाते तो आपकी कम कमाई होगी, हमारा बॉन्ड खरीदोगे तो आपको कूपन ज्यादा मिलेगा। तो अगर बॉन्ड इश्यू करना होगा तो वो बॉन्ड कभी भी, डिमांड तो बढ़ेगी ना यार मेरे बॉन्ड्स की। हाँ सर, बॉन्ड्स की डिमांड तो बढ़ेगी, क्योंकि मार्केट में लगा लो पैसा टेन परसेंट पे, जबकि हम दे रहे हैं ट्वेल्व, तो सर डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा। तो बॉन्ड जो इश्यू होगा वो प्रीमियम पर इश्यू होगा। यही मैंने यहाँ थोड़ा सा थियोरम लिखा है, हो सकता है काम आ जाए कहीं। चलो जी, तो अब स्टार्ट कर रहे हैं। मैंने आपसे एक बात कहा था, मैं एक भी क्वेश्चन नहीं छुड़वाऊंगा। रिवीजन मैं नहीं जानता कि रिवीजन क्या होता है, कैसे होता है, मैं ये जानता हूं कि मुझे हर क्वेश्चन करवाना है। हाँ, जहां मुझे ऐसा लगे, क्वेश्चन तो सारे हैं यहाँ, जहां मुझे ऐसा लगेगा कि ये क्वेश्चन यार कर लेना खुद से, कर लेना खुद से, तो आप कर लेना, कर लेना, पर इस जो आपको पीडीएफ दी गई उसमें सारे ही क्वेश्चंस कवर।
तो ये हमारा खत्म हो गया पहला पार्ट इंट्रिंसिक वैल्यू। बस उसके क्वेश्चंस बनाना, एक बार क्वेश्चंस देख लेते हैं। Question number 1, Messrs Akbar Industry is planning to issue a debenture series on the following terms. Face value कितना है सर? 100 और लाइफ है 10 इयर्स, 10 साल चले। चलो देखिए क्या है। अब 10 साल जो है वो पेमेंट कैसे होगा, तो इन्होंने लिख रखा है तो बोले पहले 4 साल है हम 9% देंगे, 9% कूपन देंगे। मतलब सर कूपन अलग-अलग है, यस। तो सर ये बॉन्ड का नाम है नॉन कन्वेंशनल बॉन्ड, नाम में कुछ नहीं रखा है, नाम से मतलब भी नहीं है, बस देखते जाइए कि कूपन कितना पेमेंट हो। ठीक है सर, तो सर 10 ईयर 100 का, 100 का 9% मतलब सर 9 रुपये हो गया, यस। कितने साल तक? 1 टू 4। फिर सर 10 रुपीज़ हो गया, यस। और फिर सर 14 रुपीज़ हो गया, 9 rupees, 10 rupees, 14 rupees. The current market rate on, rate on similar debenture is 15% per annum. कोई शक की बात नहीं है कि अगर मुझे निकालना है इंट्रिंसिक वैल्यू, अगर मुझे निकालना है कि मुझे बॉन्ड्स कितने में खरीदना चाहिए, तो डिस्काउंटिंग किससे करूँगा? डिस्काउंटिंग 15% से ही करूँगा, 100%। अगर मुझे ये करना, मुझे ये निकालना, अगर क्वेश्चन ये पूछता कि बताइए इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, बताइए कि आप बॉन्ड कितने में खरीदने को तैयार हो जाएगी, तो यार बाकी जगह से 15 कमा रहा हूँ तो यहाँ से भी मुझे 15% की कम से कम कमाई चाहिए, यस। तो अगर पूछता इंट्रिंसिक वैल्यू तो मैं डिस्काउंटिंग 15% से ही करता, लेकिन इस क्वेश्चन में आपसे इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं पूछा है। The company proposes to price the issue, पर कंपनी क्या कहती? कंपनी कहती कि हम इस तरह से प्राइस डिसाइड करेंगे इश्यू प्राइस, ताकि मेरे बॉन्ड्स होल्डर की कमाई कितने की हो जाए, 16%। अब दो बातें हैं, कंपनी इश्यू करना चाहती है बॉन्ड्स ताकि आपकी कमाई 16% हो जाए। इट मींस बॉन्ड का अब जो इश्यू प्राइस निकालेंगे, अब जो प्राइस निकालेंगे वह 16% से डिस्काउंटिंग करेंगे। अगर पूछेगा इश्यू प्राइस, अगर पूछेगा इंट्रिंसिक वैल्यू क्या बताइए बॉन्ड होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो फिर तो मैं 15% से डिस्काउंटिंग करता। इस पे डिस्प्यूट है, बहुत ज्यादा बच्चों के डाउट आते हैं कि सर 15 से डिस्काउंटिंग कि 16 से डिस्काउंटिंग। ठीक है सर। कंपनी आल्सो प्रपोजेज और रिडीम्ड होगा 5% प्रीमियम पर। डिटरमाइन द इंपॉर्टेंट, देखो क्या मांग रहा है सर, इश्यू प्राइस मांग रहा है, बस इस पर फोकस करना। इश्यू प्राइस मांग रहा है, इट मींस डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से होगा, डिस्काउंटिंग होगा 16।
ठीक, सॉल्यूशन आपके सामने है, मुझे नहीं लगता कि इसको मुझे एक्सप्लेन करना है, बस यहाँ ध्यान देना। और सर फैक्टर कैसे निकालते हैं, फाइव टू एट का फैक्टर कैसे निकालेंगे, तो मुझे ये रिवीजन में नहीं करवाना चाहिए कि फाइव टू एट का फैक्टर कैसे निकालते हैं, ये सबको आता है। तो इश्यू प्राइस आ गया seventy one point two nine five seven. Sir seventy one point three zero भी लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को देख लेना, अच्छा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फोर पढ़े, ये भी क्वेश्चन आपको देखकर जाना पड़ेगा, बहुत अच्छे अच्छे। सर क्वेश्चन नंबर वन के बाद टू थ्री किधर है बेटे, वो क्वेश्चन में कुछ दम नहीं रहा होगा इसलिए मैंने उसको होमवर्क, यहाँ वो क्वेश्चन करवा रहा हूँ जो बिल्कुल आपके काम के। पढ़े जी, मतलब मैंने रिपीट, वो जो बहुत ही ज्यादा रिपीट है, जो सिमिलर फिगर है उसको तो मैंने हटा दिया है सर। फिर भी हमको क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री देखने की इच्छा है कि यार है क्या उसमें, तो मैं एक काम करता हूँ डिस्क्रिप्शन में उसका भी पीडीएफ डाल देता हूँ। किसका? बुक का। बुक का भी पीडीएफ ले लीजिए और रिवीजन जो नोट्स है उसका भी पीडीएफ ले लीजिए, आ-, और क्लास वर्क में आपको सब कुछ दे देता हूँ, आपका टेंशन खत्म। तो question number four, a company proposes to sell, company भाई प्रपोज कर रही है दस साल का कोई डिबेंचर है, दस साल मैच्योरिटी पीरियड है और फेस वैल्यू उसका टेन थाउजेंड। कंपनी जो रिपे करेगी दस, भाई टेन थाउजेंड का डिबेंचर इश्यू कर रहे हैं, हमने कहा ठीक है भाई हम टेन थाउजेंड देने को तैयार हैं, ठीक है कूपन कितना दोगे, तो कूपन वो बता देगा, कूपन यहाँ लिखा फिफ्टीन परसेंट और बात लिखा एनुअली, ठीक है कूपन बता दिया कि भाई हम आपको फिफ्टीन परसेंट इंटरेस्ट देंगे, तो टेन थाउजेंड का फिफ्टीन परसेंट कितना होता है, फिफ्टीन हंड्रेड हमको मिलेगा। पर समस्या मालूम है क्या है? समस्या ये है कि रिपेमेंट जो होगा ना वो हर साल वन थाउजेंड, वन थाउजेंड का रिपेमेंट होगा, मतलब मुझे हर साल कूपन फिफ्टीन हंड्रेड नहीं मिलेगा, पहले साल तो फिफ्टीन हंड्रेड मिल जाएगा, फिर नाइन थाउजेंड का फिफ्टीन परसेंट मिलेगा, फिर एट थाउजेंड का फिफ्टीन परसेंट मिलेगा। सर वो थाउजेंड थाउजेंड भी तो वापस आएगा। हाँ, this is non conventional bond. तो सर इसका क्या है, डिस्काउंटिंग किससे करना है, डिस्काउंटिंग एटीन परसेंट से करना है। तो क्या प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं? सर पहले साल कितना आएगा, फिफ्टीन हंड्रेड, पहले साल के एंड में फिफ्टीन हंड्रेड भी और वन थाउजेंड भी, बस यही आपको सोच समझ के करना पड़ेगा। ये देखोगे क्वेश्चन किया हुआ है।
पहले तो ईयर लिखा है, ठीक है सर। अब रिपेमेंट 18 साल का फैक्टर लिखा 4 डिजिट में। अच्छा है अगर आप 4 में लिख लेते हो तो आपके पास टाइम है तो, अगर 4 में नहीं लिख पाए तो फिर 3 तो कम से कम 3 पॉइंट के बाद 3 डिजिट लिखना चाहिए। वैसे आजकल जो है क्वेश्चन के नीचे फैक्टर दिया रहता है। अब देखो पहले साल 1500 ये और 1000 तो रिपेमेंट होगा, तो मतलब 2500, फिर 1350। सर ये कैसे, फिर 1000 तो इंटरेस्ट कितना पे लगेगा, 9000 पे। तो फिर ना बच्चों ने ना जुगाड़ कर लिया था, ये मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा आपको। यहाँ 9000, 1000 रुपये वापस होगा, 9000 पे इंटरेस्ट लगेगा, फिर 1000 वापस होगा, 8000 पे इंटरेस्ट लगेगा। पर बच्चों ने मालूम है जुगाड़ क्या किया था, उनका कहना था सर ध्यान से देखोगे ना आप तो 150, 150, 150, 150 कम हो रहा है। तो उन्होंने कहा सर हम अब इतना क्यों टाइम पास करें, तो 2500 माइनस 150 कर दिया, 2350 आ गया, माइनस 150 कर दिया, 2200 आ गया, माइनस 150 कर दिया, इस तरह से। और फिर डिस्काउंटिंग तो कर ही लोगे, तो आंसर आ रहा है 9082.37। ठीक है, यस सर। चले जी आगे, क्वेश्चन नंबर 5 ही अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 देखिए क्या है। बोले John inherited the following security on his uncle death. Uncle की डेथ हो गई, तो अंकल ने क्या छोड़कर गया, तो बोले अंकल ने कुछ बॉन्ड्स छोड़ के गए, कुछ प्रेफरेंस शेयर छोड़ के गए। ठीक है भाई, क्या क्या छोड़, बोले जो भी छोड़ के गए हैं कोई समस्या नहीं है, बस हमें उन्होंने जो छोड़ के गए हैं उस अंकल की डेथ पे जो पोर्टफोलियो हमें मिला है उसका वैल्यू निकाल सकते हो कि निकाल सकते हो भाई, बताओ क्या क्या छोड़ के गए। बोले बॉन्ड ए जो है 1000 का एक, हमने कहा ठीक है, वो 10 बॉन्ड्स छोड़ के गए और कूपन कितना है 9%। पहले मैं एक का वैल्यू निकाल सकता हूँ क्या, सोच रहा हूँ। तो सर 1000 का 1000 का 9%, 1000 का 9%, सर उस हिसाब से 90 रुपीज है ये एक बॉन्ड का 90 रुपीज इंटरेस्ट मिलेगा 1 2 3 साल। और यील्ड का मतलब हमें डिस्काउंटिंग करना, ये सिमिलर यील्ड होगी, कितने परसेंट से करना है, 12%। और लास्ट में 1000 तो मिलेगा ही मिलेगा, हमारा ये मानना है रिडीमेबल बॉन्ड्स। उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं और जो भी आएगा एक बॉन्ड का उसको 10 से मल्टीप्लाई करेंगे, देखेंगे कैसे किया हुआ है।
ये कहाँ गया, ये नीचे होगा। हाँ जी, देख सकते हो कैसे किया है। सबसे पहले बॉन्ड है सर 900। अच्छा, उन्होंने इंटू थाउजेंड एक साथ किया, उन्होंने कहा यार एक हज़ार इंटू दस, तो बोले पूरा टेन थाउजेंड पे बात करते हैं ना यार, पूरे टेन थाउजेंड पे बात, तो टेन थाउजेंड का नाइन परसेंट नाइन हंड्रेड ले लिया। डिस्काउंटिंग किससे कर रहा है, बारह परसेंट तीन साल, एक तो ये तो मिलेगा ही मिलेगा, और साथ में लास्ट में टेन थाउजेंड मिलेगा, और थर्ड ईयर का फैक्टर दिया हुआ है, ये आ गया नाइन टू सेवन नाइन हो जाएगा ये क्वेश्चन। ऐसे किसका किया, बॉन्ड बी का। प्रेफरेंस शेयर के साथ ध्यान से देखो, यहाँ स्टार लगा दिया है, मतलब लाइफ दिया ही नहीं है। और बोले डिस्काउंटिंग किससे करना, बोले थर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग करना। अब लाइफ नहीं दिया क्या करे, और बोल रहा है likelihood of being called at a premium over par, और थर्टीन परसेंट दे रखा, मतलब करे तो कैसे करे, कुछ नहीं, लाइफ नहीं दिया तो हमारे पास ऑप्शन नहीं है। हालाँकि इस लाइन का मतलब मैंने आपको समझाया था कि सिमिलर जो प्रेफरेंस शेयर है वो लोग क्या ट्रीट कर रहे हैं अपने आप को। ठीक है सर, ज़्यादा हम टाइम पास इस कॉन्सेप्ट पे ना जाए तो अच्छा है। तो सीधा सौ रुपये इंटू सौ, सर टेन थाउजेंड ये भी हो गया, यस, और टेन थाउजेंड का इलेवन परसेंट, तो सर टेन थाउजेंड का इलेवन परसेंट हो गया इलेवन हंड्रेड, और डिवाइडेड बाय कितने से कर देंगे, थर्टीन परसेंट से, तो आंसर आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से ये तो हो गया बॉन्ड भी, preference share eleven hundred divided by thirteen percent, और इसका भी आ गया, इन सबको जोड़ लिया तो ये आ गया three six two five one point four two. ठीक है सर, अच्छा क्वेश्चन था। यस, तो ये पढ़ा था हम लोगों ने, और क्या पढ़ा था, ये पढ़ा था सर हमने इंट्रिंसिक वैल्यू बॉन्ड निकालना। हर टाइप का क्वेश्चन थोड़ा-थोड़ा आपको करवा दिया। दूसरा और एक चीज है डिसाइड करने के लिए, और जिसका नाम है बॉन्ड्स यील्ड। मैंने ये भी बताया था कि इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड में दिक्कत क्या है। इंट्रिंसिक वैल्यू या प्रेजेंट वैल्यू में दिक्कत क्या है, बॉन्ड का प्राइस निकालते हैं तो उसमें डिसीजन लेने में दिक्कत हो रही थी, बताया था क्यों, बहुत सारी बातें नहीं कर सकते।
तो मैंने कहा यार और एक तरीका है इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड में अगर जेडसीबी है या फिर और भी बॉन्ड से अलग-अलग वैल्यू के हैं और तीनों चारों में से कौन सा बॉन्ड खरीदना है, तो इसको डिसाइड करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था। तो मैंने कहा और एक तरीका है, क्योंकि अलग-अलग साइज के बॉन्ड हो सकते हैं, कुछ बॉन्ड्स दस हजार के भी हो सकते हैं, कुछ बॉन्ड्स दस रुपए के भी हो सकते, सॉरी सौ रुपए के भी हो सकते हैं। तो उसमें डिसाइड करना है कि खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, हर एक की वैल्यू निकालेंगे तो फिर समस्या हो रही थी। तो मैंने कहा एक काम करते हैं ना यार, सबका हम परसेंटेज निकाल लेते हैं, कितने परसेंटेज की कमाई हो गई, इरिस्पेक्टिव कि कितना पैसा लगा रहा हो, टेन थाउजेंड लगा रहे कि वन थाउजेंड लगा रहे कि हंड्रेड रुपीज लगा रहे, मायने नहीं रखता। मायने रखता है कि क्यों ना सबका परसेंटेज में कमाई निकाल ली जाए, और किसी का आया फिफ्टीन परसेंट और किसी का आया टेन परसेंट और किसी का आया फाइव परसेंट, तो भाई हमें नहीं मालूम कि कितना पैसा लगाना है बॉन्ड्स में। अगर कमाई ज़्यादा है तो हम बॉन्ड्स खरीद लेंगे, ये वाला, इसको बोला जाता है यील्ड। अच्छा सर, सर मान लो सर एक ही बॉन्ड्स खरीदना है तो फिर कैसे डिसाइड करेंगे? फिर ये देखेंगे कि सिमिलर जिससे हम डिस्काउंटिंग कर रहे हैं, सिमिलर कंपनी, उसमें यील्ड कितना है। वो लोग फोर्टीन परसेंट कमा कर दे रहे हैं, अपने बॉन्ड्स होल्डर को फोर्टीन परसेंट कमा कर दे रहे हैं, फोर्टीन, और हमारे बॉन्ड्स का यील्ड कितना है, फिफ्टीन परसेंट है। तो सर ये तो बॉन्ड सस्ता है यार, फिफ्टीन कमा कर दे रहा है हम लोग, और आप दूसरी जगह लगाओगे तो कितना मिल रहा है, फोर्टीन मिल रहा है। इट मीन्स डिसाइड कैसे करोगे सर, जब अगर यील्ड ज्यादा है किससे, रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न से, इसको मैं रिक्वायर रेट या यील्ड ऑफ सिमिलर बॉन्ड से ज्यादा है हमारी बॉन्ड का का परसेंटेज, तो ठीक है खरीद लो, अच्छी बात है। ओके, तो हमें सीखना क्या है, हमें सीखना है बॉन्ड यील्ड निकाल। और यहाँ भी दो तीन टाइप की यील्ड होती है। एक होती है यील्ड टू मैच्योरिटी, ये काम की चीज है सबसे, यील्ड टू मैच्योरिटी। और एक होता है करंट यील्ड, ये काम नहीं आएगा। और एक होता है रियलाइज्ड वाईटीएम, ये भी काम नहीं आएगा। खैर हमको पढ़ना तो तीनों ही पड़ेगा, ठीक है। तो आगे चले, क्या होता है यील्ड टू मैच्योरिटी सर बताइए। यील्ड टू मैच्योरिटी है कि यार बॉन्ड में मैंने आज पैसा लगाया, अब ध्यान से समझना यार सर, ठीक है समझाओ थोड़ा सा। बॉन्ड में आज मैंने लगाया वन थाउजेंड और हर साल फिफ्टीन फिफ्टीन परसेंट मिलेगा, मतलब sir one fifty one fifty one fifty.
तो ठीक है ना सर, दिख तो रहा है कि पंद्रह परसेंट की कमाई हो रही है, लेकिन मुझे बाद में पता लगा कि लास्ट में बारह सौ रुपए भी मिलेगा, ट्वेल्व हंड्रेड भी मिलेगा। अगर मैं अभी के हिसाब से सोचूं तो ठीक है वन फिफ्टी की कमाई हो रही है फिफ्टीन परसेंट, लेकिन यार बाद में एक्स्ट्रा मिलेगा, कितना एक्स्ट्रा मिलेगा टू हंड्रेड, हम इसको इग्नोर कर देते हैं। अगर हम सिर्फ अभी की बात करें जिसको आप करंट यील्ड बोलते हैं, यार 150 मिलेगा मतलब 15% मिलेगा, चलो हो गया काम खत्म। लेकिन सुनो सर, बॉन्ड्स अगर खरीदते तो लास्ट का भी देखो कि रिडीम्ड कितने में हो रहा है, और रिडीम्ड कितने में हो रहा है, 1200 में हो रहा है, तो आप उसको कैसे इग्नोर कर सकते हैं? भी तो वो भी तो आपकी एक कमाई है। हाँ, तो उसको भी कंसीडर करोगे लास्ट तक, जो मिलेगा लास्ट में उसको भी कंसीडर करोगे, इसलिए इसका नाम यील्ड नहीं है, इसका नाम है यील्ड टू मैच्योरिटी। आगे से मैं यील्ड बोलूँगा मतलब यील्ड टू मैच्योरिटी ही होगा। और सर ये जो अभी का अभी कितना परसेंटेज मिलेगा ये निकाल रहे थे, इसको हम यील्ड टू मैच्योरिटी नहीं बोलते। अगर फोकस सिर्फ अभी के इंटरेस्ट पे रहेगा तो उसको यील्ड टू मैच्योरिटी नहीं, उसको बोलते हैं करंट यील्ड। अच्छा सर, करंट यील्ड का मतलब अभी कितने की कमाई, और यील्ड टू मैच्योरिटी का मतलब मैच्योर बॉन्ड जब तक मैच्योर नहीं होता तब तक कितने की कमाई। और डिसीजन में कौन सा काम आएगा? डिसीजन में करंट यील्ड काम नहीं आता, यील्ड टू मैच्योरिटी ही काम आता है। ठीक है, तो डिस्कस करें कि एक बार सर कैसे निकालते हैं, तो कैसे निकालते हैं ये फॉर्मूला आपको पता ही होगा। आई का मतलब सर वो कितना कमा रहे थे 150, और सर वो 1200 माइनस एक हजार, यस, और कितने साल में, ये तो पूरे कितने साल का है सर पास, सर ये फॉर्मूला हमको आता है। और नीचे क्या किया जाता है एवरेज, एक तो ये है रेगुलर बॉन्ड का क्या निकालना वाईटीएम। इस मैटर पे मैं बात नहीं करूँगा कि मैं फॉर्मूला आपको लॉजिक के साथ समझाऊं, और फॉर्मूला याद भी नहीं करना, ये तो सी इंटर में कर रखा अच्छे से। खैर सी इंटर की मैं बात ही क्यों करूँ, अभी तो किया है सिक्योरिटी वैल्यूएशन, मुझसे ही तो पढ़ा है, मुझसे नहीं भी पढ़ा तो ये फॉर्मूला, ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है जो रिवीजन कर रहा है उसको ये फॉर्मूला नहीं आता। ठीक है, तो ये निकल गए वाई टी एम। याद करो आप क्या निकालते थे, आप केडी निकालते थे सी इंटर में, हालाँकि वहाँ आई वन माइनस टैक्स करते थे, वहाँ टैक्स होता था, यहाँ टैक्स नहीं होता है जनरली, इसलिए हम आई के साथ प्लस कर देते, वन माइनस टैक्स नहीं करते। हाँ एक क्वेश्चन आएगा जिसमें होगा तो वो मैं डिस्कस कर लूँ। ठीक है सर, आगे चल रहे हैं, ये सब कहानी वहानी लिखवाया। सर परपेचुअल बॉन्ड है तो वाईटीएम कैसे निकालेंगे, परपेचुअल है तो वहाँ रिडेम्पशन का तो सवाल ही नहीं है, हमेशा आई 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 वही मिलने वाला है। डिसीजन मैं आपको बता दिया है किस बेसिस पे लेना है। और करंट यील्ड का सिंपल सा फॉर्मूला है, करंट यील्ड मतलब आज कितना ले रहा है और कितना इंटरेस्ट मिलेगा, हमको रिडेम्पशन से मतलब ही नहीं है।
चलो तो बात करें वाईटीएम के विषय में, करंट यील्ड के विषय में, ये सब बात कर लेते हैं। चलो देखते हैं क्या है। एक बॉन्ड ए है जो है Z C B, Z C B zero coupon bond, coupon तो मिलेगा ही नहीं। हाँ सर कूपन नहीं मिलेगा तो करंट यील्ड क्या आएगा? जीरो। यही तो समस्या है, करंट यील्ड काम का नहीं है सर। और एक कौन सा बॉन्ड है? Conventional bonds. Sir conventional bond क्या है? एक सेकंड, कन्वेंशनल बॉन्ड्स क्या है? कन्वेंशनल पता है आपको, रेगुलर इंटरेस्ट मिलेगा एक हज़ार का बारह परसेंट मतलब कितना होता है सर? एक सौ बीस रुपये, दस साल नौ सौ बीस। और परपेचुअल बॉन्ड में कुछ नहीं मिलने वाला है, लाइफ दिया नहीं रहेगा, टेन परसेंट। अब कौन सा बॉन्ड खरीदना चाहिए? अगर मैं कहता हूँ करंट यील्ड के बेसिस पे डिसीजन दो तो खेल खत्म हो गया फिर तो। क्यों? क्योंकि लास्ट में क्या करोगे? ये तो ठीक है, जेडसीबी का करंट यील्ड तो जीरो होगा। तो हमको जो डिसीजन लेना है वो दो तरीके से, या तो इंट्रिंसिक वैल्यू निकाल लीजिए या तो फिर इंट्रिंसिक वैल्यू के अलावा यील्ड निकालिए। और हम यील्ड निकालने जा रहे हैं। अब ध्यान से समझना कि हम यील्ड कैसे निकालें। सबसे पहले बात करेंगे zero coupon. Zero coupon bond का वाईटीएम कैसे निकाला जाए, क्या है वाईटीएम? सर वाईटीएम का मतलब है कि आज हम कितना पैसा दे रहे हैं और फ्यूचर में कितना पैसा। अगर देखोगे जेडसीबी का वाईटीएम तो सर आज हम दे रहे हैं ट्वेंटी एट हंड्रेड और पाँच साल बाद आएगा फाइव थाउजेंड। आज दे रहे ट्वेंटी एट हंड्रेड, किस रेट से पाँच साल बाद फाइव थाउजेंड हो जाएगा, याद है फ्यूचर वैल्यू? हाँ सर ये है फ्यूचर वैल्यू, ये है प्रेजेंट वैल्यू। तो बस डर्टी पावर आपको आता five thousand divided by twenty eight hundred और ये करोगे तो आंसर आ गया twelve point two nine percent, twelve point two nine percent. मतलब सर कहना मतलब बस सिंपल सी बात है कि यार अगर हम जेड सी बी में आज ट्वेंटी एट हंड्रेड लगाते हैं और पाँच साल बाद फाइव थाउजेंड मिल रहा है, इसका मतलब हम हर साल कंपाउंडेड एनुअली के हिसाब से ये पर एनम है ट्वेल्व पॉइंट टू नाइन परसेंट कमाएंगे। पर ये डर्टी पावर का यूज नहीं होता। तो सर करते क्या है बेटे, एक मेथड होती है प्रेजेंट वैल्यू मेथड और यही काम आने वाली है।
प्रेजेंट वैल्यू। और इसमें क्या करते हैं, इसमें भी कुछ नहीं कर रहा है, ये 2800 यहाँ लिखा है और इसको डिवाइडेड बाय यहाँ कर दिया। तो सर ये है क्या, एक्चुअल में कुछ नहीं है, ये पैसा आज जा रहा है जिसको बोलते हैं present value of cash outflow, और ये पैसा फ्यूचर में आ रहा है जिसको बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश। इसका मतलब सर ये आईआरआर मेथड है। हाँ, एक ऐसा डिस्काउंटिंग रेट ढूंढना है कि 5000 को डिस्काउंटिंग करे तो वो 2800 के बराबर हो जाए। अच्छा, फिर इंटरपोलेशन करते थे या तो हम मन से कोई भी रेट ले लेंगे और मन से हमने लिया, चलो यार 10% से स्टार्ट करते, 10% से स्टार्ट करते, बोलो 5 साल बाद कितना आएगा, 5000। पांचवें साल का फैक्टर लिया तो आंसर आ गया 3104, जबकि मुझे चाहिए 2800। दूसरा मैंने कहा चलो यार अब दूसरा परसेंटेज लेते हैं, और मैं ये तो पता होगा आपको कि आंसर मुझे और कम लाना है, मतलब 3104 तो ज्यादा आंसर है, मुझे तो और कम लाना है, तो मुझे रेट बढ़ाना होगा। हाँ सर ये पता है। फिर मैंने रेट दूसरा 12% भी ले सकता था, 13 भी ले सकता था, पर 5-5% का गैप चाहिए कम से कम, 5-5% का मैं गैप ले लेता हूँ। तो गैप लेकर हमारा आंसर आ रहा है 2486, जबकि मुझे इन दोनों के बीच का चाहिए 2800। तो क्या मुझे इंटरपोलेशन करना पड़ेगा, और मैंने इंटरपोलेशन किया। सबके अपने अपने तरीके होते, किसी को फॉर्मूला पसंद आता, किसी को एस जो पसंद, तो मैं इस मैटर पे डिस्कशन नहीं करूंगा कि इंटरपोलेशन कैसे करते, वो आपको आता है। फाइनल आंसर आ गया कितना, 52.46, 52 नहीं 12.46। सर यहाँ आया था, कितना आया था, कितना आया था सर 12.29% और आपका यहाँ आंसर आ रहा है 12.46%। तो एक्यूरेट कौन सा है? एक्यूरेट वही वाला है, एक्यूरेट वो है जो किया। तो सर ये चल जाएगा कि यस चल जाएगा, एग्जाम चल जाएगा। सर हमें करना कैसे हो, वैसे कि ऐसे, डिपेंड करता है क्या क्वेश्चन के साथ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया है। हाँ सर, अगर क्वेश्चन के साथ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया हुआ है तो भाई कुछ भी मत करना, कोई फॉर्मूला मत लगाना। अगर क्वेश्चन के साथ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया है तो आपको करना ऐसे ही पड़ेगा प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर के, मतलब इंटरपोलेशन टेक्निक से ही करना पड़ेगा। सर कन्वेंशनल बॉन्ड्स का कैसे निकालना? कन्वेंशनल बॉन्ड्स का मतलब यार नॉर्मल बॉन्ड्स, ये दिख रहा है ना नॉर्मल बॉन्ड्स। सर इसका वाईटीएम कैसे निकालना होता है?
पहला है ये फॉर्मूला और दूसरा प्रेजेंट वैल्यू टेक्निक्स। मतलब फॉर्मूला सर एक बार समझाओगे, कुछ नहीं है बेटे। पहले इन्होंने क्या किया, इन्होंने प्रेजेंट वैल्यू मेथड से करते, बोले ठीक है, और एक मन से कोई भी डिस्काउंटिंग रेट ले लेते हैं टेन परसेंट, ठीक है, स्टार्ट में टेन परसेंट से ही करता हूँ। और आज कितना पैसा लग रहा है, नाइन टू जीरो। तो हम फ्यूचर में जो कैश फ्लो आने वाला है उसको डिस्काउंटिंग करेंगे टेन परसेंट से और भगवान से प्रार्थना करेंगे कि नाइन टू जीरो आ जाए। टेन परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे एक सौ बीस और वन थाउजेंड और आंसर आ जाना चाहिए nine to zero, but nine to zero नहीं आ रहा। तो अब रेट और लेंगे इससे बड़ा वाला, और कौन सा ले ली, क्योंकि मैं पाँच परसेंट बढ़ा कर ले रहा हूँ और आंसर आना चाहिए नाइन टू जीरो पर आ गया एट फोर्टी नाइन। तो फिर सर इंटरपोलेशन करेंगे, यस, और आंसर आ गया थर्टीन पॉइंट सेवन जीरो परसेंट। एक तो ये टेक्निक ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है और ये टेक्निक लगाना ही पड़ेगा अगर आपको फैक्टर दिया रहेगा, फैक्टर्स दिए रहेगी, मतलब क्वेश्चंस के साथ में। दूसरा सबसे अच्छा टेक्निक है फॉर्मूला, फॉर्मूला वाईटीएम का फॉर्मूला, लेकिन इससे जो वाईटीएम आएगा वो वाईटीएम अप्रॉक्स आएगा, वो एक्यूरेट नहीं रहेगा, पर ठीक है चल जाएगा। ठीक है जी, ठीक है सर। तो दो तरीके हैं यार, बहुत सारे बच्चों के डाउट्स आते हैं कि सर हमको ये इंटरपोलेशन वाला आईआरआर मेथड से काम कर लेना चाहिए, आईआरआर बोल रहे हैं, यहाँ वाईटीएम लिखा होना चाहिए, मतलब वाईटीएम मेथड से आईआरआर टेक्निक से काम करना चाहिए कि फॉर्मूला से। तो आप फॉर्मूला से कर सकते हो, फॉर्मूला लगा सकते हो, लेकिन अगर क्वेश्चंस में फैक्टर्स दे रखा है तो फिर आपको फैक्टर ही यूज करना होगा। ठीक है सर। परपेचुअल बॉन्ड्स, तो परपेचुअल बॉन्ड्स में कुछ है नहीं है। टेन अस्सी रुपए क्या है, this is present value of cash outflow, और ये क्या कर रहे हैं sir, present value of cash inflow, answer आ गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव पर। या सिंपल लैंग्वेज में बोलूं यार, एटी रुपीज लगा रहा है, बॉन्ड का प्राइस कितना है, एटी रुपीज है सर, बॉन्ड का प्राइस है एटी रुपीज और आएगा हर साल कितना, दस रुपए, तो परसेंटेज में बताओ कितना हो जाएगा। ठीक है सर, हो जाएगा। करंट यील्ड मेरे ख्याल से मुझे समझाने की जरूरत नहीं, मैंने सबका करंट यील्ड बता दिया। बॉन्ड ए का करंट यील्ड जीरो आएगा क्योंकि जेड सी बी है, और इसका एक सौ बीस नौ सौ थर्टीन पॉइंट जीरो फोर आएगा, और इसका तो सर इसका मतलब ये हुआ अगर बॉन्ड्स परपेचुअल बॉन्ड है, परपेचुअल बहुत काम की चीज है बेटे, काम की चीज है, काम की चीज है।
अगर बॉन्ड परपेचुअल बॉन्ड है तो उसका करेंट यील्ड हो और वाईटीएम हो, एक ही आंसर आएगा हाँ जी हाँ। ये काम की चीज नहीं। और एक एग्जांपल करें, example number seven. Example number seven में क्या लिखा हुआ एक बार देखते हैं कि क्या है एग्जाम्पल नंबर। फेस वैल्यू है हंड्रेड, कूपन है eleven percent, current market price है टेन और लाइफ है फाइव ईयर्स और रिडीमेबल वैल्यू। यार इनकम टैक्स रेट दिया है थर्टी परसेंट और भी है, और कैपिटल गेन टैक्स रेट दिया है टेन परसेंट। इनकम टैक्स रेट दिया है थर्टी परसेंट, इसका मतलब सर हंड्रेड इंटू इलेवन, मतलब वैसे तो यार हम लोगों को ग्यारह रुपए की कमाई होगी, पर टैक्स काटने के बाद one minus point three zero, point seven into eleven, तो टैक्स काटने के बाद after tax seven point seven zero आएगा। और सर कैपिटल गेन टैक्स क्या है भाई? आपने बॉन्ड जब खरीदा था तो सौ रुपए नहीं, सौ रुपए में नहीं, नाइन्टी रुपीज में, और जब रिडीम हो रहा तो एक सौ दस रुपए, तो अगर देखा जाए तो आपको एक सौ दस माइनस नाइन्टी कैपिटल गेन हुआ, और कैपिटल गेन पे आपको दस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। एक सौ one one zero minus ninety into दस परसेंट टैक्स, तो सर टैक्स हो गया दो रुपए। तो नेट कितना मिला सर? नेट मिला दस माइनस दो आठ रुपए, बीस माइनस दो अठारह रुपए। गलत बात है, नेट कितना मिला? इट मीन्स जब मुझे बॉन्ड्स वापस मिला, बॉन्ड्स जब मैंने वापस किया तो सर आया कितना? सर आया था वन वन जीरो, पर टैक्स वाला दो ले गया, तो सर नेट मुझे वन जीरो एट मिला। बस यही बात याद रखना है। बच्चे यहाँ गलती करते हैं, बच्चे बोलते हैं नेट मुझे एटीन मिला। नेट क्यों एटीन मिला भाई? नेट तो आपको टोटल तो एक सौ दस रुपए ही मिला ना, वन वन जीरो, उसमें से दो रुपए चला गया, तो नेट तो आपको वन जीरो एट ही मिला। सर सवाल ये है कि हमको इसके प्रेजेंट वैल्यू मेथड से करना चाहिए कि फॉर्मूला मेथड? क्या फैक्टर दिया है? नहीं, जब फैक्टर नहीं दिया तो जबरदस्ती दिमाग नहीं चलाएँगे, हम फॉर्मूले से ही करेंगे। और ये मैंने करवाया, ये वन जीरो एट फॉर्मूले से आंसर आ गया, फॉर्मूले से आंसर आ गया इलेवन पॉइंट फोर।
और क्या हो सकता है स्पेशल? और स्पेशल कुछ नहीं हो सकता, स्पेशल हो सकता है कि आपको सेमी एनुअली दे दे। और सर सेमी एनुअली दिया तो फिर क्या काम करेंगे? सेमी एनुअली दिया, पहली बात फॉर्मूला लगाएँगे सर कि क्या फैक्टर दिया है, नहीं तो फॉर्मूला लगाएँगे। बस फॉर्मूले में जब आई लिखोगे, आई, तो आई आप वन थाउजेंड इंटू ट्वेल्व, बारह रुपये मत लिख लेना, ठीक है सर, आपको छः रुपये लिखना पड़ेगा, ठीक है सर, ठीक ठीक। और जब आप यहाँ लिखोगे रिडीमेबल वैल्यू कितना है जी, रिडीमेबल रिडीमेबल एट पार बोला है तो one thousand minus nine eight zero, क्योंकि ये छः महीने का है तो इसको भी छः महीने का अमोर्टाइज करना पड़ेगा, मतलब फाइव ईयर्स है तो यहाँ कितना लेना पड़ेगा, टेन ईयर्स लेना पड़ेगा, बस और कुछ नहीं है खास बात, आराम से काम हो जाएगा। तो यही उन्होंने किया है। अब फिर ये तो एवरेज आएगा, तो आंसर आ गया twelve point five two percent. Twelve point five two percent हम कमा रहे हैं, जबकि सिमिलर बॉन्ड का यील्ड कितना दिया, फिफ्टीन परसेंट। भाई मत खरीदो यार, इधर इधर लगा रहे हो तो कितने की कमाई हो रही है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव टू, जबकि यही पैसा मैं कहीं और लगाऊँगा तो फिफ्टीन परसेंट, तो यार ये तो ओवर वैल्यू है, ओवर प्राइस है, खरीदने की जरूरत, दैट्स इट। तो हमारा बॉन्ड का दूसरा टॉपिक भी खत्म हुआ जिसका नाम है बॉन्ड्स यील्ड। पहला क्या किया, इंट्रिंसिक वैल्यू, अभी क्या कर रहा है वाईटीएम वगैरह, तो जिस पे क्वेश्चन हो जाए, यस क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलो जी, <clears throat> तो बॉन्ड यील्ड पर क्वेश्चन कर ले क्या, यस। और एक अच्छा क्वेश्चन उठा रहा है, क्वेश्चन नंबर धीरे करना, और मैं जो क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ उसको तो पक्का अच्छे से करना ही। हाँ, जिन क्वेश्चंस को मैं बोल दूँगा कि चलो ठीक है आगे चलो यार ये कर लेना, उसे छोड़ भी दोगे तो चल जाएगा। देखिए क्या लिखा हुआ है, yes, based on the credit rating of bond mister Z has decided to apply the following discount rate. भाई इसको कोई बॉन्ड खरीदना है, ठीक है सर, बॉन्ड खरीदना है किसको, मिस्टर जेड को। तो बोले जो भी बॉन्ड्स खरीद रहे हो वो रेटिंग के हिसाब से, triple A rating, double A rating, A rating. बोले अगर ट्रिपल ए रेटिंग है मान लो, तो उनका ये कहना डिस्काउंटिंग रेट क्या यूज करोगे, बोले जो टी बिल रेट होगा, मतलब यार risk free rate, treasury bill rate, उसमें बोले थ्री परसेंट और ऐड कर लेना, ठीक है। इट मीन्स बॉन्ड्स रिस्की होता है, रिस्की होता मतलब टी बिल से तो ज़्यादा रिस्की होता है, तो रिस्की होता है तो R A D R use करेंगे, रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट, मतलब सर रेट ज़्यादा यूज करेंगे, ठीक है। सर डबल ए मतलब और भी ज़्यादा रिस्की है तो डिस्काउंटिंग रेट और भी ज़्यादा आएगा। बोले कौन सा वाला रेट लेना, बोले जो ट्रिपल ए का रेट आएगा उसमें दो परसेंट ऐड कर देना, इस तरह से काम हो, ठीक है।
अब यार तीनों में से कौन सा बॉन्ड्स खरीद रहा है? सर बोले double A rated. Double A rated का मतलब डबल ए रेटेड ये वाला। तो सबसे पहले तो हमको ये डिस्काउंट, ये डिसाइड करना पड़ेगा कि डिस्काउंटिंग रेट कौन सा लें। 1000 फेस वैल्यू है और अभी 1025 का है। बॉन्ड्स का 5 साल मैच्योरिटी पीरियड है, कूपन रेट है 15% और फेस वैल्यू 1000 तो 150 हमें कूपन मिलेगा, ठीक है। The next interest payable is due 1 year from today and the bond is redeemable at par, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको टी बिल रेट दे रखा है और ये 9% दे रखा है, 9% याद रखना 9% पर एनम है ये। सर ये पर एनम कहाँ, ये तो 364 दिनों का है बेटे। ये जो रेट निकाला जाता है ना, ये पर एनम ही निकाला जाता है। तो हमें कौन सा लेना पड़ेगा? डिस्काउंटिंग 9 तो लेना पड़ेगा, प्लस 3 ये भी लेना पड़ेगा, प्लस 2 ये भी लेना पड़ेगा। तो 9 और 3 12 और 2 14% से हमको डिस्काउंट, अगर इंट्रिंसिक वैल्यू मांगेगा तो। You are required to calculate the intrinsic value, ठीक है, 14% से हमको डिस्काउंटिंग करना है। इसके बाद क्या हमें बॉन्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए डिसाइड कर लेंगे। हमें प्राइस दिया हुआ है और प्राइस दिया हुआ है और प्राइस को देखेंगे और इंट्रिंसिक वैल्यू को देखेंगे और डिसाइड कर लेंगे क्या करना है करके। इसके अलावा बोले करंट यील्ड भी निकालना है, निकाल लेंगे, और वाई टी एम भी निकालना है। तो वाई टी एम निकालने के दो तरीके हो गए, या तो फॉर्मूला, फॉर्मूला मेथड या तो प्रेजेंट वैल्यू, दोनों में से किसी एक से काम कर सकते हैं। वैसे मैं फॉर्मूले से ही करूंगा अगर मुझे चांस मिला तो। एग्जाम में अगर मैं बैठा आपकी जगह तो मैं फॉर्मूले से करूँ। तो भाई पहले क्या डिसाइड करना पड़ेगा, पहले डिसाइड करना पड़ेगा डिस्काउंटिंग रेट, ये तो हमको आता है। उसके बाद 150, 14% से डिस्काउंट 1000, तो ये इंट्रिंसिक वैल्यू आ गया। सर इंट्रिंसिक वैल्यू कितना आ गया? इंट्रिंसिक वैल्यू आ गया 1034.35, यस। और एक्चुअल बॉन्ड का प्राइस क्या है सर? एक्चुअल बॉन्ड का प्राइस है 1025.86। तो सर हमें अगर हम इन्वेस्टमेंट करते तो हमें मिलेगा 1034, और जबकि बॉन्ड का प्राइस है 1025, तो सर सस्ता है, अंडर प्राइस, तो क्या बॉन्ड परचेस कर लेना चाहिए? यस, अंडर प्राइस है तो बॉन्ड शुड बी परचेस्ड। उसके बाद क्या मांगा है? करंट यील्ड। करंट यील्ड का मतलब यार 150 आएगा कूपन, ठीक है, हमें रिडीमेबल वैल्यू से मतलब नहीं। और आज कितना लगाएंगे? 1025, तो ये आ गया हमारा करंट यील्ड। और इसके अलावा वाई टी एम तो पक्का, क्योंकि फैक्टर नहीं दे रखा तो मैं प्रेजेंट वैल्यू मेथड से करूंगा। अल्टरनेटिव आप हिट एंड ट्रायल मेथड से भी कर सकते हो या I R R method से भी कर सकते हो, तो ये तो पता है आपको। बस यहाँ ध्यान देना थोड़ा, यहाँ बच्चों ने कैलकुलेशन मिस्टेक किया है, मैं फिर से बोल रहा हूँ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, ये माइनस में है, याद रखना, यहाँ बच्चों से गलती होती है। ठीक है सर, हमसे नहीं होगी, और आंसर आ गया 14.3 पर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। ठीक है सर, क्या बात है उसमें, आखिर क्वेश्चन अच्छा है, मैं ये कह रहा हूँ, मतलब कुछ ना कुछ तो बात होगी। कैलकुलेट मार्केट प्राइस लिखा है ten percent government of India security currently quoted, मतलब सर ये मार्केट प्राइस है, ये हो गया हमारा करंटली कोटेड मतलब मार्केट प्राइस। बोले ten percent government of India security है, अभी 110 का है, बट यील्ड is, और यील्ड जो है वो बढ़ जाएगा एक परसेंट, यील्ड एक परसेंट से बढ़ेगा, तो बताओ मार्केट प्राइस क्या होगा। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा मान लो यार क्योंकि फेस वैल्यू नहीं दिया है, तो मैंने कहा कि मान लेते हैं फेस वैल्यू है रुपीस हंड्रेड, वो तो मानना ही पड़ेगा आपके पास को, क्योंकि एक सौ दस रुपये तो मार्केट प्राइस है। अब फेस वैल्यू है हंड्रेड, तो मुझे ऐसा लग रहा है हंड्रेड का दस परसेंट कूपन कितना है सर, रुपीस टेन। ठीक, ठीक है सर। अब कुछ ईयर लाइफ नहीं दिया तो मैं ये क्या सोचा, लाइफ नहीं दिया तो एक काम करते ना यार, परपेचुअल बॉन्ड कुछ नहीं दिया तो परपेचुअल ही मानेंगे। अब परपेचुअल में प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालते हैं, डिवाइडेड बाय, मैंने कहा दस परसेंट है तो दस परसेंट से बोल रहा है एक परसेंट से बढ़ा देना, तो डिवाइडेड बाय मैंने ग्यारह परसेंट किया जो कि गलत है। एक्चुअल में पहले आपको यील्ड निकालना पड़ेगा, ये यील्ड नहीं है। It means sir हमको क्या करना पड़ेगा, पहले आपको इसमें वाईटीएम निकालना पड़ेगा। वाईटीएम कैसे निकाला जाता, परपेचुअल बॉन्ड में current yield is equal to YTM, ऊपर लिखना पड़ेगा टेन, नीचे लिखना पड़ेगा वन वन जीरो, तो ये निकल आएगा वाईटीएम नाइन पॉइंट जीरो नाइन। ये क्वेश्चन अच्छा है इसलिए क्योंकि गलती हो सकती, मुझसे हुई है तो आपसे भी हो सकती। और फिर इसको वन परसेंट से बढ़ाओगे टेन पॉइंट जीरो नाइन, और फिर वैल्यू निकालोगे तो वैल्यू कितना आ गया नाइनटी नाइन पॉइंट वन। इसका मतलब ये हुआ यार कि यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस गिरेगा। हाँ, ये तो पहली बात आपको समझ लेना अच्छे से, क्योंकि यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस गिरता है। यस सर, मार्केट में अगर आपका बॉन्ड, आप खुद सोचो, लॉजिक के साथ बात करें, लॉजिक के साथ बात ऐसे करते हैं कि अगर मार्केट यील्ड फिफ्टीन परसेंट है, मार्केट यील्ड की बात कर रहा हूं, मार्केट यील्ड फिफ्टीन परसेंट है, लोग मेरा बॉन्ड अभी नौ सौ रुपये में खरीदने को तैयार है, ठीक, लेकिन मार्केट यील्ड बढ़ गया ट्वेंटी परसेंट, मतलब लोग मार्केट में इन्वेस्टमेंट अब कर रहे हैं तो बीस परसेंट की कमाई हो रही है। तो यार मेरा बॉन्ड कोई क्यों खरीदेगा, और खरीदेगा तो कम में खरीदेगा। लॉजिक की बात, डिस्काउंटिंग से तो आप समझते हो। खैर मुझे ज़्यादा जो इरेलीवेंट बातें वो ना करूँ, तो सीधी सीधी बात है कि यार बॉन्ड का प्राइस कितना आ गया 99.1। इसमें बस गलती क्या हो सकती है, यही गलती हो सकती है जो मैंने की। पॉइंट नंबर टू, बॉन्ड साढ़े सात परसेंट कूपन है, seven point five percent coupon, face value है टेन थाउजेंड और कितना पीरियड है टू इयर्स, और अभी कितना है six percent, interest payable half year. अब यार दिक्कत क्या है, सुनना ध्यान से, मेरे मन में क्या है सर, सबसे पहले हाफ ईयरली बात हो रही है तो टेन थाउजेंड का सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, तो ten thousand into seven point five percent, तो सर सेवन फिफ्टी हो गया साल भर का, डिवाइडेड बाय टू। तो सर इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि हर साल कूपन आएगा तीन सौ पचहत्तर। अब सवाल है कि डिस्काउंटिंग मुझे छः महीने से करना पड़ेगा। यस, ये रेट जो सिक्स परसेंट दिया है ये छः महीने का ही है या तो फिर पर एनम है। अगर छः महीने का है तो डिस्काउंटिंग के लिए रेट जो उठाना पड़ेगा मुझे तीन परसेंट उठाना होगा, थ्री परसेंट। अगर ये रेट सिक्स मंथ का ही है, सिक्स मंथ का, तो सीधा छः परसेंट से डिस्काउंटिंग कर देंगे। सवाल बस इतना था। यहाँ बच्चे परेशान हो गए थे कि करना क्या है। सर अगर लॉजिकली बात करो तो चाहे पर एनम दिया हो चाहे ना दिया हो, इसको हमेशा मैं पर एनम लूंगा। It means यहाँ जो डिस्काउंटिंग होगा वो हाफ ईयरली मतलब थ्री परसेंट से डिस्काउंटिंग होगा। लॉजिक ये है और वही इंस्टीट्यूट ने किया। अब किसी बच्चे ने ना थोड़ा सा जिसकी कॉपी उन्होंने जुगाड़ लगाने की कोशिश की, ये जुगाड़ लगाने की कोशिश की, मतलब सर किस तरह से जुगाड़ लगाया, उसने सोचा यार क्योंकि मुझे यील्ड पता है, हाँ सर मुझे यील्ड पता है थ्री परसेंट, तो उसने कहा फॉर्मूले में पुट कर देते हैं, फॉर्मूला तो हमको पता है और हमें पी निकालना है तो काम हो जाएगा, गलत भी कहाँ है। ठीक है सर, तो दिक्कत क्या है इसमें? दिक्कत ये है कि ये जो वाई टी एम, ये जो फॉर्मूला है ना, इससे एक्चुअल वाई टी एम नहीं आता, इससे अप्रोक्सीमेट वाई टी एम आता। तो ये जो प्राइस निकलता है ये, ये अप्रोक्सीमेट प्राइस निकलता है। तो इस फॉर्मूले को कोशिश करें ना यूज करें प्राइस निकालने के लिए। अगर प्राइस निकालना तो प्लीज आप इंट्रिंसिक वैल्यू ही यूज करें प्लीज।
एक क्वेश्चन आगे कर, करवाऊँगा मैं, बॉन्ड ड्यूरेशन का क्वेश्चन है जिसमें ये फॉर्मूला यूज किया है आईसीएआई ने प्राइस निकालने के लिए, पर अल्टरनेटिव भी यूज किया है और मैं अल्टरनेटिव ही यूज करूँगा। इट मीन्स जब भी प्राइस निकालना रहे या वैल्यू निकालना रहे तो प्लीज हम यही वाला फॉर्मूला यूज करें, ठीक है। और समस्या खत्म, थ्री परसेंट के हिसाब से काम कर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आ जाए क्या? क्वेश्चन नंबर इलेवन अच्छा क्वेश्चन है सर, सारे ही अच्छे क्वेश्चन है। हाँ बेटे, जितने भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ ना सब सोच समझ के करवा, और सारे क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि मैं कुछ छुड़वा रहा हूँ। रिवीजन का मतलब मैं कोई सेलेक्टेड नहीं करवा रहा हूँ, मैं सारे क्वेश्चन करवा रहा हूँ। अभी तक ऐसा है कि मैं जब बोलूँगा कि ये क्वेश्चन आपसे हो जाएगा, मैं नहीं करवाऊँगा, वो क्वेश्चन लिखा रहेगा यहाँ पर मैं करवाऊँगा नहीं, ठीक है। बोल रहा thirty first March two thousand thirteen, question number eleven की बात कर रहा हूँ। The following information about, about bonds is available. एक तो भाई जेडसीबी है, ठीक है सर। फेस वैल्यू कितना है? टेन थाउजेंड। मैच्योरिटी है thirty first March two thousand twenty three और अभी ये थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड, मतलब सर कितने साल बाद? दस साल बाद। कूपन होगा नहीं, कूपन डेट की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। डिस्काउंटिंग क्या मांगेगा? इंट्रिंसिक वैल्यू मांगेगा या यील्ड मांगेगा? तो ये है मेरा पहला बॉन्ड, उसके लिए ना क्वेश्चन में पॉइंट नंबर वन दे रखा और बोला दस साल है, दस साल हो गया ना, दो हज़ार तेरह से दो हज़ार तेईस, दस साल हो गया। बोले आप साढ़े सात परसेंट से डिस्काउंटिंग करोगे तो बताइए क्या आएगा आंसर। तो ये तो सिंपल हो गया, टेन थाउजेंड साढ़े सात परसेंट, दस साल तो आ गया फोर एट फाइव। कुछ स्पेशल था क्या? कुछ नहीं सर, सिंपल। दूसरा लिखा रहा है ट्रेजरी बिल। ट्रेजरी बिल कभी भी एक साल से ज्यादा के लिए इश्यू नहीं होता, उसका पीरियड ही एक साल, शॉर्ट टर्म मतलब मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट कहलाता है ट्रेजरी बिल। तो कब की बात है ये? बोले आज कौन सा दिन है? दो हज़ार तेरह। और ये कब होगा? दो हज़ार तेरह में ही। ये कौन सी डेट है? मार्च। तो कौन सा? बीस जून। दिन गिन लेते हैं। और कितना रुपया लगा रहा है? एक लाख रुपया। आज फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू पर रिडीम्ड होता है ये, ठीक है। तो कितने दिन काउंट? अप्रैल मई जून, ठीक है, दिन काउंट कर लेना, दिन काउंट कर। मांगा क्या है सर? मांगा क्या है? सबसे पहले मांगा क्या है वो तो देख लेते हैं।
पॉइंट नंबर टू में what will be the annualise yield if the T bill अगर 98,500 का हो तो। बिल्कुल सिंपल तरीका है यार, आज लगाना है 98,500 और हमें कुछ दिन बाद, दिन मुझे नहीं मालूम, दिन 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 81 डेज बाद, 81 डेज बाद मिलेगा 1 लाख। तो रेट ऑफ रिटर्न निकालना ये तो आसानी से, या यील्ड निकालना निकल जाएगा, पर एनुअलाइज बोला है, देखो 98,500 लगा रहा है तो बेस तो 98,500 ही आएगा। हाँ सर, पर ये जो यील्ड निकलेगा वो 81 डेज का, पर एनुअलाइज बोला तो 365 से मल्टीप्लाई किया, अल्टरनेटिव आप 360 डेज भी ले सकते। तो आंसर आ गया 6.86 पर। ठीक है जी। अब ये वाले बॉन्ड की बात करते हैं 2013 और ये 2000, मतलब ये भी 10 साल है, यस। और पेबल कब हो रहा है? 31 मार्च को ही हो रहा है, मतलब सर ईयरली हो गया। और फेस वैल्यू कितना? फेस वैल्यू है 100, 100 इंटू टेन पॉइंट सेवन वन, मतलब ten point seven one coupon हो गया। डिस्काउंटिंग किससे करना वो बताएगा, 8% से डिस्काउंटिंग करना है तो व्हाट इज द प्राइस, ये तो हो गया है क्वेश्चन, इसमें तो कुछ है ही नहीं। आंसर आएगा 118.185। इस मैटर पे मैं ज़्यादा डिस्कशन। एंड द लास्ट, अब बच्चे ना बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि सर कभी-कभी आप, अ, प्राइस जो है थियोरिटिकल प्राइस और एक्चुअल प्राइस में हमको अंतर समझ में नहीं आता। एक्चुअली आप डिस्काउंटिंग करते हो, वाईटीएम से कर देते हो, कभी कभी रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न से कर देते हो, तो बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे। तो मैंने एक पॉइंट लिखवाया था, हो सकता है आपके काम आ जाए। अगर हम वाईटीएम से डिस्काउंटिंग करते हैं तो वाईटीएम, वाईटीएम मतलब हमारा, हमारा यील्ड, हमारी कंपनी जिस बॉन्ड की मैं बात कर रहा हूँ उस बॉन्ड का यील्ड। तो सर उससे तो एक्चुअल प्राइस आ जाएगा। हाँ, क्योंकि हम बात ही करते थे कि वाईटीएम एक ऐसा रेट है जिसपे PVCI is equal to PVCO। अगर हम वाईटीएम, वाईटीएम मतलब हम अपने बॉन्ड्स की बात करते हैं और उसके यील्ड की बात करें, अगर उससे डिस्काउंटिंग करोगे तो एक्चुअल प्राइस आ जाएगा, ठीक है। और अगर सिमिलर यील्ड से डिस्काउंट करोगे, मतलब कोई दूसरी कंपनी का बॉन्ड्स है और उससे जो कंपनी आपको रिटर्न मिल रहा है उससे डिस्काउंटिंग करोगे तो इंट्रिंसिक वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, ठीक है सर। अब यहाँ परेशानी क्या हो रही थी बच्चों को, बोलते सर वाईटीएम लिखा 8% से तो प्राइस जो निकलेगा वो कौन सा निकलेगा, एक्चुअल प्राइस निकल जाएगा।
प्राइस ऑफ बॉन्ड। ठीक है, लास्ट वाला पॉइंट कर ले। यस, टेन परसेंट बॉन्ड है दो हज़ार अठारह, बस मतलब सर कितने साल है, है तो वैसे फाइव इयर्स, पर दो दो बार इंटरेस्ट मिलेगा, मतलब इंटरेस्ट सौ रुपए का टेन परसेंट मतलब सब पाँच पाँच रुपए इंटरेस्ट आएगा। दस बार डिस्काउंटिंग करेगा, डिस्काउंटिंग रेट दिया रहेगा। यस, आठ परसेंट है तो फोर परसेंट से डिस्काउंटिंग कर लेंगे। ठीक है सर, हो जाएगा ये तो। आंसर आ गया one zero eight point one one four. That's it. ठीक है, दो तीन क्वेश्चन करवाए, बेहतरीन क्वेश्चन किए। आगे चल रहे हैं। Question number twelve disputed question है। Question number twelve disputed question है, एग्जाम में आ गया था, आरटीपी में तो बाद में डाला, पहले एग्जाम में आ गया था। क्या था आखिर इस क्वेश्चन? बोले इसमें लिखा है एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस को Ram is considering to purchase an outstanding corporate bond, face value है वन था। आउटस्टैंडिंग कॉर्पोरेट बॉन्ड का मतलब बॉन्ड पहले से इश्यू हो चुका है। एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को बॉन्ड्स इश्यू हुआ हो, नहीं आज है एक अप-, एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस, मतलब बॉन्ड्स पहले से इश्यू हुआ होगा, पता नहीं कब। और बोले जो इश्यू हुआ था that was issue, वो हुआ था फर्स्ट जनवरी दो हज़ार सत्रह को इश्यू हुआ था, ठीक है जी। और नाइन पॉइंट फाइव परसेंट कूपन था, मतलब सन एक हज़ार का नाइन नाइन्टी फाइव रुपीज, और बीस साल ओरिजिनल मैच्योरिटी था, that is इकतीस दिसंबर दो हज़ार सत्ताईस। सत्रह से सत्ताईस बीस साल कैसे हो गया भाई, हे भगवान। मतलब यार क्वेश्चन में कुछ भी लिखा था यहाँ। Since the bond was issue the interest rate have been downside, जब बॉन्ड इश्यू कर रहे तो इंटरेस्ट रेट कम था, भी वो प्रीमियम पर बिक रहा है कितने में, एक सौ पच्चीस पॉइंट सेवन फाइव, मतलब सर अभी जो बिक रहा है वो बिक रहा है ग्यारह सौ पच्चीस पॉइंट सेवन फाइव, है ना। Determine the prevailing interest rate on similar type of bonds. Actual में वो क्या निकालना चाहता है, वो ये कह रहा है कि देखो भाई, नहीं, क्या पूछ क्या रहा है सर, पूछ ये रहा है कि देखो सर ऐसा है कि आज मेरे बॉन्ड का प्राइस कितना है, आज है one one two five point seven.
किस रेट से डिस्काउंटिंग करे कि रेट आ जाए, रुपी, अ, पैसा आ जाए ग्यारह सौ पच्चीस पॉइंट सेवन फाइव। मतलब सर ये हमसे यील्ड पूछ रहा है, यस ये हमसे वाई टी एम पूछ रहा है। तो सर ये शब्द लिखा क्या है, प्रीवेलिंग, वो कह रहा है क्या होना चाहिए दूसरी कंपनी का भी, भाई जो हम कमा रहे हैं वही होना चाहिए। वो एक्चुअल में आपसे पूछ रहा है कि क्या यील्ड होना चाहिए दूसरी कंपनी की, सिमिलर यील्ड क्या होना चाहिए। तो यार हमारे पास कैसे निकालेंगे, क्या होना चाहिए ऐसा पूछेगा ना, तो हम अपना मिल निकालेंगे और हम कहेंगे वही होना चाहिए, और वो कम ज्यादा होगा तो फिर डिसाइड करेंगे। प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम है ईयर्स में। और फिर यार ईयर्स कितना लिया जाए, कितने साल से डिस्काउंटिंग किया जाए। और सर इसमें फॉर्मूला मेथड लगा सकते कि नहीं लगा सकते, क्योंकि फैक्टर दिया है, तो एक सिक्स परसेंट लेना और एक एट परसेंट लेना, उसमें कोई दिक्कत नहीं। प्रॉब्लम कहाँ है, ईयर कितना लेना है। आज कौन सी डेट है सर, आज डेट है एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस और मैच्योरिटी डेट कौन सी है, इकतीस दिसंबर दो हज़ार सत्ताईस। बस इसी पे फोकस करना, बाकी ज़रूरत नहीं है। आज है एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस, यस उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, नौ साल तक बस। बीच में बीस साल लिखा है क्योंकि क्वेश्चन का फ्रेमिंग गलत है। तो बस ये देखना आज कौन सी डेट है, मुझे तो आज का प्राइस निकालना और मैच्योरिटी कब हो रही है, और नौ साल का फैक्टर भी दे रखा है, तो वाई टी एम निकालना सबको आता है। यस, तो पहले जो रेट दिया छः परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे, आठ परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे और उसके बाद हम आंसर ले आएंगे। तो मतलब कुछ खास था नहीं क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में दिक्कत भर क्या थी, इंटरपोलेशन करोगे तो आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन में दिक्कत क्या थी, बस वो ईयर वीयर में कंफ्यूजन था। ठीक है, चलो आगे चल रहा है। और एक कॉन्सेप्ट है डर्टी प्राइस और clean price. Dirty price clean price. Sir dirty price और क्लीन प्राइस क्या होता है, प्लीज समझाइए। बेटे एक सिंपल सी बात, समझाना क्या ये आपको पता है। हमें जो इंटरेस्ट मिलता है, मान लो कब मिलता है, एक अप्रैल दो हज़ार दस, खत्म कब हो रहा है, ईयर थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार और थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बारह।
और एक साल ले लो तो थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार, चलो कोई फर्क नहीं पड़ता। इंटरेस्ट मान लो बीच में मिलता है, एक तीस नौ को मिलता है और एक थर्टी फर्स्ट मार्च को, फिर तीस सितंबर को और फिर थर्टी फर्स्ट मार्च को। डिबेंचर पड़ा हुआ है, यस। अब मैंने कहा कि मुझे बॉन्ड की वैल्यू निकालना और बॉन्ड की वैल्यू यहाँ कहीं बीच की निकालना है, कब की निकालना, इकतीस दिसंबर 2010 की। और मैंने कहा यार बॉन्ड कहाँ तक चलेगा, बोले 2013 तक चलेगा। तो मैं डिस्काउंटिंग करने का, पर डिस्काउंटिंग ये करना पड़ेगा, तो सर ये डिस्काउंटिंग हो गया तीन महीने का, फिर ये हो गया नौ महीने का, तो ये दिक्कत होगी ना यार। यस, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कहते हैं भाई अभी रुक जाओ, एक काम करो, सबसे पहले यहाँ तक की वैल्यू निकाल लेते हैं। इसको डिस्काउंटिंग करोगे, इसको डिस्काउंटिंग करोगे, इसको डिस्काउंटिंग करोगे, इसको डिस्काउंटिंग करोगे, इस, यहाँ की वैल्यू और यहाँ का भी इंटरेस्ट ऐड कर देते हैं। तो ये बॉन्ड की वैल्यू कहाँ तक निकल गई, यहाँ तक निकल गई। ठीक है, प्यार से समझा रहा हूँ, वैसे तो मुझे समझाना नहीं चाहिए, ये तो हमारा ऑलरेडी किया हुआ है। और फिर बॉन्ड की जो भी वैल्यू आएगी फिर उसको हम तीन महीने पीछे खींचेंगे और यहाँ की वैल्यू निकल जाएगी। यस, अब यार इसमें ये है, ये जो प्राइस कहलाता ना, इस प्राइस को बोला जाता है डर्टी प्राइस। क्यों? क्योंकि इसमें इस पीरियड का इंटरेस्ट भी तो इंक्लूड होगा। यस, और अगर इस पीरियड का इंटरेस्ट मैं यहाँ से माइनस कर दूँ तो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा, क्लीन प्राइस। हमें ये बताना होता है कि बॉन्ड का जो टोटल प्राइस हम दे रहे हैं, यहाँ का प्राइस जो भी दे रहा है, उसमें एक्रूड इंटरेस्ट कितना है और बॉन्ड का बेसिक वैल्यू क्या है, बस वो चीज। तो इसमें तीन महीने का इंटरेस्ट भी तो जुड़ा हुआ है जिसको आप एक्रूड इंटरेस्ट बोलते हैं। हाँ सर याद आया थोड़ा बहुत, बस मैं आपको याद ही दिला रहा हूँ, मैं आपको कॉन्सेप्ट नहीं समझा रहा हूँ, कॉन्सेप्ट समझाने में एक घंटा निकल जाएगा। तो फाइनली काम करें। तो ये है कि डर्टी प्राइस और क्लीन प्राइस क्या है। तो फुल प्राइस या डर्टी प्राइस बोलते हैं। Value of bond on valuation date, valuation date की बात मतलब यहाँ की बात कर रहा हूँ मैं, इकतीस बारह। और क्लीन प्राइस या बॉन्ड बेसिक वैल्यू क्या कहलाता है, बोले डर्टी प्राइस में से तीन महीने का एक्रूड इंटरेस्ट माइनस कर देना, तीन महीने का इस एग्जाम्पल में, बाकी जो भी होगा तीन महीने का इंटरेस्ट माइनस करोगे तो वो जो आएगा उसका नाम रहेगा क्लीन प्राइस। ठीक है सर, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश किया था, एग्जाम्पल नंबर टेन। ठीक है सर, डेट ऑफ परचेस है इकतीस दिसंबर, इकतीस अक्टूबर 2020।
फेस वैल्यू है वन थाउजेंड, कूपन है twelve percent per annum half yearly, कौन कौन सी डेट में, तीस छः और इकतीस बारह, और मैच्योरिटी डेट है इकतीस बारह दो हज़ार तेईस, देख लेंगे। रिडीमेबल एट पार शब्द लिखा है, यील्ड ऑफ सिमिलर बॉन्ड है फिफ्टीन परसेंट पर एनम, मतलब डिस्काउंटिंग करना, आपको निकालना crease, clean price, dirty price और एक्रूड इंटरेस्ट। अब समझते हैं आज की डेट कौन सी है जब आप बॉन्ड्स खरीदने जा रहे हैं। सर इकतीस दस दो हज़ार बीस। अब सुनो बेटे, ये डेट है इकतीस दस दो हज़ार और मैच्योरिटी डेट है ये वाली, सर कौन सी, इकतीस बारह दो हज़ार तेईस। अब क्योंकि इस दिन इंटरेस्ट तो मिलता नहीं है, इंटरेस्ट कौन कौन से दिन मिल रहा है सर? इंटरेस्ट मिल रहा है यहाँ, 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 मतलब कितने बार, यहाँ से स्टार्ट करते हैं सर, तो अब यहाँ से काउंट कर लेना कितने बार हो रहा है, हमें कहाँ तक छः छः महीने में जाएगा, हमें यहाँ तक पहुँचना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से, सबसे पहले यहाँ से यहाँ पहुँचूँगा, साठ रुपये को डिस्काउंटिंग का और वन जीरो सिक्स, मतलब सर कितने बार, एक दो तीन चार पाँच छः, तो मैंने छः बार डिस्काउंटिंग किया, रेट है फिफ्टीन परसेंट तो साढ़े सात परसेंट के हिसाब से, तो वैल्यू क्या आया, वैल्यू आया nine twenty nine point six three. यहाँ का वैल्यू आ गया sir nine twenty nine point six three. यहाँ का वैल्यू इसमें साठ जुड़ा नहीं है, सिक्सटी और ऐड करना पड़ेगा, तो सिक्सटी और ऐड कर दिया तो ये आ गया टोटल, यहाँ का वैल्यू आ गया, ये सब मिलाकर कितना आ गया nine eighty nine point six three. ठीक है सर, बात समझ में आती है। अब इसको फिर पुल करेंगे और इसको यहाँ तक लेकर आएँगे, मतलब फिर डिस्काउंटिंग करेंगे, यस फिर डिस्काउंटिंग करेंगे, और डिस्काउंटिंग करने से कितना आएगा। अब हम निकालने जा रहे हैं डर्टी प्राइस या बॉन्ड का फुल प्राइस, और वो कैसे निकलेगा, वो सिंपल है, वो दिख रहा है आपको कैसे, क्योंकि पंद्रह परसेंट है तो तीन महीने का रेट देख लो, fifteen into three by twelve divided by hundred, तीन महीने का कि चार महीने का सर। इकतीस दिसंबर तक आपने प्राइस निकाला था कितना, नाइन एटी नाइन, आपको पीछे खींचना है, मतलब सर नवंबर दो महीने, दो महीने तो पंद्रह into two by twelve divided by hundred plus one, तो one point zero two five से डिस्काउंटिंग करोगे। बहुत ज़्यादा कंपाउंडिंग के चक्कर में मत पड़ना, आईसीआई वैसे भी करता है पर नहीं पड़ना हमको कंपाउंडिंग। तो ये आ गया nine sixty five point four nine. ये कौन सा प्राइस आया सर? ये आ गया बॉन्ड का फुल प्राइस, यस, पर इसमें इंटरेस्ट भी तो जुड़ा होगा। कौन सा वाला इंटरेस्ट? ये वाला इंटरेस्ट जुड़ा होगा। सर ये कितने महीने का? फोर मंथ का। तो वो जो फोर मंथ का है वो इसमें जुड़ा हुआ है, it means मुझे जो है वो फोर मंथ का इंटरेस्ट भी तो मिलेगा। यस, वो इसी में जुड़ा हुआ है, उसको बोलते हैं एक्रूड इंटरेस्ट। तो निकाल लेते फोर मंथ का इंटरेस्ट, वन थाउजेंड का ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट क्या है? कूपन, फोर्टी रुपीज। तो बताइए क्लीन प्राइस क्या है? तो nine sixty five point four nine में से फोर्टी माइनस किया तो क्लीन प्राइस आ गया nine twenty five point four nine. Question अच्छा है और आपको करके जाना चाहिए, ठीक है सर। देखिए आगे, ये क्वेश्चन फेमस है एमपी लिमिटेड वाला। लिखा MP limited, uh, issue a new series of bond, ठीक है, कब इश्यू किया था? एक जनवरी दो हज़ार दस। The bonds were sold at par rupees thousand और कूपन कितना है? टेन परसेंट। तो सर वन थाउजेंड का टेन परसेंट कितना हो गया? रुपीज हंड्रेड। कब इश्यू किया था सर? एक जनवरी दो हज़ार दस। एंड मैच्योर ऑन इकतीस दिसंबर दो हज़ार पच्चीस। ओहो, मैच्योरिटी है इकतीस दिसंबर दो हज़ार पच्चीस, लंबा पीरियड है, लंबा। Coupon payment are made semi annually on तीस जून और इकतीस दिसंबर each year. Assume that you purchase an outstanding, मतलब पहले से इश्यू है, हाँ, कब खरीद रहे हो? आप खरीद रहे हो एक मार्च दो हज़ार अठारह को, याद रखना एक मार्च दो हज़ार अठारह को, और इंटरेस्ट हमको कब तक मिलेगा? हमें दो हज़ार पच्चीस तक मिलेगा, कैलकुलेशन कर लेंगे। When the going interest rate was twelve percent, तो वो कहना चाहता बारह परसेंट से डिस्काउंटिंग करोगे। <clears throat> What was the YTM of MP Limited bonds as on एक जनवरी दो हज़ार दस? यहाँ का वाईटीएम निकालिए। तो वाईटीएम का फॉर्मूला हमको पता है। अब बॉन्ड्स इश्यू भी एट पार है और रिडीम्ड भी एट पार है, तो सच्चाई ये है, और ये किसी काम का नहीं है।
हाँ सर, ये किसी काम का नहीं। और सर ये भी किसी काम का नहीं है, सीधा हजार ही लिख सकते थे। हाँ, अब यार यहाँ एक दिक्कत है बच्चों का कि सर हाफ ईयरली लिखा है तो यहाँ हंड्रेड ना लिखकर यहाँ फिफ्टी लिखते हैं। हाफ ईयरली लिखा है ना यार, तो सर फिफ्टी लिखते हैं, चल जाएगा। फिफ्टी बाय थाउजेंड करोगे फिर जो भी आएगा, क्योंकि हमें एनुअल दिखाना पड़ेगा तो फिर ट्वेल्व बाय सिक्स करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ आईसीएआई ने, इंस्टीट्यूट ने इसका सॉल्व सॉल्यूशन कैसे कर रखा है, सॉल्यूशन सिंपल है, hundred divided by thousand into hundred, answer आ गया टेन परसेंट। अब बच्चे बोलते हैं सर उसने तो वाई टी एम मांगा था, करंट यील्ड क्यों निकाला? तो बेटे एक बात समझ लो, जब भी रिडीम्ड हो रहा है फेस वैल्यू पर और इश्यू भी हो रहा है फेस वैल्यू पर, तो करंट यील्ड ही वाई टी एम हो जाता है। अब सब मुद्दे की बात क्या है, ये वाला है पॉइंट नंबर टू मुश्किल है, यही समझना है हमको। पॉइंट नंबर टू लिखा, what amount you should pay to complete the transaction. मतलब भाई आप एक मार्च दो हज़ार अठारह को बॉन्ड्स खरीद रहे हो तो बताइए आप इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए कितना पैसा दोगे, मतलब बॉन्ड का आपसे क्या मांग रहा है, फुल प्राइस या क्या मांग रहा है, डर्टी प्राइस, निकाल लेंगे। और बताइए ये जो फुल प्राइस है इसमें कितना एक्रूड इंटरेस्ट है और कितना बॉन्ड का बेसिक वैल्यू है। बेसिक वैल्यू को क्या बोल रहा हूं मैं, क्लीन प्राइस कितना है ये बताइए। दिखा हिम्मत, कहां से स्टार्ट करना, एक मार्च 2018। काउंट आपको करना पड़ेगा। स्टार्ट कहां से होगा, स्टार्ट होगा सर एक मार्च 2018। एक मार्च 2018 मतलब सर अगला बार कूपन कब आएगा, अगले बार कूपन आएगा कब, कब कूपन है जरा देखो, कूपन कूपन दिसंबर और जून को, मतलब सर यहाँ कूपन आएगा एक तो तीस जून को और इकतीस दिसंबर को, इकतीस दिसंबर 2018। ऐसा कहाँ तक जाना है, इकतीस दिसंबर 2023। तो अब आपको काउंट करना पड़ेगा कि कूपन कहाँ तक, पहले यहाँ तक लेकर आएंगे हम लोग, तो अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस।
है ना यार, तो कितना हो गया, छः, छः इंटू बारह, तेईस तक जाएगा क्या, पच्चीस तक जाएगा सर, पच्चीस तक जाएगा। तो यहाँ से गिन लेते एटीन से, ठीक है सर, अठारह, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, ठीक है सर। यहाँ एक आएगा, एक तो यहाँ आएगा कूपन, फिर उन्नीस में दो आएगी, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, तो सर तीन तीन छः और एक सात, मतलब यहाँ तो फोर्टीन आएगा, इसके बाद से फोर्टीन टाइम्स आएगा और एक यहाँ फिफ्टीन टाइम्स से आ जाएगा। हाँ सर फिफ्टीन टाइम्स। और डिस्काउंटिंग कितना करेंगे, बारह परसेंट है ऑनगोइंग इंटरेस्ट, तो छः परसेंट से डिस्काउंटिंग करोगे तो यहाँ तक का प्राइस आ जाएगा, यहाँ तक, ठीक। और वो आ गया होगा, कितना आया, nine zero two point nine, यहाँ का प्राइस आ गया nine zero two point nine. और यहाँ का भी इंटरेस्ट हमको क्या करना पड़ेगा, ऐड कितना रुपए, फिफ्टी रुपीज। तो फिर दोनों मिलाकर यहीं का प्राइस आएगा और यहाँ का प्राइस आ गया nine fifty two, nine fifty two point कुछ, जो भी आप समझ लेना। और इसको डिस्काउंटिंग करोगे यहाँ तक, मतलब सर तीन महीने पीछे क्या मतलब हो गया, मार्च अप्रैल मई जून, दो मार्च अप्रैल मई जून, चार महीने पीछे, ठीक है, चार महीने से डिस्काउंटिंग करोगे तो ये आ गया बॉन्ड का डर्टी प्राइस, ये बॉन्ड का फुल प्राइस आ गया यहाँ तक का। अब सर इसमें इंटरेस्ट भी तो जुड़ा हुआ है, यस, कितने मंथ का इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, दो महीने का, तो दो महीने का इंटरेस्ट है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन, तो बॉन्ड का क्लीन प्राइस आ गया eight ninety nine point five nine, ठीक। ठीक है सर, प्लीज प्लीज इस क्वेश्चन को देख लें। क्वेश्चन नंबर एट में कुछ खास बात नहीं थी, क्वेश्चन नंबर एट आप खुद देख लेना, कुछ नहीं, कुछ नहीं, क्वेश्चन नंबर एट सिंपल है, आराम से हो जाएगा question number. Sir question number ten, question number ten भी टैक्स वाला क्वेश्चन है, ये वाला टैक्स और कैपिटल गेन टैक्स है, तो मैंने एग्जांपल करवा रखा हूँ, ये भी आपसे आसानी से बन जाए। अब बात करते हैं रियलाइज्ड वाईटीएम और खत्म हो जाएगा, फिर हम बॉन्ड रिस्क पे पहुंचेंगे। सर रियलाइज्ड वाईटीएम है क्या चक्कर? सीए इंटर में मॉडिफाइड आईआरआर पढ़ा था या इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में मॉडिफाइड आईआरआर पढ़ा था, this is realised YTM. Actually क्या वाईटीएम में एक एजम्पशन है कि जो बीच में पैसा मिलता है, इसको मैं समझा तो नहीं पाऊंगा अभी, पर वाईटीएम में कि यार बीच में जो कूपन मिलता है उसको हम री इन्वेस्टमेंट करते हैं, और री इन्वेस्टमेंट किस पे करते हैं, खुद वाईटीएम वाले रेट पे।
पर ये गलत है कि हर साल जो कूपन मिलेगा उसको जो री इन्वेस्टमेंट है वो तो अलग रेट पे होगा ना भाई। मॉडिफाइड आईआरआर किया हुआ तो दिक्कत नहीं होगी। हाँ सर, बीच में जो इंटरमीडिएट कैश फ्लो मिलेगा उसका री इन्वेस्टमेंट उस समय जो भी रेट होगा उस पर री इन्वेस्टमेंट होगा। यस, तो वाईटीएम की समस्या को दूर करने के लिए आ गया रियलाइज्ड वाईटीएम। वो बोलता सुनो यार, बीच में आप वाईटीएम ऐसे नहीं निकालोगे, रियलाइज्ड वाईटीएम कैसे निकालोगे? बोले कितना पैसा लगा रहे हो आज और कितना पैसा मिलेगा लास्ट में, इन सबको री इन्वेस्टमेंट करने के बाद। और फिर जैसे जेडसीबी का वाईटीएम निकालते ना वैसे निकाल, बिल्कुल सिंपल। देखिए क्या एग्जाम्पल के थ्रू बात करते। एग्जाम्पल नंबर टेन में फेस वैल्यू दिया, करंट मार्केट दिया, लाइफ दिया, कूपन दिया, रिडीमेबल वैल्यू, ये सब समझाने के लिए मैंने इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला और वाईटीएम निकाला, ये सब समझाने के लिए था। काम की बात सर, काम की बात पे पहुँचे। यस, काम की बात ये है, काम की बात यह है कि ऊपर वाले एग्जाम्पल में अगर री इन्वेस्टमेंट रेट होता आठ परसेंट तो बताइए रियलाइज्ड वाईटीएम क्या? It means आज कितना पैसा लगाना है मुझे, नाइन एट जीरो, हर साल कितना मिलेगा हंड्रेड, हंड्रेड, वन जीरो सेवन। इसको जो है इन्वेस्टमेंट कितने पे करेंगे, आठ परसेंट पे, और इसको इन्वेस्टमेंट कितने पे करेंगे, आठ परसेंट पे। तो फाइनली लास्ट में आ जाएगा हमारे पास वन टू नाइन फोर, और आज पैसे लगा रहे हैं और लास्ट में आ रहा वन टू नाइन फोर, तो बताइए कितना आएगा रियलाइज्ड वाईटीएम। निकाल लोगे डर्टी पावर वाले फॉर्मूले से और आंसर आ गया nine point seven three six percent. Simple है। ऐसी एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी, इसमें भी सेम है, री इन्वेस्टमेंट रेट दिया है, बस उसी को आपको री इन्वेस्टमेंट करना है और वाईटीएम निकालना। सर ये हो जाएगा कि मेरे ख्याल से ये भी कर लोगे आप, ठीक है सर। अब आ गया मेन टॉपिक बॉन्ड रिस्क। अब देखा जाए तो चार मेन टॉपिक करने हैं जितना भी हमारे पास। बॉन्ड रिस्क टाइम लगेगा, कॉन्सेप्ट है, <clears throat> इसी में बॉन्ड ड्यूरेशन आएगा, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन आएगा, सब कुछ आएगा। दूसरा आएगा कन्वर्टिबल बॉन्ड्स, तीसरा आएगा ऑप्शन बॉन्ड रिफंडिंग, और चौथा बचा हमारा यील्ड कर्व। ये चार टॉपिक अभी भी बचे हुए। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं बॉन्ड रिस्क से। चलो जी। <clears throat> अब जो बात करना वो बात किस पे करना, बॉन्ड रिस्क। यही है जो थोड़ा सा टॉपिक जिसको थोड़े से अच्छे से डिस्कशन करना है, क्योंकि इसमें लगता है थोड़ा सा टाइम। ठीक है सर, बॉन्ड में रिस्क होता है मतलब सर, मतलब भाई ऐसा है सर, बॉन्ड में तो हमको इंटरेस्ट मिलेगा मिलेगा और लास्ट में पैसे मिलेंगे मिलेंगे, मतलब कंपनी डिफॉल्ट करेगी ये वाला रिस्क हो सकता है। मैं कह रहा हूँ कोई डिफॉल्ट रिस्क नहीं है, तो फिर बॉन्ड में क्या रिस्क? बॉन्ड में बस एक ही रिस्क है कि जब मैंने बॉन्ड इशू, मैं हूँ कंपनी, जब मैंने बॉन्ड इश्यू किया, जब हमने बॉन्ड्स इश्यू किया तो उस समय मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट 10% चल रहा था, तो हमने कहा चलो भाई हमसे भी कूपन के रूप में आप 10% ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आप भी खुश हो। और आप क्यों खुश हो? क्योंकि आपको 10% मिल रहा है, जितना मार्केट में वो रेट मिल रहा है, और एग्रीमेंट भी हो गया। और आपने कितने साल के लिए बॉन्ड्स खरीद लिया? आपने मान लो 10 साल के लिए बॉन्ड्स खरीद लिया, ठीक है, और आपको कितना कूपन मिलेगा? 10% मिलेगा, मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। समस्या है कि 2 साल जैसे तैसे आपने निकाला और ये रेट जो मार्केट में 10% था वो हो गया 15%, वो हो गया 15। ठीक है सर, अब दिक्कत क्या आ गई? दिक्कत ये आ गई कि यार अब लोगों को इन्वेस्टमेंट करने पे 15% ब्याज मिल रहा है, और चूँकि कंपनी के आपने बॉन्ड्स खरीदा तो कंपनी आपको 10% ही दे रहा है। करे तो क्या करें सर? बॉन्ड्स बेच दीजिए। बॉन्ड्स किसको बेचोगे? बॉन्ड्स आप जिसको भी बेचोगे वो कहेगा पागल है, मैं क्यों खरीदूं भाई? अगर मैं खरीदूँगा तो वो पैसे मैं आपके बॉन्ड्स क्यों खरीदूं, मैं बाहर के बॉन्ड्स खरीदूँगा तो मुझे तो 15% मिलेगा मिलेगा। आपके बॉन्ड्स एक ही कंडीशन में खरीद सकता हूँ, जब बॉन्ड का प्राइस कम हो जाए। अगर आप मुझे कम दाम पर देते हो तो मैं खरीदूँगा, क्योंकि आपके बॉन्ड्स पे उतना फायदा है नहीं। तो सीधा सा कॉन्सेप्ट ये है कि नो डाउट कंपनी हमें जितना कूपन बोला है उतना देगी, कोई शक की बात नहीं है, तो भी हमें रिस्क है। रिस्क इस बात का है, अगर मार्केट में यील्ड ज़्यादा बढ़ गया, मार्केट में रेट बढ़ गया, तो आपका बॉन्ड्स का प्राइस गिर जाएगा। This is most important, और यही मुझे समझाना है। ठीक है सर, तो मैं बात डिफॉल्ट रिस्क की करूँगा ही नहीं, इस मैटर पे मुझे बात ही नहीं करना, इस मैटर ये हमारे सिलेबस में भी नहीं है। मुझे दो मैटर पे बात करना है, प्राइस रिस्क और है री इन्वेस्टमेंट।
ठीक है सर, पहले जो बात करेंगे वो करेंगे प्राइस रिस्क। प्राइस रिस्क बात समझ में आ गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस, इस इनवर्स रिलेशनशिप होता है। और प्राइस रिस्क को कैलकुलेट करने के लिए मुझे बॉन्ड ड्यूरेशन समझना पड़ेगा। सर बॉन्ड ड्यूरेशन क्या है? हाँ, ये समझाना है कि बॉन्ड ड्यूरेशन है क्या। वही है, बॉन्ड ड्यूरेशन क्या है, प्राइस रिस्क को कैलकुलेट करने के काम आता है। और बॉन्ड ड्यूरेशन में मुझे दो ड्यूरेशन समझाना है, एक है इफेक्टिव ड्यूरेशन और एक है मकुले ड्यूरेशन या मॉडिफाइड ड्यूरेशन। इफेक्टिव ड्यूरेशन का आज तक कोई क्वेश्चन नहीं आया है, पर यहाँ हम करेंगे। और एक है मकुले ड्यूरेशन का ही क्वेश्चन आता है, मकुले ड्यूरेशन या मैं मॉडिफाइड ड्यूरेशन बोलूं तो बात समझ में। तो सर ये फॉर्मूला क्या बोलता है, ये फॉर्मूला क्या बोलता है ये बाद में समझ लेंगे, मैं फॉर्मूले पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ। सबसे पहले इफेक्टिव ड्यूरेशन का मतलब समझते हैं है क्या। सपोज इफेक्टिव ड्यूरेशन आया टू, इफेक्टिव ड्यूरेशन आया टू, इफेक्टिव ड्यूरेशन मतलब सेंसिटिविटी। सर इसका मतलब है कि अगर, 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 अगर मार्केट यील्ड एक परसेंट से डाउन होगा या मार्केट यील्ड एक परसेंट से बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, और कितने परसेंट से गिरेगा, टू परसेंट से गिरेगा। That's it. यही चीज मुझे समझाना है आपको, ठीक ठीक है सर। इफेक्टिव ड्यूरेशन एग्जाम में आता है क्या नहीं आता? तो सर इसको रिवीजन क्यों कर रहे हैं, जरूरी आ गया तो ठीक है सर। कितना टाइम लगेगा, फटाफट से काम कर लेते हैं। Example number eleven, face value of bond है वन थाउजेंड, कूपन है टेन परसेंट, यील्ड दिया है नाइन परसेंट। मैं बस मैं ये कह रहा हूँ कि रिवीजन का मतलब मैं बिल्कुल रिवीजन, अ, सेलेक्टेड क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ, मैं आपको कंप्लीट रिवीजन दे रहा हूँ, कंप्लीट, कोई क्वेश्चन छूटे ही ना। ठीक है सर। कूपन है ten percent, yield of bond है नाइन परसेंट और लाइफ है पाँच साल। क्या बॉन्ड का वैल्यू निकाला जा सकता है? Yes, calculate the price of bond. Sir तो आसान काम हो गया, सौ रुपये डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करेंगे, नाइन परसेंट से, और लास्ट में वन थाउजेंड मिलेगा नाइन परसेंट से, तो बॉन्ड का प्राइस आ गया वन जीरो थ्री नाइन। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर यील्ड, अभी डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करते रहे हो, नाइन परसेंट, अगर ये दो परसेंट का चेंज हो जाता, दो परसेंट बढ़ जाता है या दो परसेंट कम हो जाता है, तो क्या बॉन्ड के प्राइस में चेंज आएगा? हाँ सर।
अगर यील्ड बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, उसके दो वजह लॉजिक मैं आपको दिया। और अगर मैथ्स पे जाओ तो जैसे जैसे डिस्काउंटिंग रेट बढ़ेगा बॉन्ड का प्राइस गिरेगा। यस, तो पहले चलो निकाल कर देखते हैं न्यू प्राइस, और न्यू प्राइस मैंने और आंसर कितना आ गया 963.09। मतलब सर अगर ये 2% से यील्ड बढ़ा तो बॉन्ड का प्राइस भी गिर गया, कितने परसेंटेज से वो हम निकाल। और सर बॉन्ड का प्राइस 7% यील्ड हो जाता, मतलब यार यील्ड गिर जाता तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, और वो बढ़ के आ गया है 1123.0। अब यार करना क्या है, मैं ये कर रहा हूँ कि यार बॉन्ड के प्राइस में बिल्कुल यार देखो ये काम आने वाला है मॉडिफाइड ड्यूरेशन में, कॉन्सेप्ट के साथ कर रहा हूँ क्योंकि ये टॉपिक है, थोड़ा धीरे ही चलूँ तो ज़्यादा अच्छा। सर इसका मतलब ये है कि बॉन्ड का प्राइस जैसे ही हमने बढ़ाया, सॉरी यील्ड जैसे ही हमने बढ़ाया तो बॉन्ड का प्राइस डाउन हुआ, कितना हो गया सर 963 हो गया। तो यार बॉन्ड का प्राइस तो डाउन हो गया, कितने परसेंटेज से डाउन हो गया सर सेवन पॉइंट थ्री पर, थ्री वन परसेंट से डाउन हो गया, डाउन। और जैसे यील्ड बढ़ाया तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ गया, और कितने परसेंट से बढ़ा 8.08%। तो सर ये तो अजीब सी बात है कि यील्ड के बढ़ाने से बॉन्ड का प्राइस, यील्ड के कम होने से बॉन्ड का प्राइस बढ़ता है, और यील्ड के बढ़ाने से बॉन्ड का प्राइस गिरता, लेकिन दोनों का रेशो दिख रहा है। हालाँकि दोनों में दो-दो परसेंट का चेंज हो रहा है, पर रेशो सेम नहीं है, रेशो अलग-अलग है। पर हमने कहा यार अलग-अलग बोलने में तकलीफ है, तो हमने इसका एवरेज कर लिया और आंसर आ गया 7.70%। सर इसका मतलब बोला, इसका मतलब कॉन्सेप्चुअल समझना, इसका मतलब मैं जो बोलने जा रहा हूँ 7.70 का मतलब गलत बोल रहा हूँ, पर गलत सुनना पड़ेगा। सर क्या बोल रहे हो? इसका मतलब है कि सर जैसे ही हम बॉन्ड का यील्ड बढ़ाते हैं 2% से, तो बॉन्ड का प्राइस गिरता है 7.07% से। गलत है सर, 7.31% से। हाँ, लेकिन हमको ये बोलना पड़ेगा, इसी को मैं इफेक्टिव ड्यूरेशन बोलूँगा। बॉन्ड क्या बोला, यील्ड बढ़ा तो बॉन्ड का प्राइस गिरा, कितने से, 7.70%। तो लीनियर ले रहे हो। हाँ, और दूसरी बात सर, यील्ड गिरा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ा, कितने से, 7 पॉइंट, सर ये भी गलत है, एक्चुअल में तो बढ़ा 8.08 से। हाँ, एक्चुअल कुछ और होता है, लेकिन आपको एवरेज लेना पड़ेगा, मजबूरी है आपकी। तो अगर देखोगे तो मैंने ये जो निकाला 7.70 डिवाइडेड बाय 2, तो मैंने इन्हें निकाला 1% के पीछे, और इसी का नाम होता है इफेक्टिव ड्यूरेशन। कि 1% के पीछे क्या इफेक्टिव ड्यूरेशन आ गया 3.85, ये ड्यूरेशन बोल दो 3.85 का मतलब सर बॉन्ड अगर 1% का चेंज होगा, बॉन्ड यील्ड, यील्ड में अगर 1% का चेंज होगा तो बॉन्ड के प्राइस में 3.85% का चेंज होगा अपोजिट डायरेक्शन में। ठीक है सर, ठीक है। अब इसको हम शॉर्टकट से कैसे कर सकते हैं? शॉर्टकट से मैंने इस फॉर्मूले का डेरिवेशन आपको समझा चुका हूं, तो मैं अब यहाँ नहीं जा रहा हूँ। ये 3.85 निकालने का तरीका सर, एक तो P2 लिख दीजिए सर, P2 का मतलब कौन सा वाला प्राइस, ये वाला 1123, और एक P1 लिख दीजिए मतलब 963। ठीक है सर, 1123 963, और ये आ गया P0 current market price, 2 average किया और 2% आंसर आ गया 3 पॉइंट। ये समझा चुका हूं मैं आपको कि कैसे आया डेरिवेशन। ठीक है, दिस इज इफेक्टिव ड्यूरेशन। और इफेक्टिव ड्यूरेशन का फॉर्मूला देखो ध्यान से, मैंने लिखवाया हूँ। इफेक्टिव ड्यूरेशन P2 मतलब बड़ा वाला प्राइस, P1 मतलब कम वाला प्राइस, जो कम हुआ। P0 मतलब आज का प्राइस, 2 क्यों किया एवरेज के लिए, और नीचे तो चेंज इन यील्ड लिखना पड़ेगा आपको। ये क्यों लिखा, ये सब आप डेरिवेशन कर लेना, मैंने डेरिवेशन करवा चुका हूं आपको। चेंज इन यील्ड ये देखो, ये तो किया है मैंने। ठीक है, मुद्दे की बात पे आते हैं ना सर। मुद्दे की बात है कि इफेक्टिव ड्यूरेशन क्या कहता है। इफेक्टिव ड्यूरेशन हमारे समझ में, अब ध्यान से देखो बेटे, इससे शायद कुछ समझने को मिल जाएगा, इससे समझने को। मैं आपसे क्या कह रहा हूं, मैं आपसे ये कह रहा हूं सर, मतलब आप क्या कहना चाहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूं कि भाई यहां देखो, यहां प्राइस कितना दिखाई, 1119। ओके सर, ये हमारा P0 हो गया, और यहाँ प्राइस कितना दिखाई दे रहा है, यहाँ सर, यहाँ प्राइस दिख रहा है हमारा कितना, ये वाला जो भी निकाला इफेक्टिव ड्यूरेशन, लेकिन एक्चुअल में प्राइस ऐसा हो रहा है, ये किसकी वजह से, दिस इज कन्वेक्सिटी। अच्छा सर, ये मैं आपको समझाऊंगा कन्वेक्सिटी कि यार जो मॉडिफाइड, सॉरी, जो मॉडिफाइड ड्यूरेशन है, मॉडिफाइड, उसके हिसाब से कुछ और होता है। मतलब ये जो प्राइस आया ये लीनियर आ रहा है, लीनियर, लेकिन एक्चुअल में लीनियर नहीं होता, एक्चुअल में कन्वेक्स होता है। ये मैं डिस्कस करने वाला हूं, और कहां करने वाला हूं, जब हम करेंगे मॉडिफाइड ड्यूरेशन उसमें मैं समझाऊंगा कन्वेक्सिटी।
बस यहाँ से हमको ये समझ में आया कि सर ड्यूरेशन के हिसाब से कुछ और होता है, ड्यूरेशन के हिसाब से 7.70 है, लेकिन एक्चुअल प्राइस कितना है, अ, 1123 हुआ था, एक्चुअल में 8.08 और 7.31 का चेंज हुआ। डिटेल में डिस्कशन करने वाला हूँ, आप चिंता मत करो सर ये समझ में नहीं आया, मैं समझा भी नहीं रहा हूँ। डिटेल में डिस्कशन करूंगा कहाँ, जब मैं बात करूंगा मॉडिफाइड ड्यूरेशन का, क्योंकि इफेक्टिव ड्यूरेशन वैसे भी काम का नहीं है, बस एक नॉलेज के हिसाब से पढ़ा दिया। तो सर अब डिस्कस करें क्या? यस, अब हम क्या डिस्कशन कर रहे हैं, मॉडिफाइड ड्यूरेशन। सर ये मॉडिफाइड ड्यूरेशन या मकुले ड्यूरेशन, ये है क्या मकुले ड्यूरेशन? हाँ, मैं फॉर्मूले पे बिल्कुल नहीं जाना चाहता, मैं सीधे काम की बात करूं। यस, मैंने लिखा with the help of table, with the help of formula और बहुत कुछ फॉर्मूला वॉर्मूला, ये काम का बात नहीं, हम सीधी सीधी टू the point बात करें। सब कुछ समझा चुका हूं, बस एक एग्जाम्पल के थ्रू बात करने की कोशिश करूंगा कि मैं क्या समझा। ठीक है, चलो फेस वैल्यू ऑफ बॉन्ड, फिर से वही वाला क्वेश्चन। सर कौन सा वाला क्वेश्चन है? यही वाला तो एग्जाम्पल है जो मैंने करवाया था। देखो यही वाला एग्जाम्पल, सेम एग्जाम्पल मैंने किससे करवाया था अभी, इफेक्टिव ड्यूरेशन कितना आया था मेरा 3.85। अब इसी को मैं किससे करवा रहा हूँ, इसी को करवा रहा हूँ मॉडिफाइड ड्यूरेशन से। क्या आंसर सेम आएगा? आंसर सेम आएगा। सर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला है तो कौ-, कौन सा वाला ड्यूरेशन निकालेंगे, मॉडिफाइड ड्यूरेशन से काम करेंगे या फिर इफेक्टिव? आपको मॉडिफाइड से ही काम करना है। सर इसमें क्या होता है मैं समझा रहा हूँ। मैंने फेस वैल्यू लिखा 1000, ठीक है, कूपन लिखा, लाइफ लिखा और वाईटीएम लिखा 9। सबसे पहले बॉन्ड प्राइस निकालना है, फिर बॉन्ड ड्यूरेशन निकालना है, फिर मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकालना है, और फिर तो पहले बॉन्ड प्राइस याद रखना कि इसको हमको टेबल में ही करना है। तो मैंने क्या किया, मैंने 1000, 1000, 100, 100, 100 और लास्ट में 1100। टोटल कितना पीरियड है, 5 इयर्स, ठीक है। और उसको 9% के प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो प्रेजेंट वैल्यू आ गया 10, ये आ गया मेरा बॉन्ड प्राइस। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? सर यहाँ तक कोई दिक्कत। अब मैं काम क्या कर रहा हूँ, वेटेड एवरेज ईयर ले रहा हूँ। सर क्यों ले रहे हो वेटेड एवरेज? मैं समझा चुका हूँ। मैं अभी डेरिवेशन पर नहीं जा रहा हूँ, पूरी तरह से कॉन्सेप्ट पे नहीं जा रहा हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने वेट लिया इसका, इन सब का वेट लिया, मतलब 91.5 डिवाइडेड बाय 1038, 84.5 डिवाइडेड बाय 103, और इनको वेटेड एवरेज वेट से मल्टीप्लाई कर दिया। तो सर ये वेटेड एवरेज ईयर आ गया, यस वेटेड एवरेज ईयर्स। 2 को सेकंड वाले वेट से मल्टीप्लाई किया, ऐसे मैंने मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखा और ये आ गया 4.184।
सर आपने इसमें क्या समझाया था, याद करो जब मैंने समझाया था, जो बच्चे, अ, कॉपी में लिखा होगा, जिन बच्चों ने मुझसे क्लास ले रखा है उन्होंने लिखा होगा कि मैंने एवरेज लोन पीरियड, मैंने आपको ऐसे समझाया था कि यार कुछ लोन मैंने एक साल के लिए लिया, कुछ लोग लोन दो साल के लिए, कुछ लोन तीन साल के लिए। सर कितने का लोन, ये पाँच लाख का लोन लिया सिर्फ एक ही साल के लिए, और मैंने कहा दो लाख का लोन लिया कितने साल के लिए, दो साल के लिए। और सर तीन लाख रुपए का लोन लिया कितने साल के लिए, मैंने कहा ये तीन साल के लिए, और रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट। तो बताइए कि हम लोग, हम लोग, अ, इंटरेस्ट कैलकुलेट कर, ऐसा कुछ समझाया था, याद है? और फिर आपने ईयर को मल्टी, एक शॉर्टकट लगाया था, शॉर्टकट, और शॉर्टकट में क्या ले-, लगाया था, ईयर को वेट के साथ मल्टीप्लाई कर दिया था और एक ही बार में रेट ऑफ इंटरेस्ट बता दिया था। तो याद नहीं आ रहा, भूल जाओ, वैसे भी रिवीजन में हम समझने की कोशिश ज़्यादा नहीं करेंगे, बस रिवाइज कर। ड्यूरेशन निकालने का क्या फॉर्मूला है, फॉर्मूला नहीं टेबल ही बनाना, फॉर्मूला भी है पर टेबल ही बनाना है, कुछ नहीं करना है सर। ईयर को हमें मल्टीप्लाई करना है वेट से, तो ये आ जाएगा वेटेड एवरेज ई 4.184। ये क्या निकला, इसको बोलते हैं ड्यूरेशन। सर ये है ड्यूरेशन, हाँ इससे ही बोला जाता है मकुले ड्यूरेशन। तो सर आप तो बोल रहे थे ना कि 3.85 ही आंसर आएगा, आएगा, अभी मॉडिफाइड ड्यूरेशन नहीं निकला, इसको बोलते हैं ड्यूरेशन। सर ड्यूरेशन का एक्चुअल में मीनिंग क्या है, यस वो भी समझाऊँगा, पर वो अभी थोड़ा सा आगे चलो, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन करने वाले उसमें बात समझ में, अभी बस इतनी बात समझ लो, हमारा टारगेट है 3.85 निकाल, और 3.85 क्या है वो आपको पता है। अब वो 3.85 निकालने के लिए इस ड्यूरेशन को डिवाइड करना पड़ेगा वन प्लस वाई टी एम से। सर डिवाइड क्यों करेंगे ये समझा चुका हूं, तो फिर मैं इस पर नहीं आना चाहता। तो सर ये डिवाइड कहाँ गया भाई, ओहो दो बार हो गए। अच्छा एक तो ड्यूरेशन निकालने का ये एक मेथड है, ठीक है सर, मतलब सर वेट निकालेंगे और ईयर से मल्टीप्लाई करेंगे। दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड है कि एक काम करो ना सर, सबसे अच्छा तरीका, हम वेट निकाले ही ना, मतलब करे क्या, ऐसा कर लेते हैं, ये तो करना ही पड़ेगा, ये भी ये आंसर आ जाएगा सर। अब हम ईयर को इससे मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा, ईयर टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा, ईयर थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा। तो ये आ गया टोटल, और ये है बॉन्ड का प्राइस। अगर इसको इससे डिवाइड कर दिए तो ये आ जाएगा। It means ये भी एक तरीका था, ये ज़्यादा शॉर्टकट हो जाता, ठीक है।
ठीक है सर। सर और एक क्या तरीका है, यही 4.1869 निकालने का, और एक तरीका है फॉर्मूला, ड्यूरेशन निकालना है। तो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, हालाँकि इसका हमने कभी यूज ही नहीं किया। जब यूज ही नहीं किया तो रिवीजन में क्यों यूज करें, बाकी आप देख लेना। Yield ratio, current yield divided by Y T M, P V F one plus Y T M मतलब यील्ड फैक्टर, तो वन माइनस यील्ड रेशियो, और यहाँ क्या जाएगा एन, कभी यूज नहीं किया। सर ठीक है, ये सब तो समझ में आ गया ड्यूरेशन, पर हमारा टारगेट है सर कि 3.84 निकालना, यस, और मुझे जो निकालना पड़ेगा इसको हम बोलते हैं मॉडिफाइड ड्यूरेशन, या इसको बोला जाता है वॉलेटिलिटी ऑफ बॉन्ड, वॉलेटिलिटी। और इसको जो ड्यूरेशन निकालोगे चाहे किसी भी मेथड से निकालो, उसको डिवाइड करना वन प्लस वाई टी एम से, तो ये आएगा 3.85 और यही हमें चाहिए, 3.8485 चल जाए। इट मीन्स टारगेट क्या था सर, टारगेट था हमारा मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकालना या वॉलेटिलिटी निकालना, और उसको निकालने के दो तरीके, इफेक्टिव ड्यूरेशन काम नहीं आएगा, ड्यूरेशन काम आएगा। अगर ड्यूरेशन से ही निकालना है तो इस वाली टेबल से भी काम चल जाएगा, तो हम जमाने भर का दिमाग नहीं चलाएँगे, हम सीधा ईयर लेंगे और ये वेट लेंगे, वेट कैसे निकालना, और उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, और इसको डिवाइड कर देंगे वन प्लस वाई टी एम से, तो सीधा सीधा हमारा ड्यूरेशन आ जाएगा। और 3.84 का मतलब आपको मान कि अगर 2% से 1% से चेंज होगा, 1% से बढ़ेगा यील्ड, तो बॉन्ड गिरेगा कितने से, 3.84। इसके अलावा मैंने आपसे और क्या मांगा था इस क्वेश्चन में, मैंने मांगा था कि अगर यील्ड 0.5% से बढ़ता है तो बॉन्ड गिरेगा, 3.85 इंटू पॉइंट वन पॉइंट नाइन टू परसेंट से गिरेगा, और मैंने सीधा माइनस कर दिया 1 पॉइंट, ठीक है। तो काफी कुछ बातें हमको समझ में, समझ में क्या यार, ड्यूरेशन भर निकालना आना चाहिए, बाकी और, और ड्यूरेशन आता है एग्जाम में तो प्लीज आपको करना होगा। सर मॉडिफाइड ड्यूरेशन जेडसीबी का, मॉडिफाइड नहीं, ड्यूरेशन जेडसीबी का ड्यूरेशन कैसे निकलेगा बेटे, उसका ड्यूरेशन बराबर मैच्योरिटी। जेडसीबी का बीच में तो कूपन तो आता नहीं ना यार, जेडसीबी का बीच में कुछ नहीं आएगा, सीधा लास्ट में आएगा। तो अगर उसका मैच्योरिटी 5 साल है तो उसका ड्यूरेशन भी 5 साल ही हो, ठीक है सर। और सर परपेचुअल बॉन्ड का ड्यूरेशन कैसे निकलेगा, one plus Y T M divided by Y T M, ये फॉर्मूला आप देख लेना, परपेचुअल आता नहीं है एग्जाम में कभी, पर ठीक है लिखा हुआ है बुक में तो ठीक है सर। सर कन्वेक्सिटी, कन्वेक्सिटी अभी मैं नहीं करवा रहा हूँ, कन्वेक्सिटी इस फॉर्मूले पे जा भी नहीं रहा हूँ, इस फॉर्मूले को भूल जाइए। हम पहले क्वेश्चन नंबर फोर फिफ्टीन करेंगे। कन्वेक्सिटी करना है, थोड़ा सा रुक के करते, पहले ड्यूरेशन तो खत्म करें।
ठीक है सर, पढ़े क्या आगे? या लिखा the following data is available for a bond. Face value दिया है 1000, कूपन दिया है 11%, यील्ड टू मैच्योरिटी पीरियड दिया है 6 साल, रिडेम्पशन है 1000, यील्ड टू मैच्योरिटी ये ईयर्स टू मैच्योरिटी है, ये वाई टी एम है पंद्रह फिफ्टीन, मतलब 15% से डिस्काउंटिंग करोगे और राउंडेड ऑफ करना है आपको 3 डेसिमल प्लेसेस तक। सबसे पहले निकालना करंट मार्केट प्राइस, तो सर वो तो टेबल से आ जाएगा, यस। फिर निकालना ड्यूरेशन ऑफ बॉन्ड, सर वो भी टेबल से आ जाएगा, यस। फिर वॉलेटिलिटी निकालना, तो सर जो ड्यूरेशन निकलेगा उसको डिवाइड कर देंगे 1 प्लस वाई टी एम से। फिर बोल रहा है कि आपको प्राइस निकालना है अगर यील्ड 100 बेसिस पॉइंट मतलब 1% से क्या होता है, बढ़ जाता है। फिर दूसरा अगर आप प्राइस निकालना अगर ये 0.75% से यील्ड क्या हो जाता है, कम हो जाता है, हो जाएगा। क्या सर करके देखते हैं ना, ये क्वेश्चन प्लीज प्रैक्टिस के लिए कर लेना। आओ क्वेश्चन तो ध्यान से देखोगे, 1101 और लास्ट में कितना आएगा 1110, फैक्टर 15% के हिसाब से, तो ये आ गया। अब मुझे वेट निकालना, तो 95.70 डिवाइडेड बाय ये 83.16 डिवाइडेड बाय ये ऐसा, और इसको मल्टीप्लाई करोगे 1 से, इसको मल्टीप्लाई करोगे 2 से, इसको मल्टीप्लाई करोगे 3 से, इस तरह से काम करोगे तो वेट इंटू ईयर, तो वेटेड एवरेज ईयर आ जाएगा और ये आ गया मेरा ड्यूरेशन। इट मीन्स इस टेबल से दो काम हो गया। कौन कौन सा काम हो गया सर? पहला काम हो गया कि हमने बॉन्ड का प्राइस निकाल लिया और दूसरा काम हो गया हमने ड्यूरेशन निकाल लिया। यस, अभी क्या करना है, अभी हमको निकालना वॉलेटिलिटी। वॉलेटिलिटी बोलेगा या मॉडिफाइड ड्यूरेशन। ये कौन सा ड्यूरेशन निकला, ये निकला मकोले ड्यूरेशन। ठीक है, दो ड्यूरेशन होते हैं, एक इफेक्टिव एक मकोले। अभी क्या कर रहे हैं, मॉडिफाइड ड्यूरेशन। मॉडिफाइड ड्यूरेशन में duration divided by 1 plus Y T M करेंगे तो ये आ गया वॉलेटिलिटी 3.79974। और 3.974 का मतलब क्या है सर? 3.974 का मतलब ये हुआ सर कि बॉन्ड सॉरी यील्ड अगर गिरता है 1% से, यील्ड अगर बढ़ता है 1% से तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा 3.974% से, जो भी प्राइस है उसमें। यही बोला है, एक पॉइंट में बोला अगर यील्ड इंक्रीज होता है 1% से तो बॉन्ड प्राइस गिरेगा, इसमें से सीधा सीधा माइनस कर दिया, आंसर आ गया। हालाँकि एक्चुअल ये नहीं होगा, अगर आप प्रेजेंट वैल्यू मेथड से करोगे, प्रेजेंट वैल्यू मेथड से, तो एक्चुअल में ये नहीं होगा। क्यों? कन्वेक्सिटी की वजह से, वो मैं आपको समझाने वाला, क्योंकि ये जो निकलता है ये निकलता है इग्नोर कन्वेक्सिटी। ठीक है सर, वो कन्वेक्सिटी समझाओगे क्या? हाँ ना भाई समझाऊँगा।
अगर यील्ड डिक्रीज होता है 0.75% तो बॉन्ड का प्राइस गिरे बढ़ेगा, 3.97 में 0.75 मल्टीप्लाई करना जो भी है, ठीक है सर। तो ये आ गया nine, nine point eight zero five percent, two point nine eight zero five percent, देख लेना आप कैलकुलेशन, आंसर आ जाएगा 873 हो जाएगा ये। हाँ सर, चलिए जी आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोल रहा है एक बार देख लें। लिखा XL Ispat limited has made issue 14% non convertible debenture on 1 जनवरी 2007। 1 जनवरी 2007 को डिबेंचर इश्यू करा है, फेस वैल्यू है 100 और मार्केट प्राइस है, रिडेम्पशन नहीं दिया है तो रिडेम्पशन वैल्यू भी क्या मानना 100। Interest on this non convertible debenture will be paid through post dated cheques 30 जून और 31 दिसंबर। वो ना यहाँ टाइम पास किया इस पैराग्राफ में, इस पैराग्राफ में मालूम है क्योंकि मैं पढ़ूँगा तो टाइम लगेगा। वो ये बताने की कोशिश कर रहा है भाई कि पता नहीं पब्लिक को कंपनी पे विश्वास है कि नहीं है, तो हम पब्लिक को क्या करते, चेक काट कर दे देते कि जब जब भी इंटरेस्ट की ड्यू डेट आएगी आप लगा देना चेक, और जो इंटरेस्ट दिया जा रहा है वो हाफ ईयरली दिया जा रहा है, बस इतना है कहानी और कुछ नहीं है। मतलब 3 साल के चेक दे दिया, फिर 2 साल के चेक एडवांस में दे दिया, इंटरेस्ट है हाफ ईयर। और बॉन्ड जो है रिडीमेबल एट पार है और 31 दिसंबर को रिडीम्ड हो जाएगी 5 साल। सबसे पहले आपको करंट यील्ड निकालना है और उसके बाद आपको वाईटीएम निकालना है। करंट यील्ड निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला है, 14% है हाफ ईयरली तो 7 डिवाइडेड बाय 100 इंटू 100 और फिर इंटू 12 डिवाइडेड बाय 6। ये तो पर एनम बेसिस पे निकाला जाता है। कुछ लोग 14 डिवाइडेड बाय 100 कर देते हैं तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है सर, तो 15.56% और उसके बाद उसने हमसे क्या मांगा है सर, हमसे और मांगा गया है Y T M, Y T M का फॉर्मूला लगाएँगे, आंसर आ जाएगा 16.84% पर। मेरे ख्याल से इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। अब हमसे मांगा है क्या, ड्यूरेशन।
Bond duration, bond duration तो याद रखना ये सेवन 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 और फैक्टर से मल्टीप्लाई कर रही, ये आ गया, ये वेट निकाला और वेट इनटू वन लिखा तो ये आ गया seven point three seven seven पर। ये है पीरियड्स और टोटल कितने पीरियड है? दस। हालाँकि कितने साल है? पाँच। अगर मैं कहता हूँ दस पीरियड है और इसको ईयर में कन्वर्ट करो तो दस पीरियड डिवाइड छः छः माह के पीरियड है तो टोटल मिलाकर कितना ईयर्स है? पाँच। ऐसे जब भी ड्यूरेशन निकालोगे तो ये निकला पीरियड्स में, इसको ईयर में कन्वर्ट करना तो डिवाइडेड बाय टू करना पड़ेगा, तो डिवाइडेड बाय टू किया होगा। और पूछा था क्या उसने ईयर्स में? यस, यहाँ ड्यूरेशन निकला है और निकला three point six nine years. Sir modified duration कैसे निकलेगा उसके लिए बहुत जबरदस्त कॉन्सेप्ट है, तो अभी उस चक्कर में नहीं पड़ रहे हम लोग। ठीक है सर, और क्या मांगा था सर? और उसने हमसे मांगा था रियलाइज्ड वाईटीएम। क्या मांगा था? बोले अगर जो बीच में जो कूपन मिल रहा है उसको हम कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं करते तो बताओ रियलाइज्ड वाईटीएम क्या होगा? फिर तो कुछ नहीं है, जो भी पैसा सबको जोड़ लीजिए, सात सात रुपए मिलेगा दस साल तक, और सौ बीच में कहीं इन्वेस्टमेंट किया नहीं तो टोटल कितना पैसा मिल गया? वन सेवन जीरो। लगाया कितना था? नाइन्टी। तो बताओ वाईटीएम रियलाइज्ड वाईटीएम कितना आ जाएगा पर एनम पर? Thirteen point one four percent. ठीक है जी, ठीक है सर, चले आगे, टाइम नहीं है हमारे। ये क्वेश्चन भी वाकई बहुत अच्छा क्वेश्चन है, करें जी discussion. Find the current market price of a bond, face value कितना है? One thousand, redeemable after six year, और वाईटीएम कितना है? सिक्सटीन परसेंट, पेबल एनुअली, और ड्यूरेशन दे रखा है four point three two zero two years. Sir duration का मतलब वही जो आप निकालते हैं ना मक्कुले ड्यूरेशन, जैसे ये निकाला था हमने ड्यूरेशन नहीं है, चलो इसी के ये निकाला था ना ड्यूरेशन, इसका जो टोटल मारती है ना वो टोटल दे रखा है, वो टोटल कितना दे रखा? Four point three four. अब इस क्वेश्चन को बनाएँ कैसे? अब सर मांग क्या रहा है? सर वो हमसे जो मांग रहा है वो मांग रहा है हमसे करंट मार्केट।
सर बॉन्ड का फेस वैल्यू कितना है? एक लाख। सर कूपन कितना है? कूपन भी नहीं दिया है। तो हमने जुगाड़ लगा के किया। आपको खुद को करने के लिए मेरे पास, आपको खुद को सोचने के लिए मैं आपको टाइम दे दूं, इतना टाइम है। तो हमने क्या किया कि हमने कहा चलो यार टेबल बनाते हैं, हर साल कूपन मिलेगा और लास्ट में रिडीमेबल वैल्यू। तो कूपन क्या है? बोले कूपन का रेट तो दिया नहीं, पर एक बात है एक लाख का कुछ परसेंटेज, तो हमने कूपन को एक्स माना और फिर हमने एक लाख का कुछ परसेंट, कुछ परसेंट, कुछ परसेंट, कुछ परसेंट, कुछ परसेंट, और सिक्स ईयर में पूरा एक लाख मिलेगा और कूपन भी मिलेगा, ठीक है। और ये दिया सिक्सटीन परसेंट से डिस्काउंटिंग करना है, हमने मल्टीप्लाई करके ये लिख दिया। फिर हमने इसका वेट नहीं निकाला क्योंकि यार बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता, तो हमने शॉर्टकट लगाया। और शॉर्टकट क्या लगाया, हमने कहा this into one, this into two, this into three, इस तरह से काम किया। तो ये आ गया टोटल, और टोटल को इससे डिवाइड करोगे तो आंसर आ जाएगा। यही हमने सीखा था, एक, एक अल्टरनेटिव पढ़ा था ना हम लोगों ने, तो वही मैंने काम किया। मैंने काम क्या किया, ये है two lakh forty six thousand plus ये ऊपर वाला और नीचे आ जाएगा ये इज इक्वल टू आ रहा है four point three zero two years. फिर इसी को हमने इक्वेट किया और इक्वेट करने से हमारा आंसर आ गया। फिर आपने देखा मैथ्स आप देख लेना, अप्रोक्स आ गया पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट, फिफ्टीन परसेंट क्या आ गया कूपन। और फिर क्या किया हमने, जो था उसको सिक्सटीन परसेंट से कूपन मिल गया, रेट मिल गया, तो एक लाख का फिफ्टीन परसेंट फिफ्टीन थाउजेंड हो गया। और फाइनल आंसर आ गया यार मार्केट प्राइस कितना है नाइन सिक्स थ्री वन वन। थोड़ा सा अंतर आएगा जो इंस्टीट्यूट का आंसर आया, पर चल जाएगा और कोई ऑप्शन नहीं है। दूसरा हम फॉर्मूले मेथड से भी कर सकते थे पर हमने नहीं किया, वो हमको करना ही नहीं। ठीक है सर, चले आगे। यस सर, अब एक क्वेश्चन किसके लिए उठा ले, कन्वेक्सिटी के लिए। एक क्वेश्चन कन्वेक्सिटी पे करना पड़ेगा कि क्या है, तो चलो वो क्वेश्चन कर लेते हैं। एग्जाम में आजकल कन्वेक्सिटी के क्वेश्चन आ भी रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 23 एग्जाम में आया हुआ था, कब आया हुआ है सर? ये आया था नवंबर 2020 में। पढ़े क्या? हाँ sir. The following data are available for a bond. Face value कितना दिया हुआ है? 10,000। To be redeemed at par on maturity. ठीक है, कूपन दिया है 8.5% पर एनम। सर मतलब 10,000 का 8.5%। सर कूपन हो गया 850।
मतलब सर हर साल 850 850 रुपए मिले। कितने साल तक पास? डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करना है? 10%। क्या क्या निकाला जा सकता? Current market price yes sir table से निकाल लेंगे। मक्कुले ड्यूरेशन यस सर वो भी निकल जाएगा। वॉलेटिलिटी मतलब मॉडिफाइड ड्यूरेशन मतलब सर जो ड्यूरेशन आएगा मक्कुले उसको डिवाइड कर देंगे वन प्लस वाई टी एम। अब ये वाला पॉइंट मुझे समझाना है आपको, बाकी और कुछ नहीं। कन्वेक्सिटी चलो काम करें। और फैक्टर दे रखा है टेन परसेंट और एट परसेंट। सर फैक्टर टेन परसेंट और एट परसेंट क्यों दिया है पता नहीं, एक बार देखते तो। तो स्टार्ट करें, टेबल तो बनाना होगा। टेबल की तो हर साल आया eight fifty, eight fifty, eight fifty, eight fifty और one zero eight five zero. Discounting कितने परसेंट से करना है? टेन परसेंट। तो ये आ गया प्रेजेंट वैल्यू और इसी का हमने वेट निकाला तो ये आ गया ड्यूरेशन। तो हमारे काम की चीज़ पॉइंट नंबर वन मिल गया, करंट मार्केट प्राइस मिल गया, पॉइंट नंबर टू मिल गया, मकुले ड्यूरेशन मिल गया, point number three modified duration, तो D divided by one plus Y T M, तो ये भी थ्री पॉइंट एट सिक्स। अब यहाँ के बाद मैंने कॉन्सेप्ट समझाया था, पर कॉन्सेप्ट समझाने से पहले मैंने कहा बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट में घुस जाओगे ना तो ये भूल जाओगे कि करना क्या है। तो मैंने क्या करना है वो भी समझाया। और देखो पहले मैंने कहा यार भूल जाओ, पहले क्वेश्चन निपटाते फिर समझने की काम करते, पहले क्वेश्चन निपटाते। वॉलेटिलिटी का मतलब ये है कि मैंने क्या होता है ये मैंने लिख दिया कि यार एक परसेंट यील्ड में चेंज होगा तो बॉन्ड के प्राइस में three point eight six six percent change होगा। अब मैं पहुंचा कन्वेक्सिटी। वैसे मुझे यहाँ बहुत कुछ समझाना है, पर मैं, मैं आपसे ये कहा कि यार हमको समझना नहीं है। यहाँ से मैंने खेल स्टार्ट किया। आप सुनो कैसे खेल स्टार्ट होगा, एग्जाम में कैसे करना पहले वो समझा देता हूँ, क्योंकि आगे जब मैंने कन्वेक्सिटी पे डिस्कशन किया तो बहुत ज़्यादा डिस्कशन किया है, तो उस पर नहीं जा रहा हूँ। एग्जाम में कैसे करना इसके बाद पहले वो कर लेते हैं, उसके बाद सोचेंगे कि क्या कॉन्सेप्ट है। अब जब भी कन्वेक्सिटी पूछेगा आपको एग्जाम में एक रेट लेना पड़ेगा। अभी किस रेट से आपने डिस्काउंटिंग किया टेन परसेंट, तो कोई भी दो रेट लेना पड़ेगा, इससे दो दो परसेंट ज्यादा, दो दो परसेंट ही लेना, मतलब एक बार फिर इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना कितने परसेंट यील्ड लेकर बारह परसेंट, और फिर कितने परसेंट यील्ड लेके एट परसेंट, मतलब आपको दो प्राइस और निकालना ही पड़ेगा। मेरी बात समझो, अभी मैं क्या समझा रहा हूँ, अभी मैं ये समझा रहा हूँ करना कैसे, अभी कॉन्सेप्ट नहीं समझा। तो आपने वही काम किया, आपने प्राइस निकाला पहले किस हिसाब से, ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से, तो प्राइस आ गया, कितना आ गया, कितना आ गया ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से, और एक प्राइस निकाला एट परसेंट के हिसाब से। जब ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से प्राइस निकाला तो प्राइस कितना आ गया, ये आ गया वन जीरो टू जीरो फोर। इसको आपने नाम दिया पी टू। हाँ सर, और एक प्राइस क्या आ गया सर, एक प्राइस और निकाला आप, और एक प्राइस कितना आ गया दिख नहीं रहा सर, ये आ गया, और इसका ना, नाम दिया आपने पी वन। और जो टेन परसेंट के हिसाब से प्राइस निकाला था ना, उसको आपने बोला था पी जीरो। और सर पी जीरो कितना है, पी जीरो निकाला नाइन फोर थ्री वन, ये आ गया पी जीरो। अब कन्वेक्सिटी कैसे निकालता है, पहले बात करते हैं भाई एग्जाम पास करना तो एग्जाम के हिसाब से बात करें। कन्वेक्सिटी का उन्होंने एक फॉर्मूला बताया, प्लीज ऐसे ही करके आ जाना। मैं जितना भी ज्ञान दूँगा ना वो कोई काम का नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली करना वही है जो आईसीए। तो उन्होंने कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला बताया, C star into hundred into change in yield square. Sir क्या, क्या लॉजिक क्या है? मैंने कहा ना लॉजिक समझाऊँगा, थोड़ा रुक के। सर चेंज इन यील्ड क्या है, पॉइंट जीरो टू, दो परसेंट का चेंज कर रहे हैं ना, इसका क्या कर लेना स्क्वायर, और हंड्रेड का हंड्रेड ही रहेगा। सर ये सी स्टार क्या है, सी स्टार का उन्होंने फॉर्मूला लिखा है। अब सी स्टार का फॉर्मूला देखिए, डेरिवेशन इसके बाद करवा दूँगा भाई। तो सी स्टार का फॉर्म आप कहोगे तो कन्वेक्सिटी का वीडियो मेरे पास है जो मैं क्लास में करवाता हूँ, मैं वो आपको अलग से करवा दूँगा और डाल दूँगा, अपलोड कर दूँगा वीडियो अगर आप बोलोगे तो। तो लिखा पी टू निकला है, पी वन निकला है, minus two P zero, two P zero और चेंज इन यील्ड स्क्वायर। बाप रे, मतलब सर पी टू निकला हुआ है, पी वन निकला हुआ है, माइनस और पी जीरो को दो से, मतलब ये सर एवरेज ही तो निकाल रहे हो। हाँ, अगर मैं सीधी सी बात बोलूं मैं एवरेज निकाल, और बेस में क्या लिखते हैं, बेस में तो नाइन फोर पी जीरो ही लिखते हैं, याद है ना यार, एवरेज हम ऐसे निकालते हैं, P two minus P zero divided by P zero plus P one minus P zero divided by P zero. ये मैं समझा दूँगा आपको, ये एवरेज ही निकाल रहे हैं हम, ठीक है। तो मैंने पी टू और पी वन को ऐड कर दिया और पी जीरो को दो बार लिख दिया, और बेस में तो पी जीरो ही रहते तो पी जीरो लिखा और यहाँ टू कर दिया और चेंज इन यील्ड कर दिया, तो ये आ गया this is C star.
प्लीज रट लेना, कॉन्सेप्ट नीचे है, खूब समझाया हूँ बच्चों को, लेकिन अल्टीमेटली यही काम आएगा। और फिर सी स्टार लिखा इन टू हंड्रेड और चेंजिंग, तो ये आ गया, ये क्या आ गया सर, ये आ गया कन्वेक्स। सर प्लीज समझा दोगे क्या कन्वेक्सिटी क्या होता है? हाँ वैसे समझाना तो नहीं चाहिए, पर समझाने की कोशिश की, समझाऊं कि नहीं समझाऊं, ये काम नहीं आएगा, ये जो भी मैं करवा रहा हूँ ये काम नहीं आएगा। तो सर प्लीज़ मत समझाओ, क्योंकि फॉर्मूले में पुट करना पड़ेगा। यस, चाहो तो इसके लिए एक अलग से वीडियो डाल देना, ये मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन किया था, अगर यहाँ डिस्कशन करूँगा तो टाइम आपका ख़राब हो जाएगा, और आपके टाइम को देखते हुए मैं यहाँ ये नहीं समझा सकता कॉन्सेप्ट, क्योंकि टाइम लगेगा। ये मैं अभी इग्नोर कर रहा हूँ, ये एग्जाम में काम नहीं आएगा। सर बस इतना कि कन्वेक्सिटी का मतलब तो बता दो क्या है। मतलब ये है यार, मतलब समझा सकते यार, कन्वेक्सिटी कित-, अ, हमारा बॉन्ड ड्यूरेशन कितना निकला था सर? हमारा बॉन्ड ड्यूरेशन जो निकला था वो निकला था 3.866%, 3.8। तो ये कहता क्या था? ये कहता ये था कि यार सर बॉन्ड यील्ड बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, कितने से? 3.866% से। लेकिन सच्चाई ये नहीं है। सच्चाई क्या है? बॉन्ड का प्राइस इतने से नहीं गिरेगा और ज्यादा से गिरेगा। और उसमें हमें क्या करना होता, उसमें जो कन्वेक्सिटी निकलेगा ना उसको एडजस्टमेंट करना होता, हमें एक्चुअल पता करना होता। थोड़ा सा समझा देता हूँ यार, क्योंकि कन्वेक्सिटी होता क्या है ये समझ में आएगा नहीं आप। चलो सर समझाओ सर, समझा ही दो ना यार, लग जाए तो लग जाए, 5-10 मिनट एक्स्ट्रा लगेगा तो हम तैयार है उसके लिए। गुड, अगर ये एटीट्यूड है तो मुझे मजा आ जाएगा आपको पढ़ाने में। देखते हैं, अब ध्यान से समझना, यही पूरी बात डिस्कस करूँगा इसी प्राइस। आपका प्राइस कितना आया था सर? 9431.50। ठीक है सर। अगर मैं प्रॉपर कन्वेक्सिटी की बात करूं, हाँ, अगर मैं कन्वेक्सिटी को यूज करूँ, और कन्वेक्सिटी कितना आया था सर? कन्वेक्सिटी आया था, एक बार देख लूँ क्या, देखो देखो 3.866, 3.866 इंटू टू, टू पर सेवन पॉइंट सेवन थ्री। मैं कह रहा हूँ कन्वेक्सिटी के हिसाब, कन्वेक्सिटी के हिसाब से नहीं, ड्यूरेशन के हिसाब से 7.73 का परसेंटेज होता। ड्यूरेशन को यूज करता हूँ तो ड्यूरेशन को।
इसका मतलब सर 10% पे बॉन्ड का प्राइस था ten, uh, nine four three one, जैसे ही आपने 12% किया तो बॉन्ड का प्राइस गिर गया, यस, और बॉन्ड का प्राइस गिराते हैं nine four three one point five zero minus seven point seven three percent, तो एट सेवन जीरो टू आया। This is eight seven zero. ऐसे यील्ड कम किया तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ गया और कितना बढ़ गया 10,160। एक्चुअल में ये है, एक्चुअल में नहीं, ये किसके हिसाब से है, ये ड्यूरेशन के हिसाब, ठीक। लेकिन सच्चाई ये है कि ड्यूरेशन के हिसाब से 7.73% को यूज करके, यही है मॉडिफाइड ड्यूरेशन। अगर मैं इसके हिसाब से काम किया तो बॉन्ड का प्राइस ये आया और ये आया चेंज करने से, लेकिन सच्चाई ये है कि बॉन्ड का प्राइस इतना चेंज नहीं होता है। जैसे ही मैंने यील्ड कम किया बॉन्ड का प्राइस बढ़ा, पर इतना नहीं बढ़ा, इससे भी ज्यादा बढ़ गया। ये प्रॉब्लम है, ये हुआ एक्चुअल में प्राइस। मतलब, मतलब ऐसा है सर कि आप जो ड्यूरेशन निकाल रहे हो वो सही कैलकुलेशन करके नहीं देता, उसमें एडजस्टमेंट जरूरी है। आपने निकाला 7.73%, ये सही नहीं है। हमें तो आंसर कम होने पे 10,160 नहीं चाहिए, हमें चाहिए 10,204। तो क्या इस ड्यूरेशन में हमें कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा? यस, और जो एडजस्टमेंट करना पड़ेगा उसी का नाम है कन्वेक्सिटी। तो सर एक्चुअल में हमें कितने रुपए का अंतर आ रहा? 43.50। कितने रुपए का अंतर आ रहा? यस, और यहाँ भी देखो, यहाँ भी सर बढ़ाया बढ़ाया तो बॉन्ड का प्राइस गिर गया, पर इतना ज्यादा नहीं गिरा यार, इसके थोड़े ऊपर ही तो है एक्चुअल में। मतलब सर इसमें भी चेंज है, कितने का? 31.80 का। यस सर, तो उसको भी मैंने किया यार, चलो इसको भी एवरेज कर लेते हैं। एवरेज करना आता है आपको? यस, एवरेज किया तो एवरेज डिवाइडेड परसेंटेज निकालना तो डिवाइडेड बाय जो एक्चुअल प्राइस है वो ले लिया, और एवरेज कर दिया डिवाइडेड बाय 2 कर दिया। मैंने एवरेज कर रहा हूँ ना दोनों का, मतलब सर चेंज निकाल रहा हूँ पर इसको भी मैंने एवरेज मार दिया, वो भी गलत है हालाँकि, पर चलो यार अभी उतना समझ नहीं पाओगे। तो फाइनली मैंने वही काम किया। सर कैसे किया फिर एवरेज? मेरा ये कहना कि एक ये वाला प्राइस ले लिया, आंसर इसी को मैं ऐसे भी लिख सकता था, अब वो आप देख लेना मैंने कैसे लिखा, डेरिवेशन समझा चुका हूँ। और फाइनल आंसर आ गया 0.399। दिस इज कन्वेक्सिटी, वही तो निकाला 0.399। इट मीन्स अगर अब कोई मुझसे बोलेगा यार यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड का प्राइस, यील्ड के कम होने से बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा क्या? यस बढ़ेगा, पर बढ़ेगा 7.73 नहीं, उससे थोड़ा सा ज्यादा। मुझे ये आंसर लाना था उस। ठीक है जी, सॉरी थोड़ा इस स्क्रीन रुक गया था, मेरे ख्याल से थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा, रिवीजन कर रहा है। बाकी ये कहानी काम की चीज नहीं है, ये है मेन।
चलो आगे चले। यस, इसके बाद बोल रहा है एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस निकालना अगर यील्ड डिक्रीज हो जाता है दो परसेंट से, मतलब आठ परसेंट हो जाता है। ठीक है, तो फिर काम कर लेंगे ड्यूरेशन के हिसाब से, ये आ रहा है ड्यूरेशन के हिसाब से, ठीक, और इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से ये आ गया दस हज़ार दो सौ चार। ड्यूरेशन के हिसाब से समझ में आ गया होगा। सर एक्चुअल में वो कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट करने के बाद पूछना चाहिए। यस, तो शायद मैंने अपने मन से ऐड कर दिया होगा एक आध पॉइंट, बस खत्म हो गया, क्वेश्चन खत्म हो गया, पर मैंने अपने मन से एक आध पॉइंट एडजस्ट किया है, ये मैंने अपने हिसाब से बताया। ठीक है, मैं आपसे कह रहा हूं कि बॉन्ड का प्राइस 7.73 में कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट किया तो मैंने 1.8.129 किया और आंसर लगभग दस हज़ार एक सौ अंठानवे आ गया। This is actual price. अगर क्वेश्चन में बोलेगा कि यार कन्वेक्सिटी मॉडिफाइड जो ड्यूरेशन निकला ना उसमें एडजस्ट कर दीजिए कन्वेक्सिटी जो आपने निकाला, it means actual में 7.73 नहीं, उसमें 0.399 और ऐड करने, बढ़ेगा तो और बढ़ेगा। ठीक है, और अगर वो कहेगा कि डिक्रीज हो जाएगा तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको क्या करना, ये मॉडिफाइड ड्यूरेशन के हिसाब से एंट्री कन्वेक्सिटी की बात करते हैं, तो 7.73 में से मैंने ये कम कर दिया, गिरेगा तो बहुत ज्यादा नहीं गिरेगा यार, आपने तो कुछ ज्यादा ही डाउन करवा दिया था, आपको दिख रहा होगा ग्राफ, यस सर, गिरेगा तो आपने इतना नहीं गिरेगा, थोड़ा सा कम गिरेगा, इसलिए मैंने वहां से क्या किया, माइनस। ठीक है सर, बाकी आप अपनी भी मेहनत कर लोगे थोड़ा सा, बहुत डिटेल में डिस्कशन कर लिया यार, इससे ज़्यादा रिवीजन में डिस्कशन नहीं होता, सॉरी। अच्छा क्वेश्चन था, प्लीज कर लेना उस क्वेश्चन को। Question number 21, question number 21 पर आ जाइए। टाइम क्या हो, ठीक है सर, क्वेश्चन नंबर 21 लिखा है कंसीडर टू बॉन्ड्स, वन एक बॉन्ड है जिसका मैच्योरिटी है 5 ईयर्स और एक दूसरा बॉन्ड है जिसका मैच्योरिटी कितना है 20 साल। बोथ the bonds है फेस वैल्यू 1000, कूपन रेट 8%, दोनों का फेस वैल्यू और कूपन रेट है 8% with annual interest payment, both are selling at par. अगर दोनों ही बॉन्ड्स सेलिंग एट पार है, रिडीम्ड भी एट पार है, तो मैंने आपको बताया था उस कंडीशन में वाई टी एम कितना आ जाएगा, वाई टी एम 8% ही आ जाएगा। हाँ सर, डिस्कस किए थे हम, यस, अभी वाई टी एम 8%। अगर बॉन्ड का यील्ड 6% हो जाता तो बॉन्ड प्राइस गिरेगा, डिक्रीज ना यार, क्या बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा कि गिरेगा? डाउन हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो पूछ रहा what percentage of this increase और डिक्रीज, जो प्राइस कम होगा पक्का कम ही होगा या बढ़ेगा देख लेंगे, छह परसेंट गिरेगा, बॉन्ड यील्ड गिरेगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, ठीक है, आठ परसेंट से छह परसेंट, सॉरी बॉन्ड यील्ड गिरेगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा। तो बोले जो बढ़ेगा ना प्राइस वो ये डिक्रीज नहीं होगा, या मैंने शायद गलत बोल दिया, प्लीज एक बार चेक करना। अगर यील्ड अभी कितना है आठ परसेंट से बॉन्ड छह परसेंट हो जाएगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ जाएगा। तो बोल रहा वो जो बढ़ेगा ना तो वो बता दो प्रिंसिपल अमाउंट में चेंज होगा, प्रिंसिपल की वजह से में कितना परसेंटेज है और इंटरेस्ट की वजह से कितना परसेंटेज है, ये बताना है बस। सर ये वाला पॉइंट समझ में नहीं आया, करके तो देखते हैं। देखिए तो सबसे पहले बॉन्ड ए की बात करते हैं। पहली बात तो कंफर्म हो गया कि वाई टी एम आठ परसेंट, उसके हिसाब से एक हज़ार रुपये प्राइस, ठीक है। अब बॉन्ड प्राइस फिर से निकाला, यील्ड कितना छः परसेंट, उसके हिसाब से निकाला तो ये आ गया वन ज़ीरो एट फोर। तो क्या बॉन्ड का प्राइस बढ़ा? अब सुनना ध्यान से, बॉन्ड का प्राइस बढ़ा तो कितने रुपए से बढ़ा सर? एक हज़ार से हो गया one zero eight four point one nine, तो परसेंटेज मतलब eighty four point one nine percentage से बढ़ गया, eighty four point one nine. तो eighty four point one nine किसकी वजह से बढ़ा? प्रिंसिपल की वजह से या फिर इंटरेस्ट की वजह से? दोनों की वजह से। अब ध्यान से समझना, मैंने सबसे पहले एक हजार इंटू, सर ये क्या है? ये सब प्रिंसिपल है, प्रेजेंट वैल्यू प्रिंसिपल। अभी कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग किया? छह परसेंट से। और पहले कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग किया था? आठ परसेंट से। तो क्या प्रिंसिपल अमाउंट में चेंज हो गया? यस। कितने रुपए का चेंज हुआ? छियासठ रुपए का। तो वो परसेंटेज निकालना था और ऐसे इंटरेस्ट का परसेंटेज निकालना था। बस मैं क्या कहना चाहता हूँ, वो जो बढ़ा प्राइस कितना हो गया 84.19, इसमें बताइए प्रिंसिपल का जो चेंज इन प्रिंसिपल है उसका कितना पोर्शन है और चेंज इन इंटरेस्ट अमाउंट है उसका कितना पोर्शन है, that's it, वही पूछ रहा। तो ये इंटरेस्ट निकाला तो आंसर आ गया, ठीक है सर। ऐसे ही किसका किया आपने? बॉन्ड बी का कर लिया, सेम कर लिया होगा। ड्यूरेशन निकाल लोगे, ड्यूरेशन में कोई दिक्कत नहीं है, बाकी इसमें कुछ दिक्कत नहीं। थोड़ा पानी पी लो। चलो जी, thank you break देने के लिए। तो अब पढ़ रहे हैं हम, अ, बॉन्ड में, बॉन्ड रिस्क ही चल रहा है एक्चुअल में।
और अब बात कर रहे हैं bond portfolio management. Sir bond portfolio management का मतलब क्या है? मतलब सीधी सी बात है यार कि हमें एक बॉन्ड में पैसा लगाना चाहिए कि अलग-अलग बॉन्ड्स में, अलग-अलग बॉन्ड्स में। तो यहाँ देखो कि हम लोगों ने टोटल मिलाकर ए बी सी डी चार बॉन्ड्स में पैसा लगाया और पैसा ये लगाया है और उसका ड्यूरेशन है, ड्यूरेशन, हाँ, और ड्यूरेशन के हिसाब से हम अपना पोर्टफोलियो को चेंज करते हैं। इसको बोलते हैं active bond portfolio management. Sir ये एग्जाम में नहीं आता है इसलिए इसका कोई क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ एग्जाम्पल के थ्रू बात करो। सबसे ज्यादा कौन सा बॉन्ड रिस्की है सर? जिसका ड्यूरेशन ज्यादा, क्योंकि एक परसेंट अगर यील्ड गिरेगा या एक परसेंट यील्ड बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, पर ये तो इलेवन परसेंट से गिरेगा, बहुत ज्यादा रिस्की है। यस, कौन सा कम रिस्की है? ये वाला। अब मैं आपसे ऐसा लग-, बोल रहा हूं कि चलो यार बॉन्ड का जो पोर्टफोलियो है इसको मैनेज करते हैं और मुझे उम्मीद है कि यील्ड फ्यूचर में बढ़ने वाला है, मतलब यार बॉन्ड का प्राइस गिरने वाला है। अगर गिरने वाला है तो बॉन्ड ए को बेचो और ऐसे बॉन्ड में पैसा लगा दो जिसमें ड्यूरेशन कम हो। अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि यील्ड कम होने वाला, मतलब प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा तो जोर से बढ़े ना यार, तो फिर मैं इसमें पैसा लगा दूंगा। खैर ये समझ जाओगे आप। तो सबसे पहले portfolio duration of bond portfolio, मतलब वेटेड एवरेज करना पड़ेगा। यस, देखोगे ध्यान से, तो ड्यूरेशन निकाला मैंने बॉन्ड का, तो वेटेड एवरेज किया, ये आ गया seven point four seven, seven point four seven है वेटेड एवरेज ड्यूरेशन। इसका मतलब यार, इसका मतलब सर यील्ड अगर कम होगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, पोर्टफोलियो, बॉन्ड पोर्टफोलियो का प्राइस बढ़ेगा सेवन पॉइंट फोर सेवन। अगर यील्ड इंक्रीज होता है तो क्या करेंगे? In this situation bond portfolio should be decrease. ये पोर्टफोलियो हमको क्या करना है? कम करना है। तो हम क्या करेंगे सर? सर हम सेल कर देंगे बॉन्ड ए और बॉन्ड बी बाय कर देंगे, और इसी तरह से ही है। ये एग्जाम में नहीं आता तो इस पे मैं ज़्यादा फोकस नहीं करूंगा। और दूसरा है passive bond portfolio management, that is bond immunization theory. This is most important, bond immunization theory. ठीक है सर, इसमें क्या समझाया था आपने? अब इसको ऐसे तो नहीं समझा सकता, एग्जाम्पल से ही बात करेंगे तो ही समझ में आएगा। ठीक है सर।
अब सुनो, बिल्कुल नॉर्मल, क्योंकि आखिरी टॉपिक चल रहा है बॉन्ड रिस्क का, तो क्यों जल्दबाजी कर। ठीक है सर, बात करते हैं। बॉन्ड का फेस वैल्यू है, कूपन है, मैच्योरिटी है, वाईटीएम है, बॉन्ड ड्यूरेशन बोला है, ड्यूरेशन निकल सकता है, यस, और वो तो सर हमको आता है, और हमने बॉन्ड ड्यूरेशन निकाल लिया सर, ये निकाला, ये ईयर है, ये कैश फ्लो, ये डिस्काउंटिंग है, और इस हिसाब से बॉन्ड ड्यूरेशन निकाला 3.996, मतलब 4 इयर्स। तो सर बॉन्ड ड्यूरेशन का मतलब क्या है अभी तक आप अब समझाने जा रहा हूं, मतलब मैंने उस समय नहीं समझाया था, हालांकि जब रेगुलर क्लास आपको रे-, पढ़ा रहा होगा तो समझा दिया होगा, पर रिवीजन में समझाना थोड़ा सा मुश्किल। X one point one four into equal to into equal to into नौ सौ तीस पॉइंट एट पंद्रह सौ बहत्तर। अब मैं आपसे कुछ बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान से समझना क्या बोल रहा हूँ। ड्यूरेशन का मतलब मैं कह रहा हूँ कि चार साल के एंड में मेरी एक लायबिलिटी है जिसमें मुझे पंद्रह सौ बहत्तर रुपये का पेमेंट करना है। चार साल बाद मुझे किसी कोर्स में पैसे लगने वाले हैं, ठीक है, या मुझे आज नहीं, आज से चार साल बाद वन फाइव सेवन टू लगने वाला है पैसा, ठीक है, और वन फाइव सेवन टू तो मुझे आज, मैं सोच रहा हूँ कि यार फ्यूचर में लायबिलिटी है तो चलो ना यार आज ही पैसा जमा करके रख देता हूँ, कहीं बैंक में जमा कर देता हूँ या कहीं कुछ ना कुछ तो पैसा जमा कर देता हूँ। और रेट क्या है, फोर्टीन परसेंट का रेट है। तो और ये कब लगने वाला है पैसा, चार साल बाद, तो उसको मैं डिस्काउंटिंग कर रहा हूँ। One five seven two divided by one point one four, एक दो तीन चार, सॉरी कितना चाहिए मुझे, one five seven two divided by one point one four, एक दो तीन चार, तो सर नौ सौ तीस रुपये पचहत्तर पैसे, लगभग नौ सौ तीस रुपये मैं आज फोर्टीन परसेंट के हिसाब से जमा करने का सोच रहा हूँ कहीं, दिल को ध्यान से समझ रहा हूँ। और मेरा मन ये है कि मैं बॉन्ड्स ढूंढ रहा हूँ, कौन से बॉन्ड्स में पैसा लगाऊं, कौन से बॉन्ड्स में पैसा लगाऊं, और मुझे ये बॉन्ड दिखा, ठीक है। और सर इसकी लाइफ कितनी है, इसकी पाँच साल लाइफ है, ठीक है सर। मुझे चाहिए चार साल में पैसा कितना, वन फाइव सेवन टू। ये बॉन्ड दिखा जिसका प्राइस था नौ सौ तीस, मतलब लगभग उतना ही है सर, लगभग उतना ही है। तो यार क्या मुझे इस बॉन्ड में पैसा लगा देना चाहिए? क्यों लगाना सही है सर, ये तो पांच साल बाद मिलेगा पैसा, चार साल वाले बॉन्ड में पैसा लगाइए, वो चार साल वाला बॉन्ड तो अवेलेबल ही नहीं है।
तो मैं ये सोच रहा हूँ क्यों ना यार ऐसा करता हूँ, किसी बॉन्ड में इसका ड्यूरेशन पता लगाया, इसका ड्यूरेशन आया फोर इयर्स। मैंने कहा ठीक है इसी बॉन्ड में पैसा लगाता हूँ, चार साल तक वेट करूँगा और चार साल बाद मैं जानता हूँ कंपनी मुझे पैसे वापस नहीं करेंगी, पर मार्केट में बेच तो सकता हूँ और मैं मार्केट में बेच दूँगा, और मार्केट में बेचूँगा तो सब इंटरेस्ट विंटरेस्ट मिलाकर मुझे वन फाइव सेवन टू मिल जाएगा। अच्छा सर, हाँ मेरा ये बॉन्ड ड्यूरेशन का मतलब ये है कि यार चार साल में आपको दुनिया इधर से इधर क्यों ना हो जाए, आपको वन फाइव सेवन टू मिलेगा ही मिलेगा। अच्छा सर कैसे मिलेगा? और बीच में जो कूपन आएगा उसका क्या करोगे? बीच में कूपन भी तो आएगा, बीच में जो कूपन आएगा ना उसको मैं री इन्वेस्टमेंट करूँगा, है ना यार। मैं क्या कर रहा हूं, मैं यहां चार साल में पैसे जोड़ने की कोशिश कर रहा हूं बस। और अच्छा सर, और चार साल में मेरे मुझे वन फाइव सेवन टू मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि बॉन्ड ड्यूरेशन कितना है, चार साल। सर जो री इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, अगर ये रेट कम हो गया तो नौ परसेंट हो गया तो फिर क्या करोगे, तो भी मुझे वन फाइव सेवन टू मिलेगा। सर अगर रेट टेन परसेंट हो गया तो भी मुझे वन फाइव सेवन टू मिलेगा। This is bond duration. Bond duration क्या कहता है? बॉन्ड ड्यूरेशन कहता है कि भाई बॉन्ड ड्यूरेशन निकला ना फोर इयर्स, इसका मतलब है कहता है कि भले ही बॉन्ड पाँच साल का है, उसका ड्यूरेशन चार साल है ना, तो री इन्वेस्टमेंट रेट फ्यूचर में रेट कोई भी क्यों ना हो जाए, आपको जितना कैश फ्लो चाहिए था उतना कैश फ्लो उस पीरियड में मिलेगा ही मिलेगा। ये है एक्चुअल में मतलब। बाकी ये कहानी लिखा हुआ हूँ, चाहो तो पढ़ लेना। तो सर ये फोर्टीन परसेंट मैंने सोचा था फोर्टीन और रेट हो गया टेन परसेंट, तो हो जाने दो। पहले कितना आएगा, मैंने लगा लिया नौ सौ इकतीस, पहले आए एक सौ बीस, उसको री इन्वेस्टमेंट किया कितने परसेंट के हिसाब से दस, अगर दस हो गया तो, और दूसरे साल को भी री इन्वेस्टमेंट दस, और तीसरे साल, इसको कौन सा रिस्क बोला जाता है, इसको बोला जाता है reinvestment risk, reinvestment rate risk. ठीक है सर, ठीक है सर। तो ये पैसा हो गया, हो गया, हो गया, और जो ग्यारह सौ बीस है वो आज कितने में बिकेगा, डिवाइडेड बाय आज उसका प्राइस निकल सकता है क्योंकि रेट तो टेन परसेंट हो गया। इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है प्राइस रिस्क, और फाइनली आंसर वन फाइव सेवन। Sir ये, ये मैं कॉन्सेप्ट नहीं समझा सकता, मैं याद दिला रहा हूँ कि मैंने ऐसे समझाया था। ठीक है सर, बात समझ में आ रही है। इम्यूनाइजेशन क्या होता है यार, ये अगर मैं कहूँ इम्यूनाइजेशन क्या होता है, ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। फ्यूचर में जो मेरी लायबिलिटी है, फ्यूचर में लायबिलिटी चाहे दो साल बाद चाहे चार साल बाद, उसके लिए अभी से इम्यूनिटी तैयार करना, इम्यूनिटी समझते हो ना, हाँ सर, उसके लिए अभी से कुछ ऐसा अरेंजमेंट कर देना कि फ्यूचर की लायबिलिटी खत्म हो जाए। जैसे इम्यूनाइजेशन थियरी, उसमें करते क्या है, उसमें हम इस तरह से ड्यूरेशन को यूज करते हैं, ड्यूरेशन, ड्यूरेशन को यूज करके बॉन्ड में पैसा लगाते हैं, पोर्टफोलियो बनाते हैं।
अच्छा सर, बाकी कॉन्सेप्ट में समझे, मैं फटाफट से रिवीजन जैसे करवा दूँ ज़्यादा अच्छा। मैं भूल जाता हूँ कि रिवीजन में कॉन्सेप्ट पे आ जाता हूँ। चलो, तो मिस्टर ए को ज़रूरत है कितने रुपए की? एक लाख रुपए की। कितने साल बाद? दो साल बाद। तो ये ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी है मेरी कि दो साल बाद मुझे लगने वाला है एक। अब यार पैसा जमा तो करना पड़ेगा, यस। तो हम सोच रहे चलो ना आज ही जमा कर देंगे, आज ही इन्वेस्टमेंट कर देंगे। और आज इन्वेस्टमेंट करना है तो एक लाख करना कि उससे कम? उससे कम देखेंगे यील्ड कितना है। और मेरे पास दो टाइप के बॉन्ड्स हैं, ठीक है, कौन कौन से जरा बताऊं। बोले ये है दो टाइप के बॉन्ड, बॉन्ड एक्स और बॉन्ड वाई, ठीक है। दोनों एक एक हजार का है, इसमें कूपन है सेवन परसेंट और उसमें कूपन है एट परसेंट, ठीक है। और करंट प्राइस दिया है नाइन सेवेंटी टू पॉइंट और नाइन थर्टी सिक्स और करंट यील्ड दिया है। बस इम्यूनाइजेशन में दिक्कत क्या हो रहा है कि वो करंट यील्ड से डिस्काउंटिंग करता, हालांकि वाई टी एम से डिस्काउंट, पर ठीक है, टेन परसेंट और टेन परसेंट। अब यार मुझे कितने साल बाद पैसों की ज़रूरत है? सर मुझे ज़रूरत है दो साल बाद, ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी है दो साल बाद। ये कितने साल वाला बॉन्ड है? एक साल। ये कितने साल वाला? चार साल। तो सर आप दो साल वाला बॉन्ड खरीदो ना, है ही नहीं है मार्केट में अवेलेबल, क्या करें? तो हम, हम दोनों ही बॉन्ड्स खरीदेंगे, हाँ, और पहले इसका ड्यूरेशन निकालेंगे। सर कितना कितना पैसा लगाना, तो सबसे पहला काम क्या होगा, इसका ड्यूरेशन निकालोगे, पहला काम तो ये होगा, ठीक है सर। तो पूछ रहा है advise mister A whether he should invest all his money in one type of bond और बोथ टाइप ऑफ बॉन्ड। हमें दोनों बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट कर देना चाहिए, ठीक है सर, ये भी बात समझ में आती है। और पक्का दोनों बॉन्ड्स में इन, और कितनी क्वांटिटी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए ये भी पूछा, वो भी निकाल लेंगे। वेट निकालना पड़ेगा, वेट कैसे निकालना वो मैं सबको समझा दूँ, ठीक है। और मान लो कि कोई कॉल रिस्क नहीं है, कोई डिफॉल्ट, सर कॉल रिस्क नहीं है मतलब, कॉल रिस्क का मतलब है बॉन्ड रिफंडिंग। कंपनी चाहो तो कभी भी, कंपनी चाहो तो कभी भी आपसे बोल सकता है कि बॉन्ड वापस कीजिए, अपने पैसे ले लीजिए, बोले ऐसा कोई रिस्क नहीं। सर करना क्या होता है इस क्वेश्चन में मैं आपको दिखा देता हूँ। बस इन क्वेश्चंस में याद रखना इम्यूनाइजेशन में कि आपको डिस्काउंटिंग इसमें करंट यील्ड से किया। तो पहला बॉन्ड एक साल का है तो उसका ड्यूरेशन एक साल ही होगा, और दूसरा बॉन्ड कितने साल का है, चार साल का है, तो हमने ड्यूरेशन निकाला और उसका ड्यूरेशन आ गया three point five six four year.
तो और हम किस तरह से करते इम्यूनाइजेशन, इम्यूनिट, इम्यूनाइजेशन में करते क्या है, हम करते हैं भाई ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी दो साल है तो ड्यूरेशन ऑफ एसेट भी कितने साल होना चाहिए, दो साल होना चाहिए। इस तरह से हम वेट निकालने की कोशिश। इट मीन्स इसका ड्यूरेशन कितना है, एक साल, इसका ड्यूरेशन कितना है चार स-, थ्री पॉइंट फाइव सिक्स फोर, तो इसका वेटेड एवरेज ऐसा करे कि आंसर हमारा टू आ जाए। तो अब वो वेट निकालने की कोशिश करते थे और वेट निकाल, calculation of weights, duration of liability is equal to duration of assets. Yes, तो यहाँ कितना आया, दो साल, तो one into weight of A और three point five six, one minus weight of A, तो वेट ऑफ ए आ गया पॉइंट सिक्स वन, मतलब सिक्सटी वन परसेंट पैसा हम किस में लगाएँगे, एक लाख रुपया चाहिए ना, तो एक लाख का प्रेजेंट वैल्यू इन्वेस्ट करेंगे, तो सिक्सटी वन परसेंट पैसा किस में लगाएँगे, ए में, और बचा हुआ थर्टी नाइन किस में लगाएँगे, बी में। ठीक है, याद रखना वेटेड एवरेज कैसे करोगे, duration of assets, duration of liability divided by is equal to duration of asset. तो हमें इन्वेस्टमेंट करना आज इतना, ठीक है सर, तो इसका सिक्सटी वन परसेंट किस में लगाया, ए में, इसका तो नंबर ऑफ बॉन्ड्स इतना पैसा लगाना है और एक बॉन्ड का कीमत प्राइस है आज नाइन सेवेंटी टू, ये कहाँ से निकाला, तो यहाँ प्रेजेंट वैल्यू निकालना होगा आपने, ये देखो नाइन सेवेंटी टू, तो यहाँ डिवाइड किससे कर दिया नाइन सेवेंटी, तो यहाँ कितने बॉन्ड्स खरीदना पड़ेगा, फिफ्टी टू बॉन्ड्स। और इसकी बात करो तो इसका थर्टी नाइन परसेंट इतना, इतना बॉन्ड का प्राइस है, तो थर्टी फोर बॉन्ड्स। और भी आगे क्वेश्चन हो सकता था, कैसे हो सकता था, इस क्वेश्चन को और बढ़ाया जा सकता था कि भाई चलो करके बताओ कि कैसे आपका पूरा एक लाख रुपए दो साल में मिल जाएगा। तो करते क्या मालूम है, ये एक साल तक होल्ड करते, बेच देते और बेच के फिर दस परसेंट पे इन्वेस्ट कर देते, जो भी यील्ड होता उस पर इन्वेस्ट कर देते, फिर एक साल और हो जाता, तो इसमें क्या करते, इसको हम बेच देते। समझ गए हो ना कि कैसे होता, मांगा नहीं है, अगर माँगता तो वो भी मैं करके बता देता। Time pass question, question number twenty five, इसमें बोल रहा है कि आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, इम्यूनाइज करना चाहते हो लायबिलिटी को, लायबिलिटी का टोटल ड्यू है छः साल, मतलब सर ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी है छः साल और फेस वैल्यू एक हज़ार, और आपके पास ये तीन बॉन्ड्स है, इसका मैच्योरिटी है, कूपन है, ड्यूरेशन है। मैच्योरिटी और कूपन हमारे काम का नहीं है, हमारे काम का है duration. If the portfolio manager अगर बोल रहे हैं अगर हम फिफ्टी परसेंट पैसा किसमें लगाए, बोले हम फिफ्टी परसेंट पैसा इसमें लगाते हैं पॉइंट फाइव।
What is the proportion of total amount that can be other दो बॉन्ड में कैसा लगाएँगे यार, 50 तो कम हो गया, तो सर इसको क्या कर लेते हैं, इसको कर लेते हैं वेट ऑफ बी, और सर इसको क्या कर लेते हैं, इसको point five minus weight of B, है ना यार। चलो देखते हैं ड्यूरेशन ऑफ और टोटल मिलाकर कितना आना चाहिए सर, टोटल मिलाकर आना चाहिए, अ, 6। देखते हैं क्या किया है इसने। छः साल, seven point three five into weight of A, अच्छा six point weight of B और four point one minus weight of A one minus, जैसे चाहो वैसे कर लो। तो सर ये तो आंसर आ गया, ये तो वेट मालूम है हमको, तो मल्टीप्लाई करके आ गया, ये वेट ऑफ बी लिख दिया और ये one minus weight of A कर लिया, ठीक है, आपको जैसे चाहो वैसे कर लो। आंसर कितना आ गया, वेट ऑफ बी में इतना पैसा लगाएँगे, इसमें निकल गया तो वेट ऑफ ए में तो ऑटोमेटिक निकल, वेट ऑफ सी में तो ऑटोमेटिक निकल, इजी क्वेश्चन। ये था इम्यूनाइजेशन थियरी। और एक क्वेश्चन है जो आगे मैं करवाने जा रहा हूँ, तो बॉन्ड रिस्क भी हमारा खत्म हो। अगर मैं कहूँ सीधी सीधी बात है, एक तो इंट्रिंसिक वैल्यू इजी था, इसके अलावा हमने क्या पढ़ा, इसके अलावा बॉन्ड यील्ड पढ़ा, वो भी इजी था, बॉन्ड यील्ड में भी ज़्यादा मुश्किल था नहीं यार। सर इसके बाद जो आया बॉन्ड रिस्क, उसमें दिक्कत है। उसमें एक तो हमने पढ़ा बॉन्ड ड्यूरेशन, और ड्यूरेशन में जो काम की चीज़ है वो काम की चीज़ है मकुले ड्यूरेशन, तो टेबल बना के करते, divided by one plus Y, Y T M करेंगे तो मॉडिफाइड ड्यूरेशन। फिर क्या पढ़ा कन्वेक्सिटी, फिर क्या पढ़ा बॉन्ड इम्यूनाइजेशन। ठीक है सर, अब बात करते हैं convertible bonds. Sir convertible bonds क्या होते हैं? ऐसे बॉन्ड्स जिनको आप बॉन्ड होल्डर के पास ऑप्शन होता है कि बॉन्ड होल्डर उन बॉन्ड्स को शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं कभी भी। इट मीन्स आप बॉन्ड्स तो ले लो, लेकिन आपके पास एक ऑप्शन है, ऑप्शनली कन्वर्टेड, कन्वर्टिबल बॉन्ड्स बोलना चाहिए। आपके पास एक ऑप्शन है कि आप इन बॉन्ड्स को कभी भी शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है सर, ठीक है। तो ये बॉन्ड कौन से बॉन्ड होते हैं कि यहाँ इन्वेस्टर के पास ऑप्शन होता है कि या तो आप इन्हें शेयर्स में कन्वर्ट कर लीजिए या तो फिर आपको नो, आप इसको नॉन कन्वर्टिबल टाइप का रहने दीजिए। सर ये क्या फॉर्मूला है? फॉर्मूला मेरे समझ में नहीं आता, तो मैं फॉर्मूले के मैटर पे बात नहीं करूँगा, मैं सीधा एग्जांपल से बात करूँगा।
एग्जाम्पल बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल कर लो, बहुत सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। अब इसके बाद जो बचा ना वो बचा है हमारा, अगर मैं देखूं तो पहले ये कन्वर्टिबल बॉन्ड्स करवा देता हूँ और आज की क्लास ओवर करूँगा, फिर बॉन्ड्स के एक टॉपिक बच जाएगा बॉन्ड रिफंडिंग, और एक टर्म स्ट्रक्चर बच जाएगा, ठीक। और इक्विटी तो थोड़ा सा है यार, तो दो ही पार्ट में होने वाला है, एक पार्ट आज होगा, बॉन्ड्स बड़ा टॉपिक है, इक्विटी छोटा टॉपिक है, तो आज एक पार्ट होगा और कल एक पार्ट होगा, दो पार्ट में सिक्योरिटी वैल्यूएशन खत्म होगा। पहले इसकी बात कर लें। Consider a convertible bond, face value है 1000, कूपन है 10%, लाइफ है 10 इयर्स, कन्वर्जन रेशो है 20 शेयर्स। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब एक बॉन्ड चाहो तो आप कन्वर्ट करा सकते हो, कन्वर्ट करने पे आपको 20 शेयर्स मिले और एक शेयर का आज कीमत है 45। ठीक है, आगे बढ़े। Current market price of bond, आज उस बॉन्ड की प्राइस कितनी? सर आज उस बॉन्ड की है प्राइस 970, 970, महंगा बिक रहा, पता नहीं कितने का। और अगर आप शेयर खरीदते हो, अगर हम कहते हैं हम बॉन्ड्स नहीं खरीदते ना यार, हम शेयर्स ही खरीद लेते हैं। अगर बॉन्ड खरीद के शेयर्स में कन्वर्ट करवाने की अपेक्षा हम शेयर्स ही खरीद लेते हैं, तो बोले अगर आप शेयर्स खरीदते हो तो फ्यूचर में आपको 2 रुपए डिविडेंड के रूप में मिलेगा। बता रहा, पता नहीं क्यों बता रहा। और बोले अगर आप बॉन्ड्स को कन्वर्ट नहीं कराते हो तो क्या होगा उसका इंट्रिंसिक वैल्यू? तो मान के चलो कि बॉन्ड्स को कन्वर्ट ही नहीं करवाते हो, ये नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड्स है, तो नॉ-, कोई दूसरा नॉन कन्वर्टिबल बॉन्ड्स होगा, उसका यील्ड देख लीजिए और उससे डिस्काउंटिंग कीजिए, मतलब ये, ये इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने के काम आएगा अगर हम कन्वर्ट नहीं कराते हैं तो। इतने सारे पॉइंट्स हैं, इससे ज्यादा आपसे पूछे, ठीक है। पहले नंबर पे मांगा है आपसे, बताइए स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड क्या, sir straight value of bond क्या होता है? स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड का मतलब होता है कि मान लो 10 साल में हम बीच में कभी भी इस बॉन्ड को शेयर्स में कन्वर्ट नहीं करवाते हैं, हम इसको नॉन कन्वर्टिबल ही मानते हैं, ठीक है। इट मीन्स हमें तो हमें क्या निकालना, इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना है। तो सर इसको इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड भी बोल सकते हैं, यस। और इसका और एक नाम है, इसको बोलते हैं investment value of bond, investment value of bond. तो देखिए 1000 का 10% कितना होता है सर, रुपीज 100। डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करोगे सर, अ, 14% से डिस्काउंटिंग करेंगे तो आंसर आ जाएगा।
तो स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड बोलेगा या इन्वेस्टमेंट वैल्यू ऑफ बॉन्ड बोलेगा या तो इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड बोलेगा, एक ही बात। तो आंसर आ गया, इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं थी, 791.3 सिंपल था। तो पहला इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड या स्ट्रेट वैल्यू ऑफ बॉन्ड क्या होता है? कुछ नहीं होता है सर, सीधा इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना, ये मान के चलेंगे कि अगर कन्वर्ट नॉन कन्वर्टिबल मान के चलेंगे। दूसरा मांगा है स्टॉक वैल्यू ऑफ बॉन्ड। सर ये क्या होता है? स्टॉक वैल्यू, स्टॉक्स, स्टॉक मतलब समझते शेयर्स। इसका मतलब होता है कि यार मान लो बॉन्ड्स को आज ही कन्वर्ट करा रहे थे, आज ही खरीदते और आज ही कन्वर्ट करा लेते हैं मान लो, मान लो, तो उसकी एक्चुअल में वैल्यू क्या है, मतलब उसकी कन्वर्जन वैल्यू क्या है। इट मीन्स वो शेयर के इक्विवेलेंट मान रहा हूं मैं, कहता हूं यार बॉन्ड खरीद लूं या फिर बॉन्ड के बदले में शेयर्स, तो कितने शेयर्स मिल रहे हैं, कन्वर्जन रेशियो देखो कितना शेयर्स है सर, 20 शेयर्स और एक शेयर की कीमत है 45, तो इस बॉन्ड की मुझे कन्वर्जन वैल्यू बता सकते हैं कि stock value? Yes sir, conversion value of bond कैसे निकाल रहे हो? सिंपल है, जो मार्केट प्राइस है उससे कन्वर्जन रेशियो के, तो आंसर कितना आ जाएगा 9। ठीक है सर, सिंपल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल। तो मेरे ख्याल से स्ट्रेट वैल्यू समझ में आ गया, स्टॉक वैल्यू समझ में। फिर मांगा है परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क, शायद मैंने नहीं करवाया हो, अभी इसके लिए रुक जाते हैं। परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क मैं करवा रहा हूँ, क्या मतलब है इसका? तो premium over conversion value, premium over, sir इसका मतलब क्या है भाई? मार्केट प्राइस क्या चल रहा है 970 और कन्वर्जन वैल्यू आया नौ नौ सौ, मतलब यार बॉन्ड महँगा है, महँगा होना ही है। क्यों मौ-, महँगा होना, ऐसा बॉन्ड महँगा होता है उसकी वजह क्योंकि ये ऑप्शन होता है इसमें। ठीक है सर, ऑप्शनली कन्वर्टेबल, चाहो तो कन्वर्ट कराओ, चाहे दो दो ऑप्शन है एक्चुअली। तो सर एक्स्ट्रा पैसा यस डिवाइडेड बाय क्या जाएगा 900, यार महँगा है तो कितना महँगा है, डिवाइडेड बाय 900 ही होगा। ठीक है, ठीक है सर, इट मीन्स आपको यहाँ करंट मार्केट प्राइस ना लिखकर जिसका निकालना स्टॉक वैल्यू यहाँ नीचे आ जाएगा। लॉजिकली ये करना, इसको मत करना, ठीक है, ये भी एक अल्टरनेटिव हो सकता था, पर हम इसके हिसाब से करेंगे, जिसमें प्रीमियम निकालना वो बेस में आ जाएगा। ऐसे कौन सा, तो प्रीमियम ओवर इन्वेस्टमेंट वैल्यू, नीचे इन्वेस्टमेंट वैल्यू आ जाएगा, मतलब ये वाला फॉर्मूला मेन है 22.63, ये नहीं करेंगे, नीचे हम मार्केट प्राइस के हिसाब से नहीं करेंगे, जिसका निकालना हम उसी पे काम करेंगे। तो आप यही वाला काम करो। अगर पूछा प्रीमियम ओवर कन्वर्जन वैल्यू तो नीचे आएगा कन्वर्जन वैल्यू, अगर पूछेगा प्रीमियम ओवर इन्वेस्टमेंट वैल्यू तो नीचे आ जाएगा इन्वेस्टमेंट।
फिर क्या पूछ रहा है? फिर पूछ रहा है sir conversion parity price per share, this is most important. Parity समझते हो ना? यस सर। मतलब sir value of bond is equal to value of equity, value of bond is equal to value of equity. Bond का प्राइस कितना दिख रहा है मार्केट अभी सर? 970, और एक बॉन्ड में कितना शेयर्स? 20, और सर प्राइस क्या, यही तो निकालना है। प्राइस, प्राइस पर शेयर देखो ना, प्राइस पर शेयर मांग रहा है, और पैरिटी का मतलब आपको पता है बराबर। सर और क्या कह सकते हो? और मैं ये कह सकता हूँ यार कि मैं मान लो बॉन्ड खरीदता हूँ, 970 दिया और उसको फिर मैं शेयर्स में कन्वर्ट करा लिया 20 शेयर, तो आपको एक एक शेयर कितने का पड़ा? अगर बॉन्ड बाई करके आज ही शेयर्स में कन्वर्ट करें तो शेयर्स कितने का पड़ा? तो आंसर आ जाएगा 48.50। पैरिटी। ठीक है सर, बात समझ, ठीक है यहाँ तक। आगे बोल रहा कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, तो सर आपको एक शेयर कितने का पड़ा? एक शेयर पड़ा सर हमको 48.50 का, 48.50, जबकि एक शेयर का एक्चुअल में प्राइस कितना है? एक शेयर का प्राइस है एक्चुअल में चालीस रुपए, चालीस है कि 45 है सर? 45 है। तो बताइए आपको कितना रुपए एक्स्ट्रा देना पड़ा अगर आप बॉन्ड रूट के थ्रू जा रहे हो तो सर कितना रुपए एक्स्ट्रा, इसको बोलते हैं कन्वर्जन प्रीमियम पर शेयर, तीन रुपए पचास पैसे एक्स्ट्रा देना। परसेंटेज में बोलेगा कि कन्वर्जन प्रीमियम इन परसेंटेज बताइए, तो ये आ गया 7.7 और ये इसी के बराबर हो। ठीक है, बाकी डिटेल में डिस्कशन कर चुका हूँ क्लास में। ठीक है सर, ये भी हो गया। अब sir favourable income differential per share, ये क्या होता है? Favourable income differential per share, this is most important. अगर देखा जाए एक बॉन्ड कितने शेयर्स के बराबर है? 20 शेयर्स। ठीक है सर, बात समझ में। एक बॉन्ड पे मुझे कूपन कितना मिल रहा है सर? कूपन मिल रहा सौ रुपये इनकम। और अगर मैं कहूँ शेयर पे कितने की कमाई हो रही है? दो रुपये, एक शेयर पर दो रुपये। क्या कंपैरिजन किया जा सकता है कि बॉन्ड में ज़्यादा कमाई हो रही है एनुअल शेयर्स में? शेयर्स में कितना डिविडेंड मिलेगा? हाँ सर, कंपैरिजन या तो टू इंटू ट्वेंटी कर लीजिए, ऐसा नहीं करता है तो और एक तरीका क्या हो गया, डिवाइडेड बाय ट्वेंटी कर लो सर, वो ज़्यादा अच्छा है।
तो सर सौ डिवाइडेड बाय सौ डिवाइडेड बाय ट्वेंटी, उस हिसाब से सर बॉन्ड अगर खरीदते हैं तो हमारी जो इनकम हो रही है ना वो फाइव रुपीज़ की हो हर साल की, पर शेयर इक्विवेलेंट इनकम बोल सकते हैं। और यहाँ कितने की इनकम हो रही है, दो रुपए की। तो उस हिसाब से बॉन्ड खरीदने में हमारा तीन रुपए हर साल की इनकम ज़्यादा है, हर साल की इनकम तीन तीन रुपए ज़्यादा है एक एक शेयर के पीछे। हालाँकि अगर मैं कहता हूँ कि अगर मैं बॉन्ड खरीद के शेयर्स में कन्वर्ट कर रहा हूँ, बड़ी बेवकूफ़ी है, तो हमें 48.50 पड़ रहा है। हाँ सर, तो एक्स्ट्रा कितना पड़ा सर, तीन रुपए पचास पैसा एक एक शेयर पर एक्स्ट्रा पड़ा। पर जब करेंगे तब करेंगे, अभी तो हमारी इनकम पे फोकस करो ना, और इनकम कितना है, तीन रुपए है। तो वो ये बताने की कोशिश कर रहा है कि ये जो तीन रुपए पचास पैसे ये तो आज गया एक्स्ट्रा। मेरी बात समझो यार, ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और यहाँ समझाना बड़ा मुश्किल है रिवीजन के समय, पर फिर भी कोशिश करते हैं। अगर मैं बॉन्ड्स खरीद लिया, बॉन्ड खरीदा बहुत अच्छी, और शेयर्स में कन्वर्ट का सोच रहा हूँ, तो कर सोच ही क्यों रहे हो, शेयर्स ही क्यों नहीं खरीद ले रहे, बॉन्ड क्यों खरीद रहे हो भाई? अगर आप बॉन्ड खरीद के सोच रहे हो कि शेयर्स में कन्वर्ट करूँगा तो आपको forty eight point five zero, अड़तालीस रुपया पचास पैसे का शेयर पड़ रहा है, जबकि डायरेक्ट शेयर्स में जाती हो तो आपको फोर्टी फाइव रुपीज का शेयर पड़ रहा है। तो अगर इस रूट के थ्रू जा रहे हो तो भाई साहब आपको तीन रुपए पचास पैसे एक एक शेयर पर एक्स्ट्रा पड़ेगा जब भी आप कन्वर्ट करोगे। मान लो प्राइस चेंज नहीं होता है, ठीक है सर, बात समझ में आती, पर बॉन्ड खरीद के मैं थोड़ी ना भी शेयर्स में कन्वर्ट करा रहा हूँ। मान लो इनकम की बात करो ना यार, ठीक है, बाद में सोचा जाएगा, नो डाउट साढ़े तीन रुपया एक्स्ट्रा जा रहा है, लेकिन एक्स्ट्रा इनकम भी तो आ रहा है। बॉन्ड के रूट के थ्रू जाऊँगा, शेयर खरीद लिया तो दो रुपया डिविडेंड मिलता, पर बॉन्ड अभी खरीद लेता हूँ, उस हिसाब से हर एक शेयर पे मेरा कितना एक्स्ट्रा इनकम हो रहा है, तीन रुपए, पांच रुपए, तो एक्स्ट्रा इनकम कितना हो रहा है, तीन रुपए। तो ये जो साढ़े तीन रुपया जो मैं दे रहा हूं ना एक्स्ट्रा, अगर चला भी जाता तो सोचो एक साल में तो तीन रुपए एक्स्ट्रा कमा लूंगा ना, <clears throat> तो बताओ कितने पीरियड में मेरा पैसा वापस हो जाएगा। यही वो पूछने की कोशिश कर रहा है, जिसको बोलते हैं प्रीमियम पे बैक पीरियड। थोड़ा सा मुश्किल है यार समझाना, पर ठीक है चलेगा सर। जैसे प्रीमियम पे बैक पीरियड ये निकाला है मैंने यहाँ, प्रीमियम पे बैक पीरियड देख लेना आप कहाँ निकला होगा, कहीं ना कहीं निकला होगा। ये बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाया था बच्चों को, इसलिए ये आ गया वन पॉइंट वन सिक्स। बहुत सारे तरीके से समझाया था, समझ में नहीं आया था, पर अब मैं उतना नहीं समझा सकता।
ठीक है सर। अभी और एक चीज बचा है, परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क, ये भी एक फॉर्मूला है, परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क। अभी बॉन्ड का प्राइस क्या चल रहा है? सर 970। अभी बॉन्ड का प्राइस चल रहा है 970। अब दिक्कत है इसका कन्वर्जन वैल्यू भी दिया है, यस, और कन्वर्जन वैल्यू कितना निकाला था? कन्वर्जन वैल्यू, कन्वर्जन वैल्यू 900 रुपये निकाला था, ठीक। और इसका इंट्रिंसिक वैल्यू भी निकाला था, वो कितना निकाला था? 790। मैं कहता हूँ भाई, अब सुनोगे बच्चों, सुनो, भगवान ना करे, बॉन्ड का प्राइस किस पे डिपेंड करता है? डिमांड एंड सप्लाई पर। हाँ सर। और पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि मान लो बॉन्ड का डिमांड कम हो गया तो प्राइस गिरेगा। क्या 970 से गिर सकता प्राइस? नो डाउट गिर सकता है, मैं कब मना करूँ, गिर सकता है, पर 900 रुपए तक तो रुक जाएगा ना सर। 900 रुपए तो स्टॉक वैल्यू नहीं, मान लो शेयर का भी प्राइस गिरा, ओहो शेयर का भी प्राइस गिरा, शेयर का प्राइस गिरा तो बॉन्ड का भी प्राइस गिरेगा, लेकिन किसी भी हालत में वो प्राइस 791 से कम नहीं होगा। हम करवाएँगे ही नहीं, हम कन्वर्ट ही नहीं करवाएँगे। हमें मालूम है कि कुछ भी क्यों ना हो जाए, हमको इंटरेस्ट तो मिलेगा ही भाई। इंटरेस्ट कौन से, और इंटरेस्ट का प्र-, मतलब किसी भी हालत में बॉन्ड इंट्रिंसिक वैल्यू से कम हो ही नहीं सकता। तो कितना रिस्क कितना है बॉन्ड का मार्केट प्राइस अगर गिरा तो कहाँ तक गिर सकता है? इंट्रिंसिक वैल्यू तक, उससे ज्यादा नहीं गिरेगा। तो वही पूछ रहा है कि कितना परसेंटेज फॉल हो सकता है, डाउनफॉल, तो उसको बोलते हैं परसेंटेज ऑफ डाउनसाइड रिस्क। तो दो तरीके हैं सर, डिफरेंस किस किस का निकलेगा? तो कसम खा लो डिफरेंस तो इन दोनों के बीच का ही निकलेगा। किस किस का? 970 माइनस 70, इन दोनों के बीच का। अब बेस में आईसीएआई कभी 970 लिख देता है, कभी 791 लिख देता है। लॉजिकली, लॉजिकली की तो बात मैं कर सकता हूं कि यार 970 से नीचे तो उप-, नीचे जो है 970 होना चाहिए, पर दोनों करके आ जाना, आईसीएआई दोनों ही करता है। That's it. तो मेरे ख्याल से ये सब फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, आप इसे बिल्कुल छोड़ नहीं सकते। एक ही क्वेश्चन करवाए हूं, ढंग से करवाए। ऐसे एग्जाम्पल नंबर 15 भी देख ही लेते हैं। यस सर। सर आज कहाँ पर छोड़ोगे आप? आज मैं आपको ऑप्शन एम्बेडेड बॉन्ड मतलब बॉन्ड रिफंडिंग से पहले छोड़ दूँगा, और अगली क्लास में बॉन्ड रिफंडिंग होगा, टर्म स्ट्रक्चर होगा और इक्विटी होगा। और इक्विटी छोटा सा आप भी जानते हो, सिंगल पीरियड ग्रोथ मॉडल और मल्टी पीरियड ग्रोथ मॉडल खत्म हो जाएगा। बॉन्ड बड़ा है यार, है ना? Yes sir. चलो तो एग्जाम्पल नंबर 15।
क्या क्या दिया है सर? फेस वैल्यू है थाउजेंड, कूपन है आठ परसेंट, लाइफ है पाँच साल, कन्वर्जन रेशियो है फोर ईयर्स, शेयर प्राइस है टू फोर्टी फाइव और ये इलेवन परसेंट। तो क्या इसकी दो प्राइस निकाल सकते हो क्या? यस। कौन कौन सी प्राइस? एक तो ये वाला प्राइस निकलेगा जिसको आप कौन सा बोलते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू तो निकाल ही सकते हो, ये निकाला इंट्रिंसिक वैल्यू, और कन्वर्जन वैल्यू निकालना नौ सौ। अब यार बॉन्ड का प्राइस डिसाइड करना, हम लोगों को बॉन्ड इश्यू करना। एक्चुअल में ये हम क्या सीख रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ कि कन्वर्टिबल बॉन्ड का प्राइस निकालिए अगर ये दस परसेंट ज्यादा है किससे, फ्लोर वैल्यू से। तो सर फ्लोर वैल्यू क्या है? फ्लोर वैल्यू है कि यार अगर मैं कहता हूँ इन दोनों में से क्या ज्यादा है, कौन कौन सी वैल्यू निकाला, इंट्रिंसिक वैल्यू और कन्वर्जन वैल्यू। सर इन दोनों में से ज्यादा क्या है? सर ज्यादा ये है नौ सौ अस्सी। तो जब हम बॉन्ड प्राइस करेंगे तो हम नौ सौ अस्सी प्लस टेन परसेंट पे। अच्छा सर, इट मीन्स हमारे काम की चीज बस इतनी है कि फ्लोर वैल्यू क्या होता है ये आपको याद रखना पड़ेगा। एग्जाम में आया है कि नहीं आया, पर फ्लोर वैल्यू क्या होता है, इंट्रिंसिक वैल्यू और conversion value whichever is higher. Question number twenty eight, question number twenty eight करना जरूरी है। कंपनी हैज करंट अर्निंग, अच्छा क्वेश्चन है, रुपीज थ्री पर शेयर और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, पांच लाख, पांच लाख इंटू थ्री तो अर्निंग कितना आ गया, पंद्रह लाख रुपए। Company plans to issue forty thousand seven percent convertible preference shares of rupees fifty each at par. तो कंपनी क्या इश्यू करना चाहती है, चालीस हजार प्रेफरेंस शेयर्स और पचास रुपए का एक। और प्रेफरेंस शेयर्स कितने शेयर्स में कन्वर्ट हो सकते हैं, बोले दो इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो सकते हैं। और अभी इक्विटी शेयर का मार्केट प्राइस कितना चल रहा है, ट्वेंटी वन। सबसे पहले मांगा है कन्वर्जन वैल्यू, तो twenty one into two forty two आएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं, तो सिंपल है। दूसरा कन्वर्जन प्रीमियम मांग रहा है, कन्वर्जन प्रीमियम, तो conversion value divide M P S minus conversion value divided by conversion value into hundred. तो सर ये आ गया nineteen point zero five percent, ये भी सही है। तीसरा बोल रहा है मान लो कि टोटल अर्निंग सेम ही रहेगी, मतलब पंद्रह लाख ही रहेगा। आपको इफेक्ट बताना है, ईपीएस निकालना है, ईपीएस, और किस कंडीशन में, अगर कन्वर्जन नहीं करते हैं तो, अगर कन्वर्जन कर लेते हैं तो, तो करे काम। सबसे पहले मैंने पंद्रह लाख रुपए की इनकम निकाला, वो तो निकल गया।
अब उसके बाद मैंने कहा कि अगर कन्वर्जन नहीं करते तो ये मैं बात कर रहा हूँ बिफोर कर इश्यू प्रेफरेंस शेयर्स, इनकम है 15 लाख, 25 लाख कौन सा वाला ऑप्शन में डाल रखा है, ये सेकंड में बोला कि अगर इनकम थर्ड और फोर्थ एक साथ किया, ठीक है सर, बिफोर कन्वर्जन अगर इनकम 15 लाख है, अगर इनकम 25 लाख, ठीक है, कन्वर्जन नहीं कर रहे तो प्रेफरेंस शेयर पे डिविडेंड तो देना ही पड़ेगा, तो 20 लाख इंटू सात परसेंट, तो ये अर्निंग आ जाएगी, नंबर ऑफ शेयर्स उतने ही रहेंगे, तो 2.72 और 4.7। अगर कन्वर्ट कर लेते तो अर्निंग उतनी ही रहेगी पर नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएगी, 5 लाख और चालीस हज़ार इंटू टू, तो ये ईपीएस ये मांगा था, ये बता दिया, ठीक है। हाँ सर, थक गए, थक तो मैं भी गया हूँ बोलते बोलते, पर क्या करूँ आपके एग्जाम पास में है ना। ये जो क्वेश्चन है ये है बॉन्ड इम्यूनाइजेशन का, करना पड़ेगा हम लोगों को। सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, एक बार देखते तो हैं। फॉलोइंग डेटा आर अवेलेबल फॉर तीन बॉन्ड्स हैं A B C. This bonds used by a bond portfolio manager, ठीक है, और आपको छः साल बाद पैसों की ज़रूरत है, मतलब यार ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी है कितना साल, और करंट यील्ड कितना दे रखा है नाइन परसेंट। और मैंने बोला ना इम्यूनाइजेशन में नाइन परसेंट से करंट यील्ड से ही डिस्काउंटिंग कर रहा है। All bonds have face value hundred and will be redeem. हालाँकि इसका Y T M face value पर ही रिडीम्ड हो रहा है, फेस वैल्यू पर ही इश्यू हो रहा है, तो करंट यील्ड और वाई टी एम एक ही होगा, ठीक है। सबसे पहले इसका मैच्योरिटी है दस साल टेन परसेंट, इसका मैच्योरिटी है आठ साल ग्यारह परसेंट, पाँच साल। आपको क्या निकालना है, ड्यूरेशन ऑफ ईच बॉन्ड निकालना, निकाल लेंगे, निकाला ही होगा duration of each bond, yes निकाला है इन्होंने तो निकाला। आप भी प्लीज़ थोड़ी मेहनत कर लेना। और ड्यूरेशन निकाला तो ये आ गया सिक्स पॉइंट एट फाइव टू, और बाकी बॉन्ड्स का भी ड्यूरेशन निकाला ये आ गया फाइव पॉइंट एट थ्री थ्री, और इसका ड्यूरेशन निकाला फोर पॉइंट टू फोर टू, ठीक है, ठीक है सर, वो आप निकालोगे, बहुत मेहनत वाला काम है। अब पॉइंट नंबर टू इंपॉर्टेंट है, duration of liability is equal to मुझे क्या करना पड़ेगा, ड्यूरेशन ऑफ एसेट, और वो वेट मांग रहा है, तीनों का ड्यूरेशन निकल चुका है, ये ड्यूरेशन नहीं है, ये मैच्योरिटी पीरियड है, हमें तो ड्यूरेशन निकाल चुके हैं। वो बोल रहा मान लो 45% हम किसमें लेते हैं, इसका, इसमें 45%। Calculate the percentage to be invested in, इसमें और इसमें कितना इन्वेस्टेड किया, तो ये किया है हम लोगों ने, यस वही किया हुआ है।
देखो इसमें 45% रखना ये दिया है, इसको मैंने लिया वेट ऑफ बी और इसको लिया one minus point four five minus weight of B, या सीधा भी कर सकता था point four five minus weight of B. ठीक है सर, चल जाएगा। इक्वेशन आप देख लेना। तो सर आंसर आ गया, वेट ऑफ बी आंसर आ गया 36.75, तो वेट ऑफ सी भी ऑटोमेटिक आंसर आ जाए। अब उनका ये कहना आगे, after the portfolio has been, आपने लगा दिया जितना लगाना था, उसके बाद बोले इंटरेस्ट रेट चेंज हुआ, उसकी वजह से ड्यूरेशन में चेंज हो गया, और ड्यूरेशन कॉन्सेप्चुअल गलत है पर मैं भी कॉन्सेप्ट की बात ही नहीं कर रहा हूँ। बोले ड्यूरेशन हो गया ये ये ये, तो क्या अभी भी इम्यूनाइज है कि अभी भी ड्यूरेशन इन वेट जो आपने निकाला वो उस वेट के हिसाब से अगर वेटेड एवरेज करो तो क्या अभी भी 6 साल आएगा? नहीं आएगा। ठीक है सर, यस, तो वही उसने पूछा था। और duration of liability as per new duration, और निकाला तो ये आ गया 6.2, तो duration of liability is not equal to 6 and portfolio is not immunised. ठीक है सर, और फिर आपने उस फिर नया वेट पूछा तो फिर आपने नया वेट निकाल लिया, कौन से वाले ड्यूरेशन को लेकर, इस ड्यूरेशन को लेकर नया वेट निकाल लिया, तो मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होगी, ये क्वेश्चन आपसे, आपसे हो जाएगा। बड़ा क्वेश्चन था ये। Question number 30, Sarnam Limited issue convertible debenture with coupon rate 12%. Each debenture has an option to convert, कितने शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं? 20 शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं at any time until debenture जो रिडीम्ड है वो 100 में है on maturity of 5 years. Investor general require rate of return कितना? 8% ऑन 5 इयर्स। मांग क्या रहा है? वो बोल रहा है sir, as an investor when will you exercise conversion for given market price. है क्या क्वेश्चन एक्चुअल में? भाई साहब ऐसा है, अगर मैं कितने शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं? बोले 20 शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। पर मैं कहता हूँ यार बॉन्ड्स को मैं अगर होल्ड ही करके रखता हूँ 5 साल 8% डिस्काउंटिंग करूँ तो इंट्रिंसिक वैल्यू कितना आया? सर बॉन्ड का प्राइस अभी आया 116.016, एक सौ सोलह रुपये जीरो वन सिक्स। ठीक है सर, अब मैं आपसे कुछ बोल रहा हूँ, अब आप कंपनी बोलती है आप कन्वर्ट करवा लीजिए, मैं तभी कन्वर्ट करवाऊँगा इसको जब मेरी कन्वर्जन वैल्यू इससे ज्यादा आएगी। मतलब यार अगर मुझे कोई शेयर्स दे तो इतना तो दे, इतने रुपए के शेयर्स तो दे दे कि यार 116 से ज्यादा है, अगर 116 से ज्यादा नहीं है तो हम कन्वर्ट ही क्यों करवाएँगे। It means अगर शेयर का प्राइस 4 रुपए होता तो मेरे शेयर की वैल्यू टोटल जितना भी शेयर्स मिल रहा है बॉन्ड के बदले में उसकी वैल्यू आ रही है 80, उसकी अपेक्षा मैं बॉन्ड ही रखता हूँ अपने पास। क्यों? क्योंकि 116 रुपए। अगर सर मान लो 5 रुपए शेयर का प्राइस होता तो 100, अभी भी मैं कन्वर्ट नहीं कराऊँगा, लेकिन 6 रुपए है तो मैं कन्वर्ट करा लूँगा क्योंकि मेरे शेयर्स की वैल्यू आ रही है 120। ठीक है, ठीक है, तो कन्वर्ट कब करवाओगे? जब 6 रुपए प्राइस। सर इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी? इस क्वेश्चन में पढ़ लेते हैं, जल्दबाजी नहीं करते, पढ़ लेते हैं। मैं जल्दबाजी कर रहा हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है। कन्वर्टिबल बॉन्ड है, ठीक है सर। कूपन रेट कितना परसेंट है? 14%। और एक बॉन्ड कितने शेयर्स में कन्वर्ट हो सकता है? सर 20 शेयर्स में कन्वर्ट हो सकता है। और सिमिलर यील्ड कितना है? 8%। Convertible bond has 5 years maturity and it is redeemable at par rupees 100, the relevant present value. ठीक है, मांग क्या रहा भाई? बोल रहा current market value of bond if assuming being equal to its fundamental. Current market value मांग रहा, मतलब वो तो इंट्रिंसिक वैल्यू है, वो तो निकल जाएगा। मिनिमम मार्केट प्राइस और ड्यूरेशन, ड्यूरेशन इसमें मांगा तो ड्यूरेशन भी निकल। बताइए एक शेयर पे कितने शेयर्स मिलेंगे? 20, तो एक शेयर का प्राइस कितना होना चाहिए? छः रुपये बीस पैसे। तो आसान क्वेश्चन था, ये तो मैं नहीं भी समझा था तो चल जाता। क्वेश्चन नंबर 38, अच्छा क्वेश्चन था लेकिन वो कर लेना। A hypothetical company ABC Limited issue 10% debenture. Face value है 1000, ड्यूरेशन दिया है 10 साल। एक्चुअली ये ड्यूरेशन नहीं, मैच्योरिटी पीरियड होना चाहिए 10 साल, ड्यूरेशन नाम दिया। अब बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे यार ड्यूरेशन मतलब बॉन्ड ड्यूरेशन दिया, एक्चुअली ये मैच्योरिटी पीरियड। अभी कितने का बिक रहा है डिबेंचर सर? 850 रुपये, और कन्वर्ट कराओगे तो कन्वर्ट कराने पे भी 850 रुपये ही मिलेगा। It means अभी मार्केट प्राइस कितनी है सर? अभी मार्केट प्राइस है 800। If yield on equivalent comparable bond, जो दूसरी कंपनी का कंपेरेबल बॉन्ड है उसमें कमाई है 11.80%, 11.80, ठीक। रेलिवेंट प्रेजेंट वैल्यू दे रखा है और ये तो मांग क्या रहा भाई, ये मांग रहा है calculate the spread of yield above bond from comparable bond. सुनना ध्यान से, मांग क्या रहा, सिमिलर यील्ड कितना है 11.5 पर, और मैं अपने बॉन्ड का यील्ड निकाल रहा हूं और यील्ड आ गया मान लो 12%। यस सर, तो बताओ हमारे बॉन्ड का वाईटीएम ज्यादा है कि नहीं है? है। क्या बता सकते हो कितने परसेंटेज से है? सर 0.2%। इसी को बोला जाता है स्प्रेड, एक्स्ट्रा कितना। अच्छा सर, ये शब्द यूज किया है इसमें। और सर जो, अ, वाईटीएम निकालेंगे वो क्या टेबल दिया है? यस, अगर टेबल दिया है तो आप फॉर्मूला मेथड नहीं करोगे, प्रेजेंट वैल्यू मेथड करोगे। तो इसमें वाईटीएम में निकालोगे और इन दोनों के बीच का डिफरेंस। ठीक है। आप आज की क्लास, आज वैसे बॉन्ड खत्म करना था, बॉन्ड में एक बॉन्ड रिफंडिंग ही बचा है, पर ठीक है यार आराम से करते, अगली क्लास में तो खत्म हो जाएगा। तो कल की क्लास का क्या टारगेट है रिवीजन में, पार्ट 2 होगा, खत्म करेंगे। एक तो हम बॉन्ड रिफंडिंग वाला काम करेंगे, उसके बाद टर्म स्ट्रक्चर करेंगे, दो काम हो जाएगा। उसके बाद इक्विटी वैल्यूएशन, उसमें सब कुछ हो जाएगा। मतलब कल खत्म करेंगे, किसी भी हालत में खत्म हो जाएगा। उसमें भी हो सकता है दो ढाई ढाई तीन घंटे की क्लास वो भी जाए। थैंक यू सो मच, कल मिलते हैं।